हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है Teaching pariksha के आज के इस वीडियो में, जिसमें फ्रेंड्स आप लोगों की bihar shikshak भर्ती tre 3.0 के लिए एक शुभारंभ हम लोग करने जा रहे हैं। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि जैसे एक खबर आप लोगों के लिए निकलकर सामने आई है कि bihar shikshak भर्ती की एग्जाम आपकी मार्च में हो सकती है। अगर मान लीजिए इसमें जो है फ्रेंड सच्चाई निकलती है तो इसमें आप ही का फायदा है, क्योंकि आप लोगों की पढ़ाई होकर रहेंगी। आप एक बात को समझिए यहां पर मैं, क्यों अगर आप लोगों ने यह सोच लिया कि भाई नहीं आराम से करेंगे, आराम से होगा, अगर ये एग्जाम मार्च के अंदर में हो जाती है, जल्द से जल्द हो जाती है, तो नुकसान किसका होगा? आपका होगा। तो ज्यादा से ज्यादा जो है फ्रेंड पढ़ाई के ऊपर में ध्यान दीजिए। जैसे कि मैंने कल रात के अंदर में पेड क्लास में जब बच्चों के साथ में मीटिंग की, जब हमने हमारी वाली कैबिनेट की छोटी सी इन लाइट मोड अगर मैं आप लोगों से कहूँ, तो मैंने उसमें भी बात किया था कि भाई हम लोगों ने इसको पॉजिटिवली लेना है कि इस बहाने पढ़ाई हो जाएंगी और पढ़ाई के अंदर में हम जोर लगा देंगे। मैंने कल रात में प्रॉमिस किया था कि मैं चाहे रात भर ना सोऊं, आप लोगों के लिए जो है आज का सेशन जरूर बनाऊंगा। तो फ्रेंड्स इसी वजह से जो है आपका प्रॉमिस पूरा करते हुए पूरा रात भर जाकर पूरे रात भर करते हुए फ्रेंड्स एक बहुत ही बढ़िया वाला सेशन आप लोगों के लिए बनाया है। तो फ्रेंड्स इस बात के लिए एक लाइक तो आप लोगों का बनता है, ताकि पूरी की पूरी जो टीम है हमारी, जिसको हम लोगों ने साढ़े तीन बजे तक ऑफिस में जो रुके हुए थे आप लोगों के लिए कंटिन्यूअसली सुबह के लिए सारी तैयारी कर रहे थे, ठीक है, और हम लोगों ने जो किया उनके लिए एक लाइक बनता है। जल्दी जल्दी से सेशन को आगे बढ़ाते रहेंगे आप सभी लोग। आगे बढ़ते हैं ज्यादा समय ना लेते हुए। देखिए अगर मैं आप लोगों से बात करूं फ्रेंड्स, संघर्ष, ठीक है, ये एक संघर्ष है, एक जो है यहां पर मैं आप लोगों के लिए, जब मान लीजिए कि कोई प्रॉब्लम आती है ना, उसके अंदर में कोई अपॉर्चुनिटी छुपी हुई होती है, और जब अपॉर्चुनिटी आती है, संघर्ष आता है, उससे डरना नहीं चाहिए, क्योंकि यही संघर्ष की कहानी जो है आप लोगों ने सुनानी है आगे जाकर। आगे जाकर जब सफल हो जाओगे तो क्या सुनाओगे कि बस तुक्के से पास हो गए, हो गए, आगे निकल गए। अरे संघर्ष करने का मौका मिल रहा है, मतलब एक कहानी मिल रही है आप लोगों को, एक मौका मिल रहा है जिससे कहानी बनेगी, और जब लाखों लोगों को सुनाओगे अपनी कहानी ना, तो आप लोगों के माँ बाप की आंखों में आंसू आ जाएंगे कि मेरे बच्चे ने, मेरी बच्ची ने इतनी मेहनत की थी। आपके हस्बैंड के अंदर आंखों में आंसू आएंगे कि मैंने जब साथ दिया तो उसने ये करके दिखाया। आपके बच्चे जो है आपके ऊपर में प्राउड फील करेंगे। तो ये संघर्ष का समय है, इसको इस्तेमाल करो। यहां पर मैं इस मौके को जो है अच्छे से अपने एक कहानी बनाने के लिए इस्तेमाल करना है आप लोगों ने। तो संघर्ष से नहीं डरना है, क्योंकि यही एक कहानी है जो सफल होने के बाद में लोगों को सुनानी है। नेक्स्ट पहले क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड। टीआरई 1.0 के अंदर में पूछा गया क्वेश्चन आप लोगों का 2023 के अंदर में आप लोगों का यह क्वेश्चन आया था आपका, ठीक है, 24/8/2023 को किस आंदोलन के प्रभाव में आकर बिहार के लोगों ने चौकीदारी कर देने से इनकार कर दिया था। एक एक्चुअल क्वेश्चन फ्रेंड्स जो एग्जाम में पूछा गया, ठीक है, ध्यान से देखिए यहां पर मैं, तो असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है, और उपरोक्त में से एक से अधिक एक भी नहीं। तो आंसर क्या होगा इसका? चौकीदारी कर। देखिए फ्रेंड चौकीदारी कर जो है ये आप लोगों का 1907 से लिया जाता था। आप देख सकते हो यहां पर मैं क्लास टेंथ की एनसीईआरटी का रेफरेंस भी आपका, peasant refuse to pay revenue एंड चौकीदारी टैक्सेस। अब देखिए इसके बारे में मैं आपको बताता हूं पूरा का पूरा, मैंने इसको पेड क्लास में पढ़ाया भी था ये क्वेश्चन आने के पहले आप लोगों का। ध्यान से समझिए आप लोग कि गांधी जी ने जो है एक दांडी यात्रा निकाली थी, नमक सत्याग्रह जिसको आप लोग कहते हो। नमक बनाकर गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस किया था, अंग्रेजों का कानून तोड़ा था। अब बिहार में तो कोई समुद्र है नहीं जहां पर मैं जाकर नमक बना ले, तो यहां पर मैं जो चौकीदार, एक चौकीदारी टैक्स दिया जाता था किसानों के द्वारा। चौकीदारी टैक्स इन द सेंस अंग्रेज जो है वो किसानों के खेतों की रक्षा करेंगे, ठीक है, इसी को चौकीदारी टैक्स कहा जाता था। 2000 जो है 1907 से ये जो है आप लोगों का टैक्स लिया जा रहा था। ओके, तो चौकीदारी टैक्स देने से मना कर दिया बिहार की जनता ने। देखिए बिहार के लोग जो है ना कभी भी किसी से पीछे नहीं है। उन्होंने देखा कि हमारे यहाँ समुद्र नहीं है लेकिन हम कैसे मदद कर सकते हैं, कैसे हम जो है इस आंदोलन के अंदर में अपना साथ दे सकते हैं। तो वहां के किसान सामने आए, उन्होंने कहा हम चौकीदारी टैक्स ना देकर जो है सिविल डिसोबीडियंस करेंगे, सविनय अवज्ञा करेंगे, अंग्रेजों की बात नहीं मानेंगे, ठीक है। तो चौकीदारी टैक्स कब देने से मना किया गया था, ये क्वेश्चन जो आप लोगों से पूछा गया है फ्रेंड्स, ध्यान से समझिए आप लोग। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में जो चला था उसमें इन्होंने किया था, ठीक है। सविनय अवज्ञा आंदोलन की प्यार से मना कर देना कि हम लोग आपका सहयोग नहीं करेंगे करके। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ था? 1930 के अंदर में। बहुत ही इंपॉर्टेंट घटना है फ्रेंड्स, एग्जाम के अंदर में पूछा जाता है आप लोगों से, और आप लोग देख सकते हो ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन, ठीक है, 24/8/2023 की एग्जाम के अंदर में, ठीक है। अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है जल्दी जल्दी से फ्रेंड्स सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहेंगे। यहां पर मैं मैं आप लोगों को पूरी एनर्जी, जब तक आप लोगों की एनर्जी बनी रहेंगी मैं पूरी अपनी जान लगा दूंगा यहां पर मैं, चाहे रात भर ना सोया हो, आप लोगों को आवाज से भी लग रहा होगा, लेकिन पूरी एनर्जी मैं यहां पर मैं अपनी तरफ से तो आपके लिए लगाऊंगा। दसवीं क्लास की जो है एनसीईआरटी के अंदर में फ्रेंड्स ये आप लोगों का रेफरेंस दिया हुआ है, ठीक है। चलिए नाउ फ्रेंड्स, आप लोगों से एक, एक दो पॉइंट एक्स्ट्रा बता दूं क्या, एक्स्ट्रा वाले पॉइंट बताते चलूं साथ साथ में। हमने क्या पढ़ा, चौकीदारी टैक्स देने से मना कर दिया था बिहार के किसानों ने, कब? सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय में। चलिए ठीक है जी। दांडी यात्रा या जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था आप लोगों का, उस समय में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने बिहार की यात्रा की थी, ठीक है, बिहार की यात्रा की। और इस बिहार की यात्रा उन्होंने कब से कब तक की थी? 31 मार्च से तीस तीन अप्रैल के बीच में, ठीक है। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू दांडी मार्च के समय में बिहार आए थे, कब से कब तक? एक इकतीस मार्च से एक तीन अप्रैल के बीच में, ये याद रखेंगे आप सभी लोग, इंपॉर्टेंट है। नाउ फ्रेंड्स आगे मैं और भी कुछ चीजें आप लोगों को बताना चाहूंगा, एक्स्ट्रा सिर्फ दो पॉइंट बताऊंगा हर क्वेश्चन के साथ में, दो दो पॉइंट, ताकि आपको क्वेश्चन क्लियर हो सके आप लोगों का, ठीक है। नमक सत्याग्रह जो है फ्रेंड्स बिहार के अंदर में पंद्रह अप्रैल से स्टार्ट हुआ था, सारण और चंपारण में। चलो अभी के अभी लिखो कि नमक सत्याग्रह जब बिहार में स्टार्ट किया गया कौन सी तारीख से हुआ था? पंद्रह अप्रैल, ठीक है, उन्नीस सौ तीस में सारण और चंपारण से स्टार्ट हुआ। पटना में कब से स्टार्ट हुआ था? सोलह अप्रैल से स्टार्ट हुआ था। और पटना में क्या किया गया, एक घटना की गई, बोले यार अब हमारे पास में पटना में समुद्र कहां से लाएंगे, यहां पर में उड़ा के तो लाएंगे नहीं समुद्र को यहां पर में, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, नखास पिंड नाम की एक जगह है मंगल टैंक के अंदर में, एक आर्टिफिशियल टैंक बनाया, ठीक है, खारा पानी नमक डाल के, नमक बोला कि हम इससे नमक बनाएंगे करके सिंबॉलिक तौर पर। तो नखास पिंड में, ठीक है, यहां पर मैं क्या किया फ्रेंड्स, यहां पर मैं उन्होंने जो है सॉल्ट बनाने की कोशिश की, नमक कानून को तोड़ा इन्होंने मंगल टैंक के पास में, पटना के अंदर में 16 अप्रैल को। और यहां से जो है नमक सत्याग्रह की पटना में स्टार्टिंग हुई। बिहार में हुई थी 15 अप्रैल को, पटना में हुई थी 16 अप्रैल को। दोनों के दोनों पॉइंट अभी के अभी लिखो, मैं चाहता हूं हर एक बच्चा लिखे। देखो फ्रेंड्स ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक एक नंबर से जो है ना डेट ऑफ बर्थ से रह जाता है लोगों का। यहाँ एक एक नंबर आप लोगों को आगे बढ़ाते जा रहा हूं मैं। बिहार में 15 अप्रैल 1930 सारण चंपारण, और आप लोगों को याद रखना है फ्रेंड्स कि 16 अप्रैल को, ठीक है, पटना में स्टार्ट हुआ था नखास पिंड नाम की जगह, लिख दो, ठीक है, नखास पिंड मंगल टैंक के पास में, नखास पिंड मंगल टैंक के पास में सोलह अप्रैल को पटना में नमक सत्याग्रह किया गया। ओके, आगे मैं आप लोगों को सारी की सारी चीजें अच्छे से समझ में आ जाएंगी, don't worry. पैंसठवीं bpsc के अंदर में एक क्वेश्चन आया, भागलपुर जिले के अंदर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? देखिए भागलपुर जिले के अंदर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? अब मैं आपको बताना चाहूंगा फ्रेंड्स कि मैं यहां पर मैं एक एक करके आप लोगों को और ज्यादा और ज्यादा जो है ना यहां पर मैं एक डेवलपमेंट करता चलूंगा। श्री कृष्ण सिंह जो है ना फ्रेंड्स, मैं अगर आप लोगों को बताऊं तो इन्होंने मुंगेर जिले के अंदर में जो है नेतृत्व किया था। कहां पर मैं? मुंगेर में। लिखते जाओ सभी लोग तो ये आंसर नहीं हो सकता आप लोगों का, ठीक है, आपका ये थोड़ा सा याद रखना है आप सभी लोगों ने। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स, अगर हम लोग बात करेंगे भागलपुर की डायरेक्टली, तो भागलपुर का याद रखना है आप लोगों ने, महादेव लाल सर्राफ जो थे उन्होंने नेतृत्व किया था। महादेव, ठीक है, लाल सर्राफ। आपको थोड़ा सा बता देना चाहूंगा, भागलपुर जिला इंपॉर्टेंट जिला है, ठीक है, काफी सारे आंदोलन वहां पर में हुए हैं, ठीक है। तो भागलपुर जिले के अंदर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व महादेव, ठीक है, थोड़ा सा प्लीज इसको याद रखिए, महादेव लाल सर्राफ ने किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों का, ठीक है। अच्छा, पूरी की पूरी लिस्ट दे दूं आप लोगों को, पूरी की पूरी लिस्ट आप लोगों के लिए, ठीक है। Teaching pariksha टेलीग्राम ग्रुप है, उसके ऊपर में जुड़ जाना, और Teaching pariksha ऐप के ऊपर में इसकी टेस्ट भी डाल दूंगा आप लोगों के लिए, पीडीएफ भी डाल दूंगा, और जो इन्फोग्राफिक्स है वो भी डाल दूंगा आप लोगों के लिए। मैंने कल ही प्रॉमिस किया रात में पेड वाले बच्चों से भी, और आप लोगों से प्रॉमिस करता हूं, जो आपको चाहिए बताइए मुझे, मैं आप लोगों के लिए प्रोवाइड करता हूं, मेहनत करने के लिए तैयार हूं मैं। आप लोग बताइए कि क्या करना है यहाँ पर। मैं चंपारण जो है फ्रेंड्स, बिपिन बिहारी वर्मा, ये याद रख लो आप लोग, चंपारण में बिपिन बिहारी वर्मा ने नेतृत्व किया था, ठीक है। पटना में किसने किया था? अंबिका कांत सिंह ने किया था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने फ्रेंड्स। इनका साथ दिया था जगत नारायण लाल ने, ठीक है, अंबिका कांत सिंह प्लस जगत नारायण लाल, यहां हिंदी में लिख देता हूं आप लोगों के लिए, कोई बात नहीं, ये पूरा लिखा हुआ तो जगत नारायण, ठीक है, नारायण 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 लाल, प्लीज इसको याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। पटना में किसने किया था? अंबिका कांत सिंह और जगत नारायण लाल। मुंगेर में किसने किया था? तो श्री कृष्ण सिंह ने। इतना याद रख लो आप लोग यहां पर मैं। अभी आप लोगों से ऑप्शन के अंदर में यहां पर मैं सत्यनारायण सिंह भी दिया हुआ था, सत्यनारायण दिया था, बेसिकली वो है आप लोगों का सत्यनारायण सिंह, दरभंगा से किया था उन्होंने नेतृत्व, ये भी याद रखना है आप सभी लोगों ने, दरभंगा। मैं ये क्वेश्चन थोड़ी देर बाद फिर से पूछूं क्या आप लोगों से? कितने लोग रेडी है? हाथ ऊपर करके बताओ, जल्दी से हाथ ऊपर करके बताओ कितने लोग रेडी है। फिर से सर एक बार ये क्वेश्चन पूछो, सारे ऑप्शंस बताओगे आप लोग मुझे, ठीक है, सारे ऑप्शंस बताओगे, एक बार फिर से लगाओ ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए आगे में, ठीक है, सारे ऑप्शंस बताओगे ना एक बार। सत्यनारायण ने कहां से किया था, महादेव लाल सर्राफ ने, और सबसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपका श्री कृष्ण सिंह ने कहां से किया था। ओके जी हाँ बिल्कुल, ये वन टू फिफ्थ के लिए भी इंपॉर्टेंट है आप लोगों का। ओके, हम लोग पूरे का पूरा ओवरऑल कर रहे हैं। पूना पैक्ट का उद्देश्य क्या था, अब यहां पर मैं समझिए, पूना पैक्ट के बारे में मैं आपको बहुत सारी जानकारी देने वाला हूं, ठीक है। पूना पैक्ट के बारे में, पूना पैक्ट आप लोगों का पहली बात तो हुआ कब था, यह हुआ था 1932 के अंदर में, 1932 में, ठीक है, 24 सितंबर 1932 को। इसका उद्देश्य क्या था पूना पैक्ट का, तो पूना पैक्ट जो था फ्रेंड्स, ये हुआ था आप लोगों का दलित जो है political representation of depressed classes, जो दलित वर्ग है उनके राजनीतिक जो है प्रतिनिधित्व को बढ़ाने के लिए ये पूना पैक्ट हुआ था। इसके पीछे की कहानी जो है वो मैं आपको बता दूं, उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा बिपिन चंद्रा की एक बुक है फ्रेंड्स, उसके अंदर में इसकी पूरी कहानी दी गई है, इवन एनसीईआरटी के अंदर में भी दिया हुआ है ये पूरा का पूरा। मैं ये क्वेश्चन आपको दिखाता हूं, ठीक है, कि कैसे जो है इसका आंसर सी है, ठीक है। पूना पैक्ट का उद्देश्य था दलित वर्ग का राजनीतिक प्रतिनिधित्व। गांधी जी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बीच में एक समझौता हुआ था, जिसमें गांधी जी ने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की कुछ बातें मान ली और कुछ बातें गांधी जी की बी आर अंबेडकर जी ने मान ली, मतलब दोनों ने एक दूसरे की कुछ कुछ बातें मान ली थी, जिससे कि दलित वर्ग के लोगों को राजनीति में कुछ प्रतिनिधित्व, रिप्रेजेंटेशन दिया गया, कुछ रिजर्वेशन दिया गया हिंदू कैटेगरी के अंदर में, ठीक है। अब हुआ क्या था, पूना समझौता हुआ आप लोगों का कब, ये क्वेश्चन पूछा गया bpsc सीडीपीओ 2021 के अंदर में। लीजिए आपका डायरेक्ट क्वेश्चन, क्या बात है फ्रेंड्स, यहां पर मैं, मैं देख रहा था 1000 से भी ज्यादा लाइक्स आप लोगों ने कर दिए, तो ये पूरा का पूरा सेशन फ्रेंड्स उन 1000 प्लस लोगों को समर्पित, ठीक है, मेरी पूरी की पूरी जो मेहनत है इन लोगों को समर्पित, जिन लोगों ने यहां पर मैं सम, यहां पर मैं पूरा अपना अपना योगदान दे दिया है। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का दिल से। मेरी एनर्जी ऐसी बनी रहेगी, बस आप लोग करते रहिए। 24 सितंबर 1932 को जो है फ्रेंड्स ये हस्ताक्षर किया गया था शाम के 5 बजे पुणे की यरवड़ा जेल के अंदर में, ठीक है। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। हुआ यूं था कि जो 16 अगस्त 1932 को एक घोषणा होती है। क्या घोषणा हुई थी 16 अगस्त 1932 को? ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे, उनका नाम था रैमसे मैकडोनल्ड। क्या नाम था? बोलो, मन में बोलो या फिर लिख दो। 1932 में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे रैमसे मैकडोनल्ड। ये वो खाने वाले मैकडोनल्ड नहीं है, उनका नाम है बस रामसे मैकडोनल्ड। उन्होंने घोषणा कर दी हिंदू अलग है और दलित अलग है, मतलब अलग अलग घोषित कर दिया कि दोनों अलग अलग है, और दलित लोगों को अलग जो है सेपरेट इलेक्टोरेट दिया जाएगा, मतलब कि वहां पर में सिख लोग खड़े हो पाएंगे और सिख लोग जो दलित है वो लोग खड़े हो पाएंगे और दलित लोग ही वोट दे पाएंगे। तो दलितों को हिंदुओं से अलग मान लिया गया, ठीक है, दलितों को सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया गया। अब गांधी जी को आया, ठीक है, यहां पर मैं गुस्सा, वो बोले यार दलित और हिंदू एक ही है, वो आपस में झगड़ा है, ठीक है, आपस में ऊंच नीच है, लेकिन है वो हिंदू कैटेगरी के अंदर में ही, उनको अलग अलग मत करो। जबकि बी आर अंबेडकर चाहते थे कि नहीं भाई हिंदू धर्म ने कभी भी दलितों का सम्मान नहीं किया, दलितों को अलग किया जाए, ठीक है। तो बी आर अंबेडकर की बात सुनकर रैमसे मैकडोनल्ड ने दलितों को हिंदू से अलग कर दिया था और अलग रिप्रेजेंटेशन दे दिया उनको। गांधी जी जो है जो है रूठी सासू माँ जैसा यरवड़ा जेल के अंदर में 20 सितंबर को बैठ गए वहां पर में, मैं नहीं खाऊंगा खाना, मेरी तो बात ही नहीं सुनता कोई, मैं नहीं खा रहा खाना, ठीक है। अब लोगों को लगा एक दिन रुकेंगे गांधी जी, अगले दिन खा लेंगे, भूख लगेंगी, तीसरे दिन खा लेंगे खाना। अब गांधी जी जिद्दी जिद्दी सासू माँ टाइप के, वो बोलते कि नहीं भाई मैं नहीं खाऊंगा। अब डॉक्टर बी आर आम्बेडकर का दिल धक धक करने लगा, ठीक है, मतलब जितना माधुरी दीक्षित का दिल धक धक नहीं किया उससे ज्यादा डॉक्टर बी आर आम्बेडकर का दिल धक धक करने लगा कि अगर इस बाबा जी को कुछ हो गया तो पूरी की पूरी दुनिया कल जाके danish sir खुद आके बताएंगे कि यहां पर मैं डॉक्टर बी आर आम्बेडकर की वजह से गांधी जी मर गए थे करके, ठीक है। उनको डर लग रहा था मेरे से कि मैं आपको आके ये पढ़ाऊंगा। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने डर के मारे गए, गांधी जी को बोले, पहली बात तो गांधी जी यार ये देखो तुम्हारी बात सही नहीं है, ठीक है, तुम ना ये इमोशनल अत्याचार कर रहे हो यहाँ पर, मैं मैं भूखा रहकर मर जाऊंगा, मेरी बात मान लो, ये क्या हरकत है तुम्हारी, ठीक है। गांधी जी बोले मेरी तो भाई ऐसे ही चलता अपना, ठीक है, अपनी पत्नी को भी मैं ऐसे ही मनाता। तो गांधी जी जो है उनके साथ में 24 सितंबर को शाम में 5 बजे, ठीक है, फाइनली बी आर आम्बेडकर और जो महात्मा गांधी है उनके बीच में एक समझौता हुआ जिसको पूना पैक्ट बोलते हैं, क्योंकि गांधी जी उस समय यरवड़ा जेल में बंद थे, पूना की यरवड़ा जेल में, और वहां पर में समझौता हुआ कि ठीक है भाई कुछ बातें हम मान लेंगे, कुछ बातें तुम मान लो, ठीक है। और उस बात में माना क्या गया था कि 147 जो सीट्स थी जो डिप्रेस्ड क्लास को दी गई थी प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के अंदर में, ठीक है, आ, वो दे दी गई, 71 दी गई थी कम्युनल अवार्ड में, उसको बढ़ाकर 147 कर दिया गया, लेकिन हिंदू में रखा जाएगा। 147 सीट दे दी गई दलितों को 71 के बदले। उन्होंने बोला देखो रैमसे मैकडोनल्ड तुमको 71 दे रहा है, मैं 147 देता हूं, लेकिन हिंदुओं से अलग मत हो, ठीक है। उसके अलावा यहां पर मैं बोला सेंट्रल लेजिस्लेचर के अंदर में आप लोगों का 18% सीट जो है वो अलॉट की जा रही है डिप्रेस्ड क्लास को, ठीक है, ये याद रखेंगे आप सभी लोग, इंपॉर्टेंट है। इसको मैं एक क्वेश्चन की मदद से भी आप लोगों को समझाऊंगा। तो यहां पर मैं क्वेश्चन एक बार हम लोग देख लेते हैं क्या क्या है। पूना पैक्ट का उद्देश्य क्या था? दलित वर्ग का राजनीतिक प्रतिनिधित्व। समझ में आया आप लोगों को ये, ठीक है, दलित वर्ग का राजनीतिक प्रतिनिधित्व, ये क्वेश्चन आप लोगों का पूछा गया है फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हो। आ, मैं इसको थोड़ा सा ऊपर करने की भी कोशिश करता हूँ, आप लोगों का एग्जाम के अंदर में पूछा आप लोगों का गया है ये, ठीक है, ध्यान से देखिए आप लोग। टीआरई फीमेल 24/8/2023 के अंदर में, ठीक है, 2023 के अंदर में ये क्वेश्चन पूछा गया आप लोगों का, तो ध्यान से आप लोग यहां पर में देख सकते हो इसको, पर्टिकुलर क्वेश्चन को। नाउ अब यहां पर मैं पूना समझौता कब साइन हुआ था, जल्दी से आप लोग लिखेंगे, आप लोग साइन, आप लोग लिखिए यहां पर मैं जल्दी जल्दी से यहां पर मैं बताइए। समझ गए सर, चलो बहुत अच्छी बात है। अब पूरा का पूरा क्वेश्चन आप मेरे को करके बताओ अगर समझ गए हो तो यहां पर मैं, ठीक है जी हाँ। बिहार में अभी जो है डोमिसाइल लागू अभी फिलहाल में नहीं है और मुझे भी लगता भी नहीं है अभी कि फिलहाल में वो लोग करेंगे, तो इसी वजह से जो पुरानी व्यवस्था है वही चलती रहेंगी, तो यूपी वाले कर पाएंगे, ठीक है। बस यूपी के आ, बिहार के बाहर के हो तो 90 नंबर चाहिए आपको। 24 सितंबर 1932 को शाम 5 बजे हुआ था, ये भी बता देना एग्जामिनर के कान में जाकर, ठीक है, 24 सितंबर 1932 को, ठीक है।
इसके अलावा अब गांधी जी से जो है दलित लोग नाराज हो गए कि गांधी जी ये क्या किया तुमने यार, ठीक है, दुश्मन ना करे दोस्त ने वो काम किया है, ठीक है, हमको अच्छा खासा जो है सेपरेट इलेक्टोरेट मिल रहा था, अलग निर्वाचक मंडल, तुमने यहाँ पर मैं अपनी पिपुड़ी बजा दी, ओके। तो गांधी जी ने जो है जितने भी दलित लोग थे, ठीक है, उनके लिए एक सोचा कि यार इनको थोड़ा सा मक्खन लगाया जाए करके, तो ऑल इंडिया अनटचेबिलिटी लीग की स्थापना की। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये क्वेश्चन bpsc में पूछ लिया, कब की थी ऑल इंडिया अनटचेबिलिटी लीग, जिसका नाम गांधी जी ने बाद में हरिजन सेवक संघ कर दिया, हरिजन सेवक संघ, हरिजन सेवक, ठीक है, हरिजन सेवक संघ कर दिया नाम बाद में बदलकर, ठीक है, संघ, हरिजन सेवक संघ। तो ऑल इंडिया अनटचेबिलिटी लीग 1932 में गांधी जी ने बनाई थी, इसका नाम बदल के हरिजन सेवक संघ कर दिया। मैंने आपको पांच बजे वाली क्लास के अंदर में एक बार बताया भी था कि इसका हेडक्वार्टर दिल्ली के अंदर में है, नहीं कि नहीं, याद आया ही नहीं है आप लोगों को याद, ठीक है। तो ऑल इंडिया अनटचेबिलिटी लीग या हरिजन सेवक संघ किसने बनाया था? गांधी जी ने बनाया था। क्यों बनाया था? थोड़ा सा मक्खन लगाने के लिए। किसको भाई, ऑब्वियस सी बात है, दलित लोग नाराज हो गए थे गांधी जी से, हुए थे कि नहीं हुए थे यहां पर मैं, ठीक है। चलो नाउ फ्रेंड्स, सांप्रदायिक अवार्ड और पूना पैक्ट क्रमशः दलित वर्ग के लिए कितनी सीटें दी गई थी, ठीक है, आप लोग बताइए यहां पर मैं। देखिए ये क्वेश्चन जो है ना आप लोगों का एक आ, आ, मतलब आप लोगों के लिए फ्रेंड्स एक हाई लेवल क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। सैंतालीसवीं bpsc में पूछा गया था, लेकिन मान लो कि bpsc को याद आ जाए, ठीक है, इस तरीके से भी हमने क्वेश्चन बनाया हुआ था, तो आप लोग क्या करोगे फिर, ठीक है, आपको पता होना चाहिए ना कि क्या यहां पर में जो है हुआ था, ठीक है। चलिए, तो इकहत्तर और एक सौ सैंतालीस ये याद रखना है आप सभी लोगों ने फ्रेंड्स कि सांप्रदायिक अवार्ड के अंदर में जो आप लोगों का रैमसे मैकडोनल्ड ने घोषणा की थी उसमें उनको दी गई थी इकहत्तर सीटें। गांधी जी ने बोला ठीक है देखो भाई, ठीक है, अपन भी बीजेपी जो है बाद में जाकर ऐसी करने वाली है, तुमको रैमसे मैकडोनल्ड ने दिया इकहत्तर सीटें, पूना पैक्ट के अंदर में मैं देता हूं तुमको 147 सीट, ठीक है। हिंदू कैटेगरी के अंदर में जितने भी लोग खड़े होंगे उनमें से आप लोगों का कितने लोग खड़े हो पाएंगे यहाँ पर में, दलित वर्ग के एक सौ सैंतालीस। तो रैमसे मैकडोनल्ड ने कम्युनल अवार्ड में इकहत्तर सीट दी थी, गांधी जी ने बोला 147 सीट देंगे लेकिन हिंदुओं के साथ में रहो, दलित अलग मत हो, तो इकहत्तर से बढ़ाकर 147 कर दी थी, इकहत्तर से बढ़ाकर 147 कर दी थी। अभी के अभी हर एक बच्चा लिखेगा, मेरे को एक एक बच्चे का यहाँ पर मैं आंसर चाहिए, ठीक है, एक एक बच्चा यहाँ पर मैं लिखेगा। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं 1800 से ज्यादा लोग देख रहे हैं, 1400 लाइक्स आप लोगों ने कर दिए, बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे ही लाइक एंड शेयर सभी लोग करते रहेंगे जल्दी जल्दी से, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। हमारे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ पचासी में किसके शासनकाल में गठन किया गया था? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कौन से साल में हुई थी? हर बच्चा लिख देगा जल्दी से। ये स्थापना हुई थी 1885 के अंदर में, अठारह सौ पचासी के अंदर में। किसके शासनकाल के अंदर में हुई थी ये स्थापना? ये स्थापना हुई थी लॉर्ड डफरिन के स्थान में, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के ऊपर में आरोप लगाया जाता है कि स्टार्टिंग की जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी फ्रेंड्स वो जो है अंग्रेजों के इशारे पे नाचती थी। तो मैंने इसको ऐसे याद किया कि डफली वाले डफली बजा, ठीक है, मेरे घुंघरू बुलाते हैं, मैं नाचू तू नचा, ठीक है। तो डफली वाले डफली बजा, तो लॉर्ड डफरिन के समय में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी स्टार्टिंग के अंदर में 1885 में। कहाँ हुई थी? बॉम्बे में। अब डी ट्रिपल एस बी का एक क्वेश्चन बताऊं क्या आप लोगों को, ठीक है, क्या पूछा गया? बोला गया कि स्टार्टिंग में इसको, इसका कहां पर में इसका आयोजन करना था, इसका आयोजन करना था यहां पर मैं पूना में, ठीक है, पूना के अंदर में। लेकिन पूना में फैल गया प्लेग, एंड टाइम पे पूना के अंदर में प्लेग की बीमारी फैल गई। तो बोले कि यार एक काम करते, वेन्यू चेंज कर देते, और वेन्यू चेंज कर दिया गया बॉम्बे के अंदर में, जिसको आज आप मुंबई के नाम से जानते हो। तो पहले कहां पर में होना था? पहले होना था पूना के अंदर में, अब इसको शिफ्ट कर दिया गया बॉम्बे के अंदर में। ये question D triple S B TGT के अंदर में आया था, याद रहेगा आप सभी लोगों को। तो इस तरह से पहला कांग्रेस का अधिवेशन बॉम्बे के अंदर में हुआ। कितने लोग आए थे पहले अधिवेशन में? 72 लोग आए थे, 72 लोग आए थे, ठीक है, ये याद रखेंगे आप लोग। कुछ इंपॉर्टेंट वाले जो लोग थे आप लोगों के, जैसे मैंने आपको बताया वायसराय जो थे वो लॉर्ड डफरिन थे, जिसके समय में स्थापना हुई। जो इंपॉर्टेंट लोग थे वो थे डब्ल्यू सी बैनर्जी, वोमेश चंद्र बैनर्जी, ठीक है। वोमेश चंद्र बैनर्जी क्यों स्पेशल थे इस सेशन के अंदर में? कोई एक बच्चा बता दो, मैं मान जाऊंगा, ठीक है, बता दो क्यों स्पेशल थी, क्या उनकी स्पेशलिटी है इस सेशन के अंदर में। गोपाल कृष्ण गोडसे, आरसी दत्त, ठीक है, जॉर्ज यूल, दादा भाई नौरोजी, इस तरीके के जो है फ्रेंड्स ये नरमवादी नेता थे, नरम दल के नेता थे। इनका मानना था कि कांग्रेस से प्यार से काम कर, कांग्रेस जो है अंग्रेजों से काम प्यार से काम कराएंगी, लेटर लिखेंगी कि प्लीज ये काम कर दो ना, ये अधिकार दे दो ना, प्यार से काम कराना है, मॉडरेट नरम दल के नेता इनको माना जाता था, ठीक है। उदारवादी चरण 1885 से 1905 का। तो वायसराय थे Lord Dufferin, W C Banerjee, very good friend, बहुत बढ़िया, यहां पर मैं बच्चों ने आंसर कर दिया, ये मजेदार यार बच्चे, मतलब मजा आ रहा है इन बच्चों को पढ़ाने में, ठीक है। ये अध्यक्ष थे, पहले सेशन के अध्यक्ष, सभी लोग लिखेंगे, हर एक बच्चा अब वापस से लिखो, ठीक है। यूपी पीजीटी 2021 के एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था कि पहले सेशन के अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बैनर्जी। उन्नीस सौ अठारह सौ पचासी में फर्स्ट सेशन जो कि बॉम्बे में हुआ उसके अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बैनर्जी, कलकत्ता के बहुत बड़े वकील थे ये डब्ल्यू सी बैनर्जी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। देखिए हमारे साथ में बहुत अन्याय हुआ है अंग्रेजों के समय में। हुआ यूं कि आर्म्स एक्ट पास हुआ, एनसीईआरटी में दिया हुआ है ये वाला, एनसीईआरटी बेस्ड, एनसीईआरटी में, और ये भी एनसीईआरटी के अंदर में दिया हुआ है, एनसीईआरटी बेस्ड बता रहा हूं आप लोगों को, ध्यान से समझना, एग्जाम में पूछेंगे, ठीक है। तो आयुध अधिनियम 1878 और वर्नाकुलर प्रेस एक्ट 1878 किसके समय में पास हुआ? आयुध अधिनियम का मतलब था कि भारतीय लोगों को हथियार रखने का अधिकार नहीं था, मतलब हम लोग जो है बंदूक नहीं रख सकते थे, हथियार नहीं रख सकते थे भारत में रहकर। वही भारत में रहकर यूरोपियन लोग जो है वो खुल्लम खुल्ला तमंचे पे डिस्को कर सकते हैं, मतलब हम लोग नहीं कर सकते, मतलब डिस्को नहीं करना है हम लोगों ने, लेकिन हम लोगों को भाई कम से कम हथियार तो रखने दो, ठीक है, लेकिन हम हथियार नहीं रख सकते, भारतीय लोग, सिर्फ भारतीय लोग हथियार नहीं रख सकते, बाकी सब लोग रख सकते। 1878 में ये एक्ट आया। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का मतलब भारतीय भाषा है, ठीक है, जो भारतीय भाषाएं है आप लोगों की, उनके अखबारों के ऊपर में पाबंदी लगा दी गई। जो अंग्रेजों के खिलाफ बोलते थे, जो क्रिटिक थे अंग्रेजों के, जो आलोचक थे, उनको चुप कराने की कोशिश थी ताकि भारतीय भाषाओं के अंदर में किसी भी तरीके से अंग्रेजों के खिलाफ कुछ भी ना छपे।
अगर छापना है तो पहले अंग्रेजों को दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो आप लोगों का यहाँ पर में आ, ये एक्ट पास हुए थे, ये किसके समय में हुए थे? लॉर्ड लिटन के समय में हुए थे। ये लिट्टिया जो था ना, ये लिट्टी चोखा आप लोगों का, इसने बहुत ज्यादा भसड़ मचाई है। इसकी एक और बुराई करूं क्या, ठीक है, अच्छा ही तो कुछ करने लायक है नहीं अंदर में, ठीक है। अब आप बोलते कि यार एक अच्छा ही बात और बताओ, एक बुरी बात और बता देता हूँ आप लोगों को। तुम्हारे चचा का लड़का जो था ना लॉर्ड लिटन, इसने क्या किया, पहला दिल्ली दरबार भराया था। अरे यार एक और बुराई बताऊंगा मैं इसकी, ठीक है, मैं इसकी सासू माँ बन जाता हूँ और इसकी बुराई ही बुराई करूंगा मैं आपको। फर्स्ट जो है दिल्ली दरबार भराया था इसने, पहला दिल्ली दरबार, पहला दिल्ली दरबार, ठीक है, कब? 1877 के अंदर में, ठीक है। लॉर्ड लिटन, आज से मैं तुम्हारी सासू माँ बन गया हूँ, ठीक है, याद रखना आप लोगों ने, सासू माँ नहीं ससुर जी यार, ठीक है, चलो तुम मेरी बहू ससुर जी। उसके बाद में जो है इसने क्या किया, जो सिविल सर्विसेज की एग्जाम होती है, सिविल सर्विसेज, यहाँ पर मैं हमारे बच्चे बोलते हैं कि सर 40 साल के होने के बाद में भी और एज रिलैक्सेशन दिया जाए। ये इसने क्या किया, इसने 21 साल से घटाकर, 21 साल जो लास्ट उम्र थी मैक्सिमम, उसको घटाकर 19 साल कर दिया। बोला 19 साल आखिरी डेट है, आखिरी है, 19 साल में जिसने एग्जाम क्लियर कर लिया वो कर लिया, नहीं तो अदरवाइज नहीं कर पाएगा, भारतीय लोगों को बाहर करने के लिए। अब बताओ, ठीक है, मतलब ये कोई हरकत है? अरे यार हमारे यहाँ पर में दिल टूटता है 17 साल के अंदर में, 16-17 साल के अंदर में, 21-22 साल तक जो है वो इंसान ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेंगी गाना जो है वो सुनता है वो लड़का 19 साल की उम्र में, ठीक है, और उसको बोल रहे कि तुम सिविल सर्विसेज की एग्जाम क्लियर कर ले करके। तो 21 से घटाकर 19 साल किसने कर दी थी, ठीक है, लॉर्ड लिटन ने। पहला दिल्ली दरबार भराया था उसने, उसने आयुध अधिनियम पास किया, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का पास किया लॉर्ड लिटन ने। सारा का सारा भसड़ किसने बचाया, ठीक है, लॉर्ड लिटन ने। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स, यहाँ पर में हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में। आ, मंगल पांडे जो है उन्होंने पहली बुलेट जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कहां पर में चलाई थी, जल्दी से बताइए आप लोग यहाँ पर में, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में मंगल पांडे ने पहली बुलेट कहां पर में चलाई थी। चलिए 2100 से ज्यादा लोग देख रहे हैं फ्रेंड्स, 1600 से ज्यादा लाइक हो चुके हैं, जल्दी से 2000 के पार पहुंचाना है आप लोगों ने लाइक का नंबर भी। देखिए तो आप लोगों का मंगल पांडे जो है फ्रेंड्स अठारह सौ सत्तावन के अंदर में वो बैरकपुर के थे, बैरकपुर के अंदर में, ठीक है। Bengal native infantry, Bengal native infantry कौन से नंबर की, कौन से नंबर की टुकड़ी थी जिसके वो सदस्य थे, जल्दी बताओ, बहुत सारे एग्जाम में आ चुका है। कौन से नंबर की टुकड़ी के सदस्य थे? सेना को छोटी छोटी टुकड़ियों में बांट दिया जाता है, तो बंगाल नेटिव इन्फेंट्री, बंगाल जो सैनिक टुकड़ी थी उसके चौंतीसवें नंबर के मेंबर थे, थर्टी फोर्थ नंबर के, ठीक है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम के अंदर में पूछा जा सकता है। 10 मई नहीं है, 10 मई वाली बात अलग है। ये मंगल पांडे जो है इन्होंने, आप लोगों को बताना चाहूंगा फ्रेंड्स कि 29 मार्च को, 29 मार्च, ठीक है, अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर के अंदर में अपने साथियों पर गोली चला दी थी। ये 34वें नंबर की बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के मेंबर थे। ये बहुत सारे एग्जाम में आ चुका है बंगाल नेटिव इन्फेंट्री वाला, क्योंकि एनसीईआरटी में दिया हुआ है इस वजह से, ठीक है। चलो, तो बैरकपुर के अंदर में उन्होंने जो है गोली चलाई थी, ये याद रखना है। मंगल पांडे बैरकपुर में एक यूरोपीय अधिकारी पर गोली चलवा दी थी, जिन गोली चला दी थी इन्होंने। कब चलाई थी उन्होंने, अगर तारीख पूछ लिया जाए तो 29, ठीक है, मार्च अठारह सौ सत्तावन को। बाद में इनको फांसी दे दी गई, फांसी, ठीक है। फांसी कब दे दी गई थी इनको? फांसी दे दी गई इनको 8 अप्रैल को, 8 अप्रैल, मतलब कितने स्पीड में ताबड़तोड़ फांसी दे दी गई उनको 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर के अंदर में, इतना fast. Now friends, who gave the title of Sardar to Vallabh Bhai Patel? Vallabh Bhai Patel को सरदार की उपाधि किसने दी थी? इंपॉर्टेंट मार्क करो आप सभी लोग। काफी सारे लोग जो है फ्रेंड्स इसमें कंफ्यूज होते हैं। महात्मा गांधी ने, Vinoba Bhave, women of Bardoli, peasants of Gujarat, none of the above, more than one of the above. अगर मैं बात करूं आप लोगों से सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि कब दी गई थी, तो बारदोली सत्याग्रह के समय में दी गई थी। बारदोली, बारदोली नाम की जगह कहाँ है? चलो एक क्वेश्चन पूछता हूं आप लोगों से। बारदोली नाम की जगह है गुजरात में, गुजरात, ठीक है। बारदोली में एक सत्याग्रह हुआ था 1928 में, किसानों के ऊपर में टैक्स बढ़ा दिया गया था, तो इस आंदोलन को सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, वल्लभ भाई पटेल ने लीड किया था, उसको आगे बढ़ाया उन्होंने, और फाइनली जो है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल की जीत हुई और अंग्रेजों को झुकना पड़ा, उनको टैक्स कम करना पड़ा, ठीक है। तो वहां की जो महिलाएं थी उन्होंने बोला ये है हमारा सरदार, ठीक है। बारदोली की जो महिलाएं थी उन्होंने सरदार की उपाधि दी थी उनको। बाद में इसको पॉपुलराइज गांधी जी ने किया। गांधी जी जो है हर जगह पे जाकर लिखते थे कि सरदार वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल, हर जगह पे जाके अपने अखबारों में लिखते थे, अपने भाषण में बोलते थे, ठीक है। तो महिलाओं ने दिया था, ठीक है, बारदोली की महिलाओं ने दिया था, पॉपुलराइज गांधी जी ने किया, ठीक है। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर 3 होने वाला है। अब देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को एक चीज बताना चाहूंगा मैं, ठीक है, टीआरई, ठीक है, आप लोगों का एग्जाम के अंदर में पूछा गया प्रश्न, आ जाइए आप लोग, ओके, आपकी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न, मेरे को हर एक बच्चे से इस क्वेश्चन का आंसर चाहिए, हर कोई बच्चा यहां पर मैं जल्दी से आंसर करेगा, जल्दी जल्दी से बताइए। टीआरई 1 मेल के अंदर में पूछा गया 24/1/2023 को आप लोगों का, जल्दी से हर एक बच्चा कमेंट में आंसर कर देगा यहां पर मैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर कीजिए सभी लोग, ठीक है। Which of the following movement was led and successful under the leadership of Sardar Vallabh Bhai Patel? Sardar Vallabh Bhai Patel के अंदर में कौन सा वाला जो है आंदोलन चला था? अच्छा, उसका, उस आंदोलन का साल भी बता दो, ईयर। मैं आपको बोल रहा हूं लिखते जाओ, जो जो एक्टिविटी करा रहा हूं ना वो एक्टिविटी करते जाओ, आपका पेपर निकल जाएगा। तो आपको याद रखना है फ्रेंड्स कि सत्याग्रह ऑफ बारदोली, बारदोली सत्याग्रह उन्होंने लीड किया था कौन से साल में? 1928 में, किसानों के लिए, और किसानों का जो उनके ऊपर में टैक्स लगता था उसको, उसकी दर को उन्होंने कम करवाया था। तो Bardoli Satyagraha, C is the correct answer. देखिए फ्रेंड्स, यहां पर मैं आपको बता दूं, ये एक जो है ना, यहां पर मैं एक जंग है ये। जब आप लोगों का यहाँ पर मैं पूरा, जब मैं सेशन करा रहा हूं, मैं मेहनत करने के लिए रेडी हूं, मान लो कि आपने अगर पूरा अच्छे से नहीं किया, पूरा आप लोगों ने लेक्चर, लेक्चर नहीं देखा, तो बाद में जब रिजल्ट नहीं आएगा और जब पछताओगे ना, तब सोचोगे कि दानिश सर जो है मेहनत कर रहे थे हमारे लिए वहां खड़े खड़े, ठीक है, रात भर जागने के बाद में भी पूरी अपनी एनर्जी दे रहे थे बिना खाए हुए, बट हमने नहीं किया। तो इसीलिए बोल रहा हूं पूरा का पूरा लेक्चर ध्यान से देखो, सीख लो आज आप क्या क्या बता रहा हूं मैं आप लोगों को, तो ठीक है। तो क्लास टेंथ की एनसीईआरटी के अंदर में दिया हुआ है आप लोगों का नेशनलिज्म इन इंडिया के नाम से। 1928 में सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है उन्होंने बारदोली में जो है एक आंदोलन चलाया था, जहां पर में उनको सरदार की उपाधि दी गई थी, ठीक है। चलिए Who was born in 1902 in Sita Badiara Bihar, ठीक है, सीता बडियारा नाम की जगह पे उनका जो है जन्म हुआ था 1902 के अंदर में। इनमें से किसका जन्म है जो सीता बडियारा के अंदर में हुआ था, जल्दी बताइए आप सभी लोग। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स एक पर्टिकुलर आप लोगों को पता ही है कि हाल फिलहाल के अंदर में एक व्यक्ति है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है इनमें से, ठीक है, क्योंकि उनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। तो उनके बारे में भी अगर आप चाहते हो कि मैं पूरी की पूरी जानकारी आप लोगों को बता दूं, क्योंकि वो बिहार के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं फ्रेंड, बहुत ही सादा जीवन, उच्च विचार उनके थे, ठीक है। तो 1924 में उनका जन्म हुआ था कर्पूरी ठाकुर का, बट यहाँ पर मैं बात हो रही है 1902 की, तो जयप्रकाश नारायण, तारीख क्या थी भाई, तो 11 अक्टूबर, 11 अक्टूबर, ठीक है, 1902 को इनका जन्म हुआ था जयप्रकाश नारायण का। थोड़ी सी जानकारी दे दूं जयप्रकाश नारायण के बारे में, जो जो पूछ सकते सारी की सारी चीजें, ठीक है। जयप्रकाश नारायण, ठीक है, लोकनायक के नाम से जाना जाता है इनको, ठीक है, लोकनायक। अच्छा चलो मेरे को एक बात बताओ कि जयप्रकाश नारायण को लोकनायक के नाम से जाना जाता है, तो आप लोगों को यह बताना है कर्पूरी ठाकुर को किस नाम से जाना जाता है, है ना, ये भी तो बन सकता है यहां पर मैं भाई, जब जयप्रकाश नारायण को लोकनायक बोल रहे हैं, कर्पूरी ठाकुर को किस नाम से जानते हैं बताइए? वेरी गुड, जननायक के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ये हो गए लोकनायक, लोकनायक। ऐसे ही आप लोगों को जो है ना फ्रेंड्स लिंक जोड़नी है, और कर्पूरी ठाकुर को जननायक बोलते हैं, जननायक, जननायक। लीजिए खत्म हो गई बात आप लोगों की। ऐसे ही धीरे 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 जो है हम लोग और ज्यादा क्वेश्चंस को करते जाएंगे और ज्यादा हमारे सेशन को आगे बढ़ाते जाएंगे। तो 1902 वाला जो क्वेश्चन था आप लोगों का वो हो जाएगा फ्रेंड्स जयप्रकाश नारायण वाला। लोकनायक इनको कहा जाता है, hero of quit India movement कहते हैं। इनकी हीरोइन कौन थी, मतलब इनकी नहीं थी, क्विट इंडिया मूवमेंट की हीरोइन किसको कहा जाता है, वो कहते हैं अरुणा आसफ अली को। अरुणा आसफ अली को क्विट इंडिया मूवमेंट की हीरोइन कहते हैं। क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन की नायिका, नायक इनको कहा जाता है, नायिका कहा जाता है, ठीक है, अरुणा आसफ अली को। जयप्रकाश नारायण जी खुश तो बहुत होंगे आप, मतलब मतलब यार आप हीरो हो, मैडम हीरोइन, ठीक है, मतलब ऊपर मिलोगे ना कभी 300-400 साल के बाद में तो बताना मेरे को कैसा लगता था आपको। चलिए इधर आ जाइए यहाँ पर मैं। आ, इसके अलावा जो है इन्होंने कहा था कि सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, ठीक है, ये एक बहुत ही फेमस नारा था इन्होंने दिया था। जल्दी से आप लोग लिख दो, ठीक है, आप लोग लिख दो, क्योंकि अभी तो मौका भी है, दस्तूर भी है ये लिखने का। सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, किसने नारा दिया था? जेपी लिख दो, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, और उसके सामने जेपी लिख दो, आप लोगों की प्रैक्टिस हो जाएंगी। सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, किसने कहा था? सभी लोग लिख देंगे, जल्दी जल्दी से कमेंट के अंदर में लिख दीजिए, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, ठीक है। लोक लोक जो है यहाँ पर मैं नायक जयप्रकाश नारायण ने कहा था, उनको याद रखना है। समाजवादी सोशलिस्ट पार्टी की उन्होंने स्थापना की थी 1948 के अंदर में, ठीक है, आप लोगों को यह भी याद रखेंगे आप लोग, समाजवादी सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना।
चलिए, तो जयप्रकाश नारायण के बारे में हम लोगों ने देखा, और भी बहुत सारी चीजें उसको मैं आप लोगों को बताऊंगा। मेरे को जल्दी से बता दीजिए आप लोग कि कर्पूरी ठाकुर को जो है किस नाम से जाना जाता है, आप लोग लिख देंगे। और कर्पूरी ठाकुर का जन्म भी मैं आप लोगों को बता देना चाहूंगा फ्रेंड्स, क्योंकि देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम के अंदर में पूछ सकते हैं। तो 24 जनवरी 1924 को जो है उनका जन्म हुआ था, 24 जनवरी 1924 को कर्पूरी ठाकुर का, क्योंकि अभी न्यूज में है तो आप लोगों से पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए नाउ आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। निम्नलिखित में से कि निम्नलिखित गवर्नर जनरलों में से किसने निर्णय लिया कि बहादुर शाह जफर अंतिम मुगल सम्राट होंगे और उनकी मृत्यु के बाद में किसी भी वंशज को शासक नहीं माना जाएगा? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, एनसीईआरटी के 8वीं कक्षा में और 12वीं कक्षा दोनों ही जगह पे दिया हुआ है ये, ठीक है। तो गवर्नर जनरल कौन था जिसने ये निर्णय लिया कि बहादुर शाह जफर आखिरी मुगल बादशाह होंगे, ठीक है, मतलब उसके बाद में मुगल सल्तनत खत्म हो जाएंगी, ठीक है। तो ये फैसला लिया था लॉर्ड कैनिंग ने। लॉर्ड कैनिंग ने जैसे कि एक बार जो है संजीव सर ने इसकी एक ट्रिक बनाई थी कि लॉर्ड कैनिंग, ठीक है, उसकी इनिंग खत्म कर दी, मुगल सल्तनत की इनिंग को खत्म कर दिया। इनिंग होती है ना आप लोगों की क्रिकेट में इनिंग, तो इनिंग खत्म कर दी, तो लॉर्ड कैनिंग, ठीक है, तो कैनिंग ने कहा कि आखिरी मुगल बादशाह हो गए। और ये घोषणा कब की थी उन्होंने? ये घोषणा जो है फ्रेंड्स उन्होंने की थी 1856 में, 1856 के अंदर में। ये भी आप लोगों से क्वेश्चन बन सकता है, कब की थी ये घोषणा लॉर्ड कैनिंग ने कि मुगल बादशाह आखिरी होंगे, ओके, लॉर्ड कैनिंग ने। तो answer is option number B. तो गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग ने 1856 में बहादुर शाह जफर को बोला कि जब बहादुर शाह जफर मर जाएंगे, बेचारे अभी भी जिंदा थे फिर भी बोले जब मर जाएंगे तो इनके बाद में किसी को भी राजा नहीं माना जाएगा। उससे पहले इनका दिल एक बार और दुख चुका था, ठीक है, इनका दिल और दुखा था, और वो दिल किसने दुखाया था? डलहौजी ने। इससे 7 साल पहले की बात है, ठीक है, 1849 के अंदर में उसने डलहौजी ने कहा कि जब लॉर्ड डल जो मुगल बादशाह है बहादुर शाह जफर, जब वो मर जाएंगे तो उनके परिवार वालों को लाल किले से बाहर निकाल दिया जाएगा। ये बेचारे सोच रहे कि डलहौजी ने 7 साल पहले कहा था कि मैं मर जाऊंगा, अभी लॉर्ड कैनिंग आया ये भी कह रहा है कि मैं मर जाऊंगा, मार दो ना, एक काम करो, एक, एक बार आओ घुसा दो, ठीक है, दिल के अंदर में मार दो, खत्म करो। बार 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 आके बोल रहे जब मर जाएगा, जब मर जाएगा, जब मर जाएगा करके। डलहौजी आया 1849 में बोलता कि जब मर जाएंगे तो इनके परिवार को बाहर निकाल देंगे। लॉर्ड कैनिंग आया 1856 में बोलता कि ये आखिरी मुगल बादशाह होंगे मरने के बाद में, ठीक है। क्या बीतती होंगी इंसान के ऊपर में यार। या बेगम हजरत महल, ठीक है, आप लोग बताइए यहाँ पर मैं बेगम हजरत महल जो है आप लोगों को बताना है इस पर्टिकुलर पॉइंट में बेगम हजरत महल जो है उन्होंने कहाँ से पार्टिसिपेट किया था 1857 के युद्ध में, ठीक है। तो 1857 का जो युद्ध चल रहा था बेगम हजरत महल ने कहाँ से पार्टिसिपेट किया था? तो इन्होंने पार्टिसिपेट किया था लखनऊ से। बेगम हजरत महल किसकी बेगम थी? ठीक है, ये लास्ट जो अवध के नवाब थे, लास्ट अवध के लास्ट नवाब, अवध, ठीक है, के लास्ट नवाब थे, उनका नाम था वाजिद अली शाह। तो अपने आप में ना ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अवध के आखिरी नवाब कौन थे, तो आंसर क्या होगा? वाजिद, वाजिद अली शाह, ठीक है, वाजिद अली शाह। बोलो बोला अवध के आखिरी नवाब कौन थे? वाजिद अली शाह। और ये उनकी मैडम थी, उनकी पत्नी थी बेगम हजरत महल। तो वाजिद अली शाह को तो कलकत्ता उठा के लेके चले गए थे ये लोग अवध पर कब्जा करने के बाद में। तो लखनऊ से लड़ाई लड़ी थी बेगम हजरत महल ने। एक्चुअली कहानी क्या हुई थी पता है, 1856 की बात है। अ, अवध के ऊपर में एक आरोप लगाया गया और वो आरोप था मिस गवर्नमेंट, मिस गवर्नेंस का, मिस गवर्नेंस, गवर्नेंस, ठीक है। मिस, मिस गवर्नेंस का मतलब होता है कुशासन, ठीक है, कुशासन, कि भाई अवध के अंदर में कुशासन चल रहा है। तो अंग्रेजों ने कुशासन के आरोप में, अ, जो है अवध के ऊपर में कब्जा कर लिया। और ये किसने करवाया था कब्जा? डलहौजी ने, डलहौजी ने। ये भी पूछा जा सकता है कि अवध पर कब्जा किसने किया था अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ छप्पन में, लॉर्ड डलहौजी ने, ठीक है। तो आंसर इज ऑप्शन नंबर, अ, जो है आप लोगों का फ्रेंड्स बी हो जाएगा। लखनऊ से बेगम हजरत महल, उनका बेटा बिरजिस कादर और बाद में अहमदुल्ला शाह भी इसमें जुड़ गए थे। अगर आप लोग चाहते हो फ्रेंड्स कि ये पूरी की पूरी लिस्ट आप लोगों को मिल जाए और इसके ऊपर में मैं क्वेश्चंस भी करा दूं, क्योंकि ऐप के अंदर में मैं क्या करने वाला हूं अभी, ठीक है, जैसे आप लोगों को ये पीडीएफ डालेंगे तो इसके ऊपर में जो आप लोगों के क्वेश्चंस बन सकते हैं ना, ठीक है, हम लोगों ने नया एक इनिशिएटिव किया है इन्फोग्राफिक्स और उसकी प्रैक्टिस, तो इन्फोग्राफिक्स डालकर उसकी प्रैक्टिस करवाई जाएंगी आप लोगों को ऐप में। मतलब ये क्वेश्चन ये डाला जाएगा एक इमेज, आपको बोला जाएगा पढ़ो पांच मिनट के अंदर में, और आप लोग जो है फिर क्या करोगे उसके ऊपर में पांच क्वेश्चन को सॉल्व करोगे आप लोग, ओके। तो अगर आप लोगों को जो है ये इनिशिएटिव पसंद आ रहा है तो मुझे जरूर बताना और इसको एक्सपांड करेंगे। कानपुर से नाना साहेब लड़ रहे थे, बाकी और भी चीजें हैं, हम लोग क्वेश्चन की मदद से देखेंगे इसको। नाउ फ्रेंड्स यहाँ पर मैं who was the British prime minister during the revolt of 1857, 1857 का जब विद्रोह हुआ तो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे उस समय में पाल्मरस्टन, ठीक है। तो पाल्मरस्टन जो है फ्रेंड्स ये याद रखेंगे आप लोग, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। देखिए अब बात निकली है तो चर्चिल को भी बता देता हूं। वर्ल्ड वॉर टू के समय में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? वर्ल्ड वॉर टू के समय में तो लॉर्ड चर्चिल थे, ठीक है। भारत की आजादी के समय कौन थे ब्रिटेन के प्रधानमंत्री? भारत के आजादी के समय, ठीक है, आजादी के समय कौन थे? आप लोग लिख के बताओ जल्दी से, भारत की आजादी के समय कौन थे? तो लॉर्ड एटली थे, ठीक है, ये भी याद रखेंगे आप सभी लोग। अच्छा ये ग्लैडस्टोन नाम के भी एक, अ, प्राइम मिनिस्टर हुए थे, ठीक है, 1892 के अंदर में ग्लैडस्टोन नाम था उनका। आपको पता है इंडिया का ग्लैडस्टोन किसको कहा जाता है? देखिए एक क्वेश्चन से मैं कितने क्वेश्चन, अगर आप लोग पढ़ रहे हो ना फ्रेंड्स अच्छे से तो मैं आपको बहुत सारी चीजें बता सकता हूं। ये क्वेश्चन यूपी पीईटी में आया था एक बार कि इंडियन ग्लैडस्टोन किसको कहते हैं, भारतीय ग्लैडस्टोन। अब ये ग्लैडस्टोन मतलब पत्थर नहीं है यहां पर में, ये, ये ग्लैडस्टोन जो है वो प्रधानमंत्री थे ब्रिटेन के। तो इंडिया के ग्लैडस्टोन किसको कहा जाता था? दादा भाई नौरोजी को। सभी लोग लिखिए, दादा भाई नौरोजी को कहा जाता था Indian Gladstone, grand old man of India, और इसी के साथ में इंडियन ग्लैडस्टोन, मतलब कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के साथ में उनकी, अ, अ, तुलना की जाती थी।
तो इंडियन ग्लैडस्टोन दादा भाई नौरोजी, याद रखेंगे आप सभी लोग। And thank you very much friends, 2000 plus, ये 2000 प्लस क्या, 2100 प्लस लाइक्स आप लोगों ने कर दिया है, तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का फ्रेंड्स यहाँ पर मैं, ठीक है। तो ऐसे ही आप सभी लोग पढ़ते रहिए। Now friends, अब मैं आप लोगों से, ठीक है, एक चीज मांग रहा हूं, अगला दो मिनट जो है ना पूरा स्क्रीन को समर्पित कर दो। मैं आप लोगों को तीन क्वेश्चन करा के दूंगा, मैं आपको गारंटी दे रहा हूं एग्जाम में आपके bpsc TRE के दो क्वेश्चन और एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन जो अगले बार एग्जाम में पूछा जाएगा, वो सारे के सारे क्वेश्चन आपको करवा के देता हूं। बेसिकली चार क्वेश्चन है क्योंकि एक sst का क्वेश्चन भी डाल दिया है, तो चार क्वेश्चन आप लोगों के लिए करवा के देता हूं। सिर्फ दो मिनट दे दो मेरे को, ठीक है। रेडी है? हाथ ऊपर कर दो, दो मिनट तक पूरा का पूरा डेडिकेशन के साथ में सुनेंगे जो मैं बोल रहा हूं। इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, टीआरई में दो क्वेश्चन आए थे इससे। देखिए फ्रेंड्स, इंडियन नेशनल कांग्रेस का 1938 का जो सेशन था वो कहा हुआ था? हरिपुरा। हरिपुरा नाम की जो जगह है ये मिलेंगी आपको गुजरात में, ठीक है, गुजरात में हरिपुरा नाम की जगह। इसके अध्यक्ष थे सुभाष चंद्र बोस, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष थे हरिपुरा सेशन के, ठीक है। उन्होंने अध्यक्षीय भाषण देते समय यह कहा था कि हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि का इस्तेमाल किया जाना चाहिए यहां पर में, जैसे कि यहां पर में आ, मेरे बाबू ने खाना खाया, ठीक है, ये देखिए हिंदी में पूछ रही है वो लड़की या लड़का जो भी है, लेकिन उसने क्या किया, रोमन लिपि का इस्तेमाल किया। एबीसीडी क्या है, ये रोमन लिपि है, तो उन्होंने बोला हिंदी लिखने के लिए भी रोमन लिपि का इस्तेमाल करो। ये किसने वकालत की थी? डॉक्टर जो है सुभाष चंद्र बोस ने। इसके अलावा आप लोगों को बता दूं, सुभाष चंद्र बोस कौन कौन है यहां पर मैं जो बोलते हैं कि सुभाष चंद्र बोस और नेहरू के बीच में जो है दुश्मनी थी। अरे आप लोगों को जो है बेल कुछ नहीं पता है यहां पर मैं। आपको पता है कि जब सुभाष चंद्र बोस जो है यहां पर मैं 1938 के अंदर में अध्यक्ष थे तो उन्होंने एक राष्ट्रीय योजना समिति बनाई थी, उसकी अध्यक्षता का जिम्मा पता है किसको दिया था आप लोगों ने? बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय, ठीक है, योजना समिति, जिसको आप लोग जो है यहां पर मैं कहते हो नेशनल प्लानिंग कमेटी, कि जब हम आजाद होंगे तो हमारी प्लानिंग क्या है, क्या क्या, कैसे कैसे हम देश का विकास करेंगे। सुभाष चंद्र बोस अपने जिगरी यार, जिगर का छल्ला जवाहरलाल नेहरू को उसने अध्यक्ष, उन्होंने अध्यक्षता दी कि जवाहरलाल नेहरू मुझे तुम पर भरोसा है कि तुम ये कमेटी की लीडरशिप कर सकते हो, ठीक है। और जब सुभाष चंद्र बोस ने बगावत कर दी थी, आजाद हिंद फौज को लीड कर रहे थे, उन्होंने एक अपनी ब्रिगेड का नाम जो है नेहरू ब्रिगेड भी रखा था। इतनी एक खास दोस्ती थी दोनों के बीच में, ठीक है। तो नेशनल प्लानिंग कमेटी जो कि 1938 में बनाई गई थी हरिपुरा सेशन के अंतर्गत, ठीक है, उसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू को दी गई थी, ये याद रखेंगे आप सभी लोग, ओके, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप सभी लोगों का। Now friends, उसके बाद क्या होता है, एक साल कंप्लीट हो गया, हरिपुरा सेशन सुभाष चंद्र बोस ने अध्यक्षता कर ली। उन्नीस सौ उनचालीस के अंदर में सुभाष चंद्र बोस कहते हैं त्रिपुरी में, ये जबलपुर के पास में एक जगह है मध्य प्रदेश में, त्रिपुरा नहीं है, त्रिपुरी नाम की जगह, सुभाष चंद्र बोस जो है फिर से चुनाव जीत जाते हैं। बट इस बार क्या हुआ कि गांधी जी जो है वो नहीं चाहते थे कि सुभाष चंद्र बोस फिर से अध्यक्ष बने। गांधी जी चाहते, गांधी जी ने किसको चाहा, ठीक है, गांधी जी ने किसको चाहा था? डॉक्टर पत्ताभी सीतारमैया को। गांधी जी चाहते थे ये अध्यक्ष बन जाए। सुभाष चंद्र बोस ने बगावत कर दी, बोली नहीं अध्यक्ष तो अपन ही बनेगा, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस चुनाव जीत गए। अब सब लोग बोलने लगे, ओ गांधी जी के खिलाफ जाकर तुम चुनाव जीते, तुमको इतनी अकल नहीं, तुमको सिखाया नहीं किसी ने, गांधी जी की बात माननी चाहिए, गांधी जी जो है वो गांधी महाराज है, ठीक है, भगवान के स्वरूप टाइप के वो, उनके खिलाफ जाकर तुमने चुनाव लड़ा, तुम चुनाव जीत भी गए। तो सुभाष चंद्र बोस को आया गुस्सा, बोले कि मैं चुनाव जीता, ठीक है, तुम फिर भी मेरे को ताने मार रहे हो, वो पत्ताभी सीतारमैया को हराया ना मैंने, ठीक है, और गांधी जी तो यहाँ पर मैं रूठी सासू माँ जैसे आए भी नहीं, जस्ट लाइक कि जैसे वो एक बहू जो है, मान लो कि पति पत्नी ने भागकर शादी कर ली, अब वो जो है क्या होता है, वो बच्चा होने वाला होता है तो गोद भराई की रस्म, सास आई नहीं, किसी को भेज दिया, गोविंद वल्लभ पंत को भेज दिया, जा करके मेरे तरफ से जाकर आ, आ, मेरे तरफ से जाकर पार्टिसिपेट कर लेना, आए भी नहीं वो, उल्टा गोविंद वल्लभ पंत को भेज दिया त्रिपुरी सेशन के अंदर में, इतने नाराज चल रहे थे गांधी जी। तो सुभाष चंद्र बोस को आया गुस्सा, उन्होंने बोला तुम्हारी अध्यक्षता को पिपड़ी बनाओ, अपने पास में रखो, मैं इस्तीफा देता हूँ। तो सुभाष चंद्र बोस ने इस्तीफा दे दिया था। क्रोनोलॉजी क्या है समझो, उन्नीस सौ उनचालीस के अंदर में त्रिपुरी सेशन में सुभाष चंद्र बोस फिर से चुनाव जीत गए, पत्ताभी सीतारमैया को हराकर। गांधी जी को, गांधी जी नहीं चाहते थे कि सुभाष चंद्र बोस जो है चुनाव जीते, वो गए भी नहीं, उल्टा गोविंद वल्लभ पंत को अपना प्रतिनिधि बनाकर भेज दिया, ठीक है। बट सुभाष चंद्र बोस को ताने मिल रहे थे तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया। उनके बदले में फिर उनके दोस्त राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष बनाया गया। तो सुभाष चंद्र बोस ने जब त्रिपुरी सेशन में इस्तीफा दे दिया था तो कौन अध्यक्ष बना था? कौन अध्यक्ष बना था? ये बना था राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। राजे, अब पत्ताभी सीतारमैया को तो बना नहीं सकते, वो तो हार गए थे ना। सुभाष चंद्र बोस ने इस्तीफा दे दिया तो पत्ताभी सीतारमैया, आप लोग बताओ पत्ताभी सीतारमैया को नहीं बनाकर अच्छा किया ना, नहीं तो आरोप नहीं लगता कि भाई हारे हुए कैंडिडेट को बना दिए करके वापस से, ओके। जिनकी 43 सीट है उनको भी मुख्यमंत्री बना दिया यहाँ पर मैं, वैसे ही यहाँ पर मैं पत्ताभी सीतारमैया हार गए थे फिर भी उनको मुख्य, उनको जो है अध्यक्ष बना दिया, तो ये तो गलत हो जाता। तो राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष बनाया गया था, ओके। अब इस पर क्वेश्चन करते हैं, चलो आ जाओ मेरे साथ में, आ जाओ मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। अब हम लोग करेंगे यहाँ पर में धुआंधार इसकी प्रैक्टिस, आप लोगों के एग्जाम के क्वेश्चंस। आ जाओ सभी लोग, आ जाओ जल्दी जल्दी से, ठीक है। देखिए ये जो क्वेश्चन है फ्रेंड्स आप लोगों का, ये पूछा गया है T R E one point zero female के शिफ्ट के अंदर में, ओके। ध्यान से देखिए आप लोग, बोला क्या जा रहा है यहां पर में कि सुभाष चंद्र बोस जब प्रेसिडेंट बने इंडियन नेशनल कांग्रेस के त्रिपुरी में, तो किसको हराकर बने थे? और ये त्रिपुरी सेशन हुआ था फ्रेंड्स आप लोगों का उन्नीस सौ जो है अड़तीस वाला, ठीक है, उन्नीस सौ उनचालीस वाला जो सेशन था आप लोगों का, उन्नीस सौ अड़तीस का जो सेशन था आप लोगों का, उसके अंदर में बेसिकली बात हो रही है, ठीक है, उन्नीस सौ उनचालीस वाले सेशन की, त्रिपुरी सेशन की।
ठीक है, तो 1939 के अंदर में त्रिपुरी में जब अध्यक्ष बने तो किसको हराकर बने थे? पत्ताभी सीतारमैया को। लो, कितने लोगों का सही हुआ आंसर यहाँ पर में? जल्दी से कमेंट में आग लगा दो। 95% लोगों ने सही आंसर दिया है। तो this is the power of revision. ठीक है, अब आंसर लगाएंगे सभी लोग, कमेंट में भी आंसर कर देंगे, पोल में लगाने के बाद, बाद में भी। ठीक है, चलो उसके बाद में जो है फ्रेंड पत्ताभी सीतारमैया को उन्होंने हरा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, उससे पहले मैं आपको बता दूं India struggle for independence Bipin Chandra की बुक के अंदर में दिया भी है ये आप लोगों का। ओके, यहां पर में कि भाई सुभाष चंद्र बोस को 1580 वोट मिले थे और सीता पत्ताभी सीतारमैया को 1377 वोट मिले थे। चलो वो आप लोगों के काम का नहीं। अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की तरफ में आते हैं, जो आप लोगों का जो है मेल शिफ्ट जो है उसी, ठीक है, उसी दिन मेल शिफ्ट के अंदर में क्या क्वेश्चन पूछा, लो कर लो बात। मेल शिफ्ट में पूछा कि जो है 1938 में नेशनल प्लानिंग कमेटी बनाई गई थी। पता है आप लोगों को किसने बनाई थी ये कमेटी? सुभाष चंद्र बोस ने, क्योंकि हरिपुरा सेशन के अंदर में सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष थे। उन्होंने अपने जिगर का छल्ला, अपना जो अपना जो करीबी दोस्त था उनका, ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू, उनसे कहा कि भाई तुम ये इस चीज की अध्यक्षता करो। अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना की गई थी किसकी अध्यक्षता के अंदर में? जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में। किसने दिया था उनको ये मौका? सुभाष चंद्र बोस ने ये मौका दिया था उनको। सुभाष चंद्र बोस इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष थे। उन्होंने बोला कि राष्ट्रीय योजना समिति की जिम्मेदारी जवाहर तुम संभालो करके, तुम पर भरोसा है, तुम कर सकते हो यहां पर मैं ये चीज को। ठीक है, समझ में आ रही है ना चीजें आप लोगों को? देखो कितना बेहतरीन तरीके से हम लोगों ने पूरा का पूरा एक ताना बाना जो है समझा है। अगर समझ आ रहा है फ्रेंड्स तो सेशन को लाइक करते रहेंगे और कमेंट करके बता देंगे। जिन लोगों ने भी Teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना फ्रेंड्स, बेल आइकन दबा देना। अगर आप लोग स्ट्रक्चर्ड तरीके से कोर्स के साथ में जुड़ना चाहते हो तो जो नीचे में नंबर दिया हुआ है nine six nine seven triple eight triple four या फिर seven six one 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 zero one one zero one, ठीक है, उसके ऊपर में भी आप लोग कॉल करके जानकारी हासिल कर सकते हो। ठीक है, नाउ उन्नीस सौ उनचालीस के त्रिपुरी सत्र में सुभाष चंद्र बोस के इस्तीफे के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? बताइए, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया एग्जाम के अंदर में। अब बताओ, ये क्वेश्चन का आंसर जो है हर कोई बच्चा कर देगा जल्दी जल्दी से, ठीक है, जल्दी बताइए, जल्दी से हर कोई बच्चा आंसर कर देगा जल्दी से कि जब त्रिपुरी उन्नीस सौ उनचालीस में त्रिपुरी सत्र के अंदर में सुभाष चंद्र बोस ने इस्तीफा दे दिया रूठ कर कि भाई कोई तो मेरी सुनी नहीं रहा, मेरे को इस्तीफा दे देना चाहिए करके, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष किसे बनाया गया? पत्ताभी सीतारमैया को बनाया गया क्या? नहीं, वो तो हारे थे। आंसर है राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया। तो A is the correct answer. Okay, now देखिए फ्रेंड्स, एसएससी जेई के अंदर में पूछा गया प्रश्न आप लोगों का। अब मैं आपको ये क्वेश्चन इसलिए करा रहा हूं क्योंकि ताकि आपको पता चल जाए कि भाई मल्टीपल एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। आप लोगों के हाथ में इतना बड़ा पावर आ रहा है ना फ्रेंड्स, ये पढ़ने के बाद में कि आप देश की कोई भी एग्जाम क्लियर कर सकते हो। ठीक है, who was elected the Congress president after end of Tripuri crisis? Tripuri crisis मतलब त्रिपुरी के अंदर में जो भसड़ मची थी, सुभाष चंद्र बोस ने इस्तीफा दे दिया, किसको अध्यक्ष बनाया गया था? अब आप लोग आंसर करेंगे यहाँ पर मैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। पीईटी के अंदर में भी इसी तरीके से क्वेश्चन आया था। कोई भी बच्चा अगर यूपी का हो तो वो बता देंगे कि जो है एक बार एक पीईटी के सेशन के अंदर में ये क्वेश्चन आया था कि नहीं आया था आप लोगों का एक शिफ्ट के अंदर में। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स यहाँ पर में हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में। डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बारे में इनमें से कौन सी वाली बात सही है ये बता देंगे आप सभी लोग, ठीक है, सभी लोग बताइए। और ये भी क्वेश्चन आप लोगों का जो है फ्रेंड्स एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, आप लोग देख सकते हो आपके स्क्रीन के ऊपर में। ओके, तो which of the following is true about doctor B R Ambedkar. उन्होंने मूक नायक नाम की एक जो पब्लिकेशन है उसका प्रकाशन किया था, मूक नायक, ठीक है। तो मूक नायक जो पब्लिक है उनका, उसका उन्होंने प्रकाशन किया, बिल्कुल सही बात है फ्रेंड्स। मूक नायक नाम की उनकी एक पत्रिका आती थी, ठीक है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ यहाँ पर मैं, आप लोग थोड़ा सा देखिए यहाँ पर मैं। तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बारे में आप लोगों को बता दूं तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने जो है एक मैगजीन निकाली थी मूक नायक के नाम से, ठीक है। तो मूक नायक नाम की पत्रिका निकाली थी, किसका अखबार है, किसका जो है मैगजीन थी, डॉक्टर बी आर अंबेडकर की। एक नंबर का क्वेश्चन तो यहां भी बन गया आपका, ठीक है। उन्होंने बहिष्कृत हितकरणी सभा बनाई थी, बहिष्कृत हितकरणी सभा, बहिष्कृत हितकरणी सभा जो है फ्रेंड्स उन्होंने क्यों बनाया था, उन्होंने बनाया था ताकि जो दबे कुचले लोग हैं उन लोगों को उनके अधिकार दिए जा सके, ठीक है। तो बहिष्कृत हितकरणी सभा याद रखना है आप सभी लोगों ने, एक इन्हीं का इनिशिएटिव था, ठीक है, किसका, डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर का। तो बहिष्कृत हितकरणी सभा ये भी आप लोग याद रखोगे, ये भी सही है, उन्होंने बहिष्कृत हितकरणी सभा बनाई थी, ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है। तो उपर्युक्त में से एक से अधिक आंसर हो गया डायरेक्टली आप लोगों का। अच्छा चलो, अगर आप लोगों से यहां पर मैं, मैं पूछ लूं डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर का निधन कब हुआ था, बेसिकली मतलब मैं तारीख के साथ में जानना चाहता हूं आप लोगों का, ठीक है। 1956 में हुआ था, ये तो सही है आप लोगों का, ये सही है, लेकिन 6 दिसंबर को, 6 दिसंबर को हुआ था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, 6 दिसंबर, ठीक है, 1956 को उनका निधन हो गया था, 6 दिसंबर 1956 को, ठीक है। तो तीनों के तीनों पॉइंट सही है, एक एक नंबर का क्वेश्चन यहां पर मैं बन सकता है फ्रेंड्स आप सभी लोगों का, ठीक है। तो यहां आप देखिए कि 1891 के अंदर में उनका जन्म हुआ था, 14 अप्रैल को 1891 के अंदर में, और 6 दिसंबर 1956 को वो हमें दुनिया में अकेला छोड़कर चले गए। फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से इनको जाना जाता है, ये याद रखेंगे। दलित कम्युनिटी के लिए बहुत काम किया। ये महार जाति से आते थे। कौन सी जाति से आते थे? एनसीईआरटी में दो तीन जगह पे दिया हुआ है, महार जाति से आते थे, ठीक है, याद रखना है आप सभी लोगों ने। ओके, इन्होंने हमेशा जो है अनटचेबल्स, जो अछूत है, उन लोगों के बारे में बात की। डॉक्टर आंबेडकर पहले पर्सन थे जिन्होंने जो है फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आ, उनकी जाति के पहले पर्सन थे डॉक्टर आंबेडकर, उनकी जाति के, जिन्होंने कॉलेज एजुकेशन पूरा किया और इंग्लैंड गए, लॉयर बने, अपनी जाति के पहले व्यक्ति, ठीक है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं। ओके, चलिए उन्होंने जो है फ्रेंड्स जनता नाम से एक अखबार निकाला था और प्रबुद्ध भारत नाम से भी अखबार निकाले थे, तो ये भी आप लोग याद रख लेना आप लोगों ने, ठीक है। चलिए, जनता, प्रबुद्ध भारत, ये किसके अखबार थे? मूक नायक, जनता, प्रबुद्ध भारत, डॉक्टर बी आर अंबेडकर के थे। टेम्पल एंट्री मूवमेंट इन्होंने चलाया था, मंदिर प्रवेश आंदोलन, ये भी आप लोग याद रखोगे आप सब, ठीक है। मंदिर प्रवेश आंदोलन इन्होंने चलाया था, ठीक है। Now friends एक क्वेश्चन आपका T R E one point zero female जो है आप लोगों का क्वेश्चन फिर से पूछा गया, इसका आंसर करिए आप सभी लोग, देखते कितने आंसर कर पाते हैं इसका। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में बोला गया है who among the following was associated with the newspaper New India. New India नाम की पत्रिका, और मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स, न्यू इंडिया ही क्यों, एक और न्यूज़पेपर है इनका जिसका नाम है कॉमन व्हील। कितने लोग चाहते हैं ये भी बता दूं आपको, कॉमन व्हील, कॉमन व्हील ये भी लिखेंगे, न्यू इंडिया के साथ में कॉमन व्हील भी लिखो फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला है आपका। 1915 के अंदर में इन्होंने ये अखबार शुरू किए थे, न्यू इंडिया और कॉमन व्हील। तो ये आंसर आप लोगों का हो जाएगा एनी बेजेंट, ठीक है। मैं आपको इसका रेफरेंस दिखा देता हूं आप लोगों को। यहां पर मैं आप लोग देख सकते हो कि इंडिया स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस, ठीक है, बिपिन चंद्रा की ऑथेंटिक बुक है फ्रेंड्स, आप लोगों का रेफरेंस बुक के तौर पर इसको इस्तेमाल किया जाता है। एनी बेजेंट ने, ठीक है, आपके दो न्यूज़पेपर निकाले थे, न्यू इंडिया, सभी लोग लिखिए, बड़े बड़े अक्षरों में लिखिए न्यू इंडिया, ठीक है, और दूसरा वाला आप लोग लिखेंगे common wheel, common, common wheel, सभी लोग लिखेंगे। हर एक बच्चे से मेरे को यहाँ पर मैं चाहिए लिखकर, ताकि मुझे पता चल सके कि आप लोग जो है एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हो। एक्टिव पार्टिसिपेशन आप लोगों का बहुत ज्यादा जरूरी है। एंड कॉन्ग्रेचुलेशन फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं 3000 प्लस बच्चे यहाँ पर मैं लाइव देख रहे हैं। आप सभी लोगों को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस, आभार आप लोगों का, और आपका जो है अभिवादन भी कि आप लोग पढ़ाई के लिए कितने ज्यादा सीरियस हो ये दिख रहा है। 2600 ज्यादा लाइक आपने कर दिए है, आप लोगों का यहाँ पर मैं, अ, ये दिख रहा है। अब मेरे को एनर्जी आ रही है और ज्यादा आप लोगों को बताने की। एनी बेजेंट जो है फ्रेंड्स, आप लोगों को बता दूं कि फर्स्ट फीमेल जो है ये प्रेसिडेंट थी किसकी, इंडियन नेशनल कांग्रेस की। कौन से मूल की थी ये? आयरन, आयरलैंड की लेडी थी, ये याद रखना आप सभी लोगों ने, आयरिश लेडी थी, आयरलैंड की थी, ठीक है। भारत में क्यों आई थी ये? भारत में आई थी फ्रेंड्स, आप लोगों को बताना चाहूंगा, ठीक है, थियोसॉफिकल सोसाइटी जो थी, थियोसॉफिकल सोसाइटी, उसके वजह से भारत आई थी ये। थियोसॉफिकल, थियोसॉफिकल सोसाइटी जो है आप लोगों की, उसके वजह से भारत में आई थी ये, थियोसॉफिकल सोसाइटी के सदस्य बनकर। तो एनी बेजेंट किससे जुड़ी थी? थियोसॉफिकल सोसाइटी से जुड़ी थी, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। इन्होंने ये पहली महिला बनी थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस की अध्यक्षा बनी थी 1917 में कलकत्ता अधिवेशन के अंदर में, कलकत्ता अधिवेशन के अंदर में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स। यहाँ पर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का आपके स्क्रीन के ऊपर में ये रहा। आप लोग यहाँ पर मैं देखिए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर में कि अंग्रेजी सरकार ने किस एक्ट के द्वारा भारतीय प्रेस पर पाबंदी तथा नेताओं को बंदी बनाने की कोशिश की? तो भारतीय प्रेस पर पाबंदी लगाई और भारतीय नेता जो भी अपने अखबारों के द्वारा अंग्रेजों के खिलाफ लिखते थे उनको बंदी बनाकर उनको कैद करने की कोशिश की, वो था वर्नाकुलर प्रेस एक्ट। दो चीजें मेरे को आप लोगों से जाननी है इसके अंदर में, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के जरिए। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया कब था? तो ये आया था फ्रेंड्स 18, आप लोग आगे में बता सकते हो ये डॉट कितने लोग भर सकते हैं? जो बच्चा स्टार्टिंग से लेक्चर देख रहा है, मैंने पहले ही कहा है जो बच्चा पूरा लेक्चर देखेगा वो आप बाकी लोगों से आगे निकल जाएगा, तो पूरा लेक्चर देखिए आप लोग। 1878 के अंदर में आया था ये, ठीक है। कौन लाया था इसको? लॉर्ड लिटन, ठीक है, लॉर्ड लिटन इसको लेकर आया था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को। ये वही लॉर्ड लिटन है जिसने पहला दिल्ली दरबार भराया था, ये वही लॉर्ड लिटन है जिसने आर्म्स एक्ट पास कराया था जिसके जरिए भारतीय लोगों पर हथियार रखने पर पाबंदी लगा दी गई। ये वही लॉर्ड लिटन है जिसने 21 साल से उम्र को घटाकर 19 साल कर दिया गया था सिविल सर्विसेज के लिए, ठीक है। चलिए, तो आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। Now friends इस क्वेश्चन को देखिए आप सभी लोग, ओके। यहां बोला है भारत में उपनिवेशी शासन के संदर्भ में 1883 में जो इल्बर्ट बिल का उद्देश्य था वो क्या था? 1883 में, ठीक है, ध्यान से समझना फ्रेंड्स आप लोगों का, इल्बर्ट, इल्बर्ट बिल बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला है। ये किसके समय में आया था, किसके समय में, कौन थे वायसराय भारत के, ये आप लोग बताओगे। टीजीटी में ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, वायसराय कौन थे, ठीक है, टीजीटी फीमेल के अंदर में आया था ये आप लोगों का, ठीक है, 2021 के अंदर में, ठीक है, D triple S B TGT में ये वाला क्वेश्चन, और काफी सारे एग्जाम में आ चुका है। वायसराय कौन थे उस समय में? तो इस समय में भाई भारत के वायसराय थे लॉर्ड रिपन, ठीक है, लॉर्ड रिपन, जिसका दिल भारत के लिए धड़कता था। इसका मेन उद्देश्य था कि भारत के अंदर में जितने भी जजेस है और जो यूरोपियन जजेस है, भारत के जज, भारतीय जज और यूरोपियन जज, उन दोनों के बीच में क्या किया जाए, यहाँ पर में इक्वेलिटी लेकर आई जाए, ठीक है, उन लोगों को जो है ऑन पार या फिर उन लोगों को जो है बराबरी पर लेकर आना है। अदालती मामलों की जहां तक बात है तो भारतीय और यूरोपीय लोगों को बराबरी पर, बराबरी के ऊपर में लेकर आना है, ठीक है। या फिर यहाँ पर में रेस्ट्रिक्शंस लगानी थी, encourage native Indians to appear civil services, allow native Indians to possess arms. क्या था इसका मेन उद्देश्य, क्या था, ठीक है, सिविल सर्विसेज का था क्या? नहीं, सिविल सर्विसेज का इसका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। इसका मामला था फ्रेंड्स जो क्रिमिनल जुरिस्डिक्शन है, जो जजेस थे हमारे भारतीय न्यायिक अधिकारी थे, दांडिक अधिकारी थे, मतलब कि आप लोगों के जो जजेस थे, ठीक है, क्रिमिनल जुरिस्डिक्शन बेसिकली जो जजेस हुआ करते थे हमारे और यूरोप के जज, उनमें एकता स्थापित, मतलब समानता लाना, जो अधिकार यूरोपियन जज को है वही भारतीय जज को भी हो, जज में भेदभाव ना हो। लेकिन फ्रेंड्स अंग्रेजों ने इसका विरोध किया और इस बिल को वापस लेना पड़ गया। देखिए कितनी दुख की बात है कि एक अच्छा कानून आया था भारतीय और यूरोपीय के बीच में समानता लाने के लिए, अंग्रेज लोगों ने, सफेद मुंहों ने इसका विरोध किया और इस बिल को वापस लेना पड़ गया था, ठीक है। तो ये जो कुछ इंपॉर्टेंट चीजें थी आप लोगों की इस पॉइंट से रिलेटेड, वो मैंने आप लोगों को बता दिया, ठीक है।
चलिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ठीक है, आप लोगों का देख सकते हो बिहार एपीओ के अंदर में क्वेश्चन आ चुका है, thirty forty forty third BPSC के अंदर में, थर्टी एट bpsc प्रीवियस। तो आंसर आपका सिंपल सा हो जाएगा फ्रेंड्स, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 के अंदर में हुई थी। सेशन कहाँ हुआ था आप लोग टाइप करेंगे, कहाँ हुआ था, कहाँ हुआ था और कहाँ पर में बना होना था, ठीक है, कितने आदमी थे, ठीक है, तो आप लिख दीजिए सरदार, कितने आदमी आए थे, इसके अध्यक्ष कौन थे पहले वाले सेशन के, ठीक है, फर्स्ट जो सेशन हुआ था इसके अध्यक्ष कौन थे, यूपी पीजीटी के अंदर में आया था 2021 में अध्यक्ष का, अभी थोड़ी देर पहले बताया भी आप लोगों को। तो जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो हर एक क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ पर मैं करवा रहा हूं मैं, ठीक है। इसका पीडीएफ का मिलेगा सर आप लोगों को जो है आ, सिंपल सा टीचिंग, Teaching pariksha का जो एप्लीकेशन है उस पर आप चले जाइए। अगर कोई दिक्कत आ रही है एप्लीकेशन डाउनलोड करने में तो seven six one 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 zero one one zero one nine six nine seven triple eight triple four इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हो आप। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि आप लोगों के लिए स्पेशल डिमांड पर जो फोर्टी परसेंट ऑफ है, ठीक है, फोर्टी परसेंट ऑफ जो है उसको एक्सटेंड किया गया है, क्योंकि notification आया, काफ़ी सारे बच्चों के कॉल आए रात में जो है वो दो बजे तक भी कॉल और मैसेजेस आ रहे थे बच्चों के कि सर प्लीज़ इसको करवा दीजिए, तो आपके लिए एक्सटेंड किया गया है फ्रेंड्स। आप लोग क्या कर सकते हो, ठीक है, आज और कल जो है आप लोग इसको जो है एक्सटे जो ऑफर प्राइस है आप लोगों का फिफ्टी परसेंट ऑफ वाला उसको आप कर सकते हो। तो कुछ भी नहीं करना है, Teaching pariksha ऐप पर जाना है, seven six one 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 zero one one zero one इस नंबर पर कॉल कर लो या व्हाट्सएप कर लो, या nine six nine seven triple eight triple four इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर लो आप लोग, ठीक है, आप लोगों को मिल जाएंगी जानकारी, don't worry. Indian National Congress, ठीक है, आपका अठारह सौ पचासी के अंदर में इसकी स्थापना हुई थी, ए ओ ह्यूम इसके संस्थापक थे, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। दादा भाई नौरोजी ने इसका नाम समर सम, जो है दिया था। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस का नामकरण किसने किया था? दादा भाई नौरोजी ने, ठीक है। Now friends, पहला जो सेशन था आप लोगों ने लिख दिया 1885 में हुआ था, बहत्तर डेलीगेट्स आए थे बॉम्बे में, और इसके अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी, वोमेश चंद्र बनर्जी। कहा हुआ था ये सेशन? गोकुलदास तेजपाल संस्कृत पाठशाला, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत पाठशाला, ठीक है। अंजलिलेश यादव जी आपको कोर्स लेना है, आप देखिए वो जो नंबर है ना मैं उसको बता दूं, उस पर कर सकते हो, या फिर नीचे में सेशन के बाद में आप लोगों को जो है ना डिस्क्रिप्शन के अंदर में आपको डायरेक्ट लिंक भी मिल जाएंगी, लिंक्स मिल जाएंगी आपको, ठीक है, उस लिंक के ऊपर में क्लिक करके भी आप लोग जा सकते हो, ठीक है, या फिर Teaching pariksha टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर में भी वो लिंक्स अवेलेबल है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की, किसने की थी, ठीक है, तो ये आप देख सकते हो पैंसठवीं bpsc के अंदर में आया क्वेश्चन 2019 के अंदर में, तो ए ओ ह्यूम ने इसकी स्थापना की थी फ्रेंड्स। डब्ल्यू सी बनर्जी कौन थे, ठीक है, ये कौन थे ये आप लोग मेरे को कमेंट करके बताइए। चलिए देखते हैं एक बार कितने लोग यहाँ पर मैं आंसर कर पाते हैं, ठीक है। चार सौ से चार सौ छियासी का चैट रेट चल रहा है फ्रेंड, जल्दी से इसको हजार के पार पहुंचाना है, हर एक बच्चा आंसर करेगा यहाँ पर मैं, ठीक है। तो डब्ल्यू सी बनर्जी कौन थे फिर, तो ए ओ ह्यूम जो है वो संस्थापक थे, इन्होंने स्थापना की थी, ठीक है। डब्ल्यू सी बनर्जी पहले अध्यक्ष थे, वेरी गुड। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आपका। निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक सदस्यों में से नहीं थे, ठीक है, तो दादा भाई नौरोजी तो थे, ठीक है, दादा भाई नौरोजी, ठीक है, उसके अलावा सुरेंद्रनाथ बनर्जी, बदरुद्दीन तैयब जी, फिरोज शाह मेहता। आप लोग बताइए इनमें से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक, मतलब ये 1885 में जो सेशन हुआ था उसके सदस्य नहीं थे, बाद में वो जुड़े, नो डाउट, ठीक है, बाद में जुड़े, लेकिन फ्रेंड्स यहां पर मैं आप लोगों को बताना है कि वो शुरुआत में नहीं थे बेसिकली, ठीक है। पहला जो सेशन हुआ था ना उसके अंदर में संस्थापक सदस्य नहीं थे वो। वेरी गुड, आप लोगों के देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आंसर जो है वो आ गए हैं यहाँ पर मैं आप सभी लोगों के, ठीक है। तो आंसर आप लोगों का देखिए यहाँ पर मैं हो जाएगा आप लोगों का कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो है, ठीक है, ये इसके संस्थापक सदस्य नहीं थे। सुरेंद्रनाथ बनर्जी 1886 में जो सेशन हुआ था कलकत्ता में, उसमें सदस्य बने थे कलकत्ता में सुरेंद्रनाथ बनर्जी, ये याद रखना है आप लोगों ने, सुरेंद्रनाथ बनर्जी बाद में बने सदस्य, 1885 में उसके सदस्य नहीं थे। बाकी दादा भाई नौरोजी, बदरुद्दीन तैयब जी, फिरोज शाह मेहता, जॉर्ज यूल, वोमेश चंद्र बनर्जी, ये सारे के सारे जो है संस्थापक सदस्य, मतलब कि 1885 में ही इसके सदस्य बन गए थे। सुरेंद्रनाथ बनर्जी कब बने सदस्य इंडियन नेशनल कांग्रेस के? 1886 के अंदर में, ठीक है। इसके पीछे की भी एक कहानी है, वो मैं आपको एक क्वेश्चन के मदद से समझाऊंगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बीपीएससी एओ 2021 में आया, सुपर टेट में भी ये क्वेश्चन आ चुका है आप लोगों का ऑलरेडी। 3000 प्लस लाइक्स हो चुके हैं फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ पर मैं आप लोगों के जो रिस्पॉन्स है वही जो है मुझे और ज्यादा एनर्जी दे रहे हैं और ज्यादा काम करने के लिए, ठीक है, और ज्यादा एनर्जी लेने के लिए। तो जल्दी जल्दी से आप लोगों के रिस्पॉन्स देते रहिए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे फ्रेंड्स आपके बदरुद्दीन तैयब जी। बदरुद्दीन तैयब जी के बारे में पूरी बात बता देता हूँ आप लोगों को। जो पहला सेशन था आप लोगों का वो आपने बता दिया 1885 के अंदर में, ठीक है, कलकत्ता अधिवेशन के अंदर में बने थे वोमेश चंद्र बनर्जी, वोमेश चंद्र बनर्जी, ठीक है। जो सेकंड सेशन हुआ था कलकत्ता में उसकी अध्यक्षता की थी दादा भाई नौरोजी ने, ठीक है, और इंडियन एसोसिएशन को मर्ज कर दिया गया था नेशनल कांग्रेस में, इंडियन नेशनल कांग्रेस में। ये इंडियन एसोसिएशन के सदस्य थे, ठीक है, आपके सुरेंद्रनाथ बनर्जी। तो इंडियन एसोसिएशन को जब नेशनल कांग्रेस में मर्ज कर दिया गया तो उसके साथ में सुरेंद्रनाथ बनर्जी भी इंडियन नेशनल कांग्रेस के सदस्य बन गए। तीसरे नंबर का जो सेशन था आपका 1887 में मद्रास में हुआ था, ठीक है, चेन्नई जिसको आज आप बोलते हो, 1887 में सैयद बदरुद्दीन तैयब जी इसके अध्यक्ष थे, पहले मुस्लिम अध्यक्ष। मैं आपको बताना चाहूंगा फ्रेंड्स, ये इनको बनाया गया था ताकि मुस्लिम्स को जो है कांग्रेस की तरफ आकर्षित किया जा सके। कौन सा सेशन था, कौन सा साल था, आप लोग बताएंगे जल्दी जल्दी से, जल्दी से बताइए सभी लोग, ठीक है, कौन सा सेशन था, कौन सा साल था, आप लोगों को बताना है। 1888 के अंदर में, 1888 में इलाहाबाद में सेशन हुआ था, उसके जस्ट बाद जॉर्ज यूल इसके अध्यक्ष बने, पहले इंग्लिश प्रेसिडेंट, पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट, पहले इंग्लिश प्रेसिडेंट, ठीक है। और जो है आप लोगों का ऑब्वियस सी बात है, दादा भाई नौरोजी जो है पारसी थे, तो पहले पारसी प्रेसिडेंट कौन थे, अगर ये क्वेश्चन आ जाए, एग्जामिनर भाई साहब मेरा लेक्चर देख रहे हो या उन तक बात पहुंच जाए, तो भाई ये आप लोगों को याद रखना है, दादा भाई नौरोजी पारसी थे, तो पहले पारसी अध्यक्ष कौन बने थे, ठीक है, ये भी याद रखना है आप सभी लोगों ने।
दादा भाई नौरोजी सेकंड सेशन के अंदर में। तो पारसी, मुस्लिम, ठीक है, और अंग्रेज। बिहार में पहला कांग्रेस सत्र कहाँ आयोजित किया गया था? बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, मल्टीपल टाइम्स क्वेश्चन पूछा जाता है आप लोगों का फ्रेंड्स, इसको याद रखेंगे आप सभी लोग, ठीक है। बिहार में पहला कांग्रेस का सेशन कहाँ हुआ था आप लोगों का? तो आप लोग देखिए यहाँ पर में 1912 में सेशन हुआ था बांकीपुर में, पटना के अंदर में, ठीक है। और रघुनाथ नरसिंह मुधोलकर, आर एन मुधोलकर भी इनको कहा जाता है, ठीक है, ये अध्यक्ष थे आर एन मुधोलकर, ओके, 1912 के अंदर में। तो पहला सेशन पटना में हुआ था, और कौन थे इसके अध्यक्ष? पटना में सेशन हुआ आर एन मुधोलकर। मेरे साथ साथ में लिखो आर एन मुधोलकर, मुधोलकर, ठीक है, मुधोलकर, ओके, ये पहले अध्यक्ष थे इसके, मतलब अध्यक्ष थे 1912 के अंदर में, पटना अधिवेशन के अंदर में, ठीक है। चलिए उसके बाद में फ्रेंड्स 1922 में सेशन हुआ था, ठीक है, गया के अंदर में। ये डब्ल्यू आपका पश्चिम बंगाल की जो एग्जाम हुई थी ना अभी थोड़े दिन पहले, उसमें पूछा गया था। तो चित्तरंजन दास, सी आर दास अध्यक्ष बने थे, इन्होंने इस्तीफा दे दिया था गया में। 1922 का इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन कहां पर में हुआ था? डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है आप लोगों से। उसके बाद में 1940 में हुआ था रामगढ़ में। वैसे रामगढ़ आज झारखंड में, लेकिन उस समय में तो बिहार में ही आता था ना। मौलाना अबुल कलाम आजाद और लगातार छह साल तक अध्यक्ष। इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? ठीक है, जल्दी से आंसर करेंगे आप सभी लोग। इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? Annie Besant, Sucheta Kripalani, Sarojini Naidu, Indira Gandhi, none of the above, या जो भी आप लोगों का। तो प्रथम अध्यक्षा नहीं, प्रथम भारतीय महिला अध्यक्षा बोला आप लोगों से, प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष एनी बेजेंट जो है ये फर्स्ट महिला थी, फर्स्ट, ठीक है। अगर आप लोगों से केवल महिला बोला जाता तो आंसर आप लोगों का हो जाता फर्स्ट महिला 1917 में कलकत्ता अधिवेशन के अंदर में, लेकिन वो इंडियन नहीं थी ना, आपसे बोला है भारतीय वाली, तो सरोजनी नायडू आंसर हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। ये फर्स्ट इंडियन वुमेन थी, फर्स्ट फर्स्ट इंडियन इंडियन महिला, ठीक है, पहली भारतीय महिला थी, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। ये बनी थी कानपुर में, कानपुर के अधिवेशन में। साल कौन सा था बता सकते हैं क्या आप लोग मेरे को जल्दी से? ईयर देखते कितने लोग आंसर कर पाते, कौन से साल बनी थी ये ईयर। सरोजनी नायडू, आंसर करिए जल्दी जल्दी से, देखते कितने लोग आंसर कर पाते हैं। बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, काफी सारे लोगों ने आंसर किया है। 1925 के अंदर में बनी थी, कानपुर अधिवेशन के अंदर में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी लोगों का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बदरुद्दीन तैयब जी कांग्रेस के किस अधिवेशन के पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे? अब देखिए ये भी बढ़िया क्वेश्चन बना है आप लोगों का, बताइए। बदरुद्दीन तैयब जी कांग्रेस के किस अधिवेशन के पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे? बॉम्बे सेशन, कलकत्ता, मद्रास, ठीक है, आ, पहले सेशन के थे क्या? नहीं, ठीक है। अठारह सौ सतासी का सेशन कलकत्ता में हुआ था, उसमें बने थे क्या? नहीं, कलकत्ता में नहीं हुआ था सेशन, सेशन हुआ था मद्रास के अंदर में, 1887 मद्रास। कितने लोगों ने सही आंसर किया जल्दी से बता दीजिए मुझे। 1887 मद्रास, मतलब उनको देखते से आ गया था दोनों पॉइंट, 1887 और मद्रास दोनों याद आए बदरुद्दीन तैयब जी के लिए। हाथ ऊपर करके बता देंगे मुझे यहां पर मैं।
लाइक एंड शेयर भी करते रहो सर सभी लोग। चलिए बिंदास इंडियन जी बोल रहे हैं, जल्दी जल्दी से लाइक एंड शेयर करते रहो, तो चलो सभी लोग करते भी रहेंगे फ्रेंड्स। निम्नलिखित राजनीतिक पार्टियों में से ब्रिटिश किसको राजद्रोह का कारखाना कहते थे? राजद्रोह का कारखाना कहते थे कि ये राजद्रोह का कारखाना है, ठीक है। तो ये राजद्रोह का कारखाना कहा गया इंडियन नेशनल कांग्रेस को, क्योंकि ऑब्वियसली बात है Indian national Indian National Congress जो है वो ब्रिटिशर्स की नाक में दम कर रखी थी, तो वो राजद्रोह का कारखाना कहते थे इसको, ठीक है, इंडियन नेशनल कांग्रेस को। ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। तो राजद्रोह का कारखाना इंडियन नेशनल कांग्रेस को कहा गया है अंग्रेजों के द्वारा। लॉर्ड डफरिन ने हमारे बारे में क्या कहा? लॉर्ड डफरिन ने कहा कि हम अदूरदर्शी अल्पसंख्यक है, साथ ही साथ इसने हमको माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी भी कहा था कि इंडियन नेशनल कांग्रेस को लोग इतू से है कि उसको माइक्रोस्कोप में देखना पड़ेगा। अरे मेरे लाल, हम माइक्रो हम माइनॉरिटी में नहीं है डफरिन, तेरे को चश्मा लगा है डफर, ठीक है, माइक्रोस्कोप के अंदर में देखेंगे हम लोग, कीड़े मकोड़े हम लोग, ठीक है। माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी कह रहा है हम लोगों को, शॉर्ट साइटेड माइनॉरिटी मतलब कि हम लोग दूर का नहीं सोच रहे, ऐसा कह रहा है ये हम लोगों को लॉर्ड डफरिन। तो दोनों बात कही, शॉर्ट साइटेड माइनॉरिटी और माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी, दोनों ही लॉर्ड डफरिन ने कहा था। अच्छा ये कर्जन को लेकर आओ, इधर आता है कि कर्जन भैया तुम इधर में आओ थोड़ा सा अच्छे में क्या कह रहा है देखो, ये मतलब कितनी बड़ी बड़ी बातें कर्जन की, देखो यहाँ पर देखो कर्जन की बातें सुनो तुम यहाँ पर मैं, हुँ? अगर इसको लॉ लेटर वगैरह लिखना होगा ना तो कैसा लिखेगा करके यहाँ पर इसकी बातों से समझ में आ रहा है। The Congress is tottering to its fall, Congress जो है अपने पतन के तरफ में लड़खड़ा रही है, और मेरी एक बहुत बड़ी महत्वाकांक्षा है, ग्रेट एम्बिशन है मेरी, कि जब तक मैं इंडिया में हूं, ठीक है, मैं कांग्रेस की मदद करूं, किसमें, उसके पीसफुल डिमाइस में, उसको शांतिपूर्ण तरीके से मरने में मदद करूं। अरे मरने में मदद करूं, पगला हो गया तो क्या बात कर रहा है यहाँ पर मैं, ये क्या शायराना अंदाज में लिख रहा है यहाँ पर मैं मरने में मदद करूं करके, ठीक है, डायरेक्ट डायरेक्ट बोलना तेरी जलती है करके कांग्रेस से, हम्म पसंद नहीं आ रही कांग्रेस, कांग्रेस ने नाक में दम करके रखा है। ये क्या शायराना अंदाज में बोल रहा है कि मेरी महान महत्वाकांक्षा है कि पीसफुल तरीके से मरने में मैं उनकी मदद करूं, अदरक लहसुन प्याज बड़ा आया कर्जन कही का, तो लॉर्ड कर्जन ने ये बात कही थी, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने फ्रेंड। शायरी कर रहा है यहाँ पर हमें इतने इंपॉर्टेंट मुद्दे के ऊपर में वायसराय, ठीक है। और इसी के समय में फ्रेंड्स आप लोगों को याद रखना है कि 1905 में बंगाल का बंटवारा हुआ था। देखिए निम्नलिखित में से कौन लगातार छह वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रेसिडेंट रहा? तो छह वर्षों तक लगातार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रेसिडेंट रहने का जो रिकॉर्ड है फ्रेंड्स वो है अबुल कलाम आजाद को। 1940 के अंदर में कौन सा सेशन था वो, कहाँ हुआ था सेशन? रामगढ़ के अंदर में, रामगढ़, ठीक है। यू तो रामगढ़ की चक्की का आटा खाया है, पता नहीं वो शोले मूवी में था ना रामगढ़, वो वाला रामगढ़, ठीक है, नहीं है वो, वो काल्पनिक जगह, ये रामगढ़ अलग है, आज झारखंड में पड़ता है। तो रामगढ़ के अंदर में हुआ था 1940 से लेकर 1946 तक लगातार वो अध्यक्ष बने रहे, क्योंकि चुनाव ही नहीं हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के, ठीक है। चलिए तो answer is option number B. इस क्वेश्चन का आंसर जिसने कर डाला उसकी लाइफ झींगा लाला। अब जो है फ्रेंड्स इसको थोड़ा सा आप लोग क्या करेंगे, क्रोनोलॉजी में लगाने की कोशिश कीजिए, ठीक है, क्रोनोलॉजी में।
आप समझिए कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट कब हुआ था, सविनय अवज्ञा आंदोलन। अभी थोड़ी देर पहले बताया आप लोगों को कि ये हुआ था 1930 में। पता है ना आपको कि गांधी जी ने दांडी यात्रा निकाली थी, उसके बाद में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हुआ था। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के अंतर्गत ही बिहार के जो किसान थे उन्होंने कौन सा टैक्स देने से मना कर दिया था। जो बच्चा स्टार्टिंग से लेक्चर देख रहा है, पूरा लेक्चर देख रहा है, उसका पेपर क्लियर होगा। टीआरई के अंदर में पूछा गया था कि कौन सा वाला टैक्स था वो, चौकीदारी टैक्स। तो चौकीदारी टैक्स देने से मना कर दिया था 1930 में बिहार के किसानों ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के समय में। पूना समझौता कब हुआ था? अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया 1932 में हुआ था। तारीख के साथ बता देता हूँ, 24 सितंबर, ठीक है, पांच बजे हुआ था, पांच बजे शाम में, ठीक है, पूना पैक्ट, पूना की यरवड़ा जेल के अंदर में। तो ऑब्वियस सी बात है कि पहले आप लोगों का चार आएगा, ठीक है, उसके बाद में ही वन आना चाहिए, ठीक है, चार के बाद ही वन आना चाहिए आप लोगों का। ओके, तो ये डी तो आंसर हो ही नहीं सकता आप लोगों का, क्योंकि वन पहले दिया है, चार बाद में दिया है। उसके बाद में गांधी इरविन समझौता, ठीक है, तो गांधी जी और इरविन के बीच में जो समझौता था ये हुआ था आप लोगों का 1931 में, मार्च 1931 में। क्रिप्स मिशन भारत के अंदर में कब आया था? ये आया था 1942 में, 1942 के अंदर में, ठीक है, क्रिप्स मिशन। तो यहां पर मैं आपका आंसर क्या हो जाएगा, सबसे पहला आप लोगों का आएगा चार, ठीक है, चार तो यहां नहीं हो सकता। उसके बाद में आएगा आप लोगों का गांधी इरविन समझौता दो, चार दो, फिर आएगा पूना समझौता एक, और लास्ट में आएगा क्रिप्स मिशन सबसे लास्ट में तीन, ठीक है, तो आंसर सी हो जाएगा। ये आप लोगों को डेट जो है फ्रेंड्स धीरे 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 प्रैक्टिस से याद होंगी, आज किसी ने नहीं घबराना है। ये अगर एक बार में याद हो जाता, एक बार में सब कर लेते तो ऑब्वियस सी बात है हर कोई कर लिया होता। यहाँ पर मैं ये एक ग्रेजुअल प्रोसेस है, धीरे धीरे ही आप लोगों को ये सारी चीजें याद होंगी। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारे बंगाल का विभाजन जो है कौन सी तारीख को हुआ था? पैंतालीसवीं bpsc के अंदर में आया हुआ क्वेश्चन है आप लोगों का, बताइए जल्दी से, बंगाल का विभाजन कौन सी तारीख को हुआ था? ठीक है, तो अगर हम लोग बात करेंगे फ्रेंड्स की बंगाल का विभाजन की तारीख क्या थी, तो बंगाल के विभाजन की तारीख जो है पंद्रह अगस्त, पंद्रह सितंबर, पंद्रह अक्टूबर, पंद्रह नवंबर, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। जिसने इस क्वेश्चन का आंसर लगा दिया ना भाई, मान जाएंगे उसको, ठीक है, मान जाएंगे उस पर्टिकुलर इंसान को कि उसने लेक्चर ठीक से देखा है। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है आप लोगों का। देखिए इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ई, ठीक है, क्यों? क्योंकि बंगाल का जो विभाजन हुआ था वो हुआ था 16 अक्टूबर को, सिक्सटीन्थ अक्टूबर, ठीक है, 1905 को, ठीक है, 16 अक्टूबर 1905 को हुआ था। ओके, इसको जो है शोक दिवस के रूप में भी मनाया गया था, शोक दिवस। साथ ही साथ रक्षाबंधन भी मनाया गया था उस दिन, जो है गांधी जी के, रविंद्रनाथ टैगोर के आह्वान के ऊपर में। तो कितने लोगों का सही था? हाथ ऊपर कर दो बोला एक बार फिर से वापस से, देखिए कितने लोग आंसर किए थे यहाँ पर में, और अब अगले बार से याद रखेंगे। 16 अक्टूबर 1905 शोक दिवस के रूप में भी मनाया गया था, ठीक है, द डे ऑफ मॉर्निंग।
उपर्युक्त में से कोई नहीं, इसका आंसर आप लोगों का हो जाएगा, क्योंकि 16 अक्टूबर कहीं पे भी आप लोगों को दिया हुआ नहीं है, ठीक है। तो 16 अक्टूबर याद रखना है आप सभी लोगों ने फ्रेंड्स, 16 अक्टूबर को बंगाल का विभाजन अस्तित्व में आया था, रक्षाबंधन भी मनाया था, और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि शोक दिवस के रूप में भी इस दिन मनाया गया था, ठीक है। रविंद्रनाथ टैगोर ने बंगाल विभाजन के समय में ही अमार सोनार बंगला लिखा था। अमार सोनार बंगला ये आज कहाँ का बांग्ला, कहाँ का जो है वो राष्ट्रगीत है। तो ये यहाँ पर मैं ये अभी फिलहाल में नेशनल एंथम है बांग्लादेश का। बांग्लादेश का गठन कब हुआ, ये क्वेश्चन मुझे मिला था एक अभी थोड़े दिन पहले मैं एक प्रीवियस ईयर पेपर देख रहा था, ठीक है। तो बांग्लादेश का गठन कौन से साल में हुआ था ये पूछा गया था क्वेश्चन में। तो बांग्लादेश का गठन 1971 में हुआ था फ्रेंड्स, ये याद रखेंगे आप सभी लोग, ठीक है। तो अमार सोनार बंगला जो कि बंगाल विभाजन के समय में रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था, ठीक है। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स हमारे भारत के अंदर में बहुत सारी गतिविधियां बढ़ गई, जैसे प्रफुल्ला चाकी, खुदीराम बोस, इन्होंने क्या किया था, जो किंग्सफोर्ड थे, डिस्ट्रिक्ट जज थे एक, जो हमेशा भारतीयों के खिलाफ फैसले सुनाते थे। तो प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस ने क्या किया, बम फेंक दिया था इनके ऊपर में। वो तो इनकी किस्मत अच्छी बच गई ये, ठीक है, बाकी इनके साथी मर गए थे। लेकिन यहाँ पर मैं प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस ने यहाँ पर मैं बता दिया था अंग्रेजों को कि भाई अगर अंग्रेज बात नहीं सुनेंगे तो उनको मारना मुरने की भी कोशिश कर सकते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से किसने स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व दिल्ली में किया था? अब देखिए फ्रेंड्स, स्वदेशी आंदोलन मैं आपको बताना चाहूंगा कि स्वदेशी आंदोलन शुरू क्यों हुआ था। बंगाल का बंटवारा हुआ, ठीक है, बंगाल का जो बंटवारा है ये हुआ आपका 1905 में, जिससे कि हमारे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो लोग थे वो दुखी थे। उन्होंने भारत में स्वदेशी आंदोलन शुरू किया। तो एक क्वेश्चन बन गया कि स्वदेशी आंदोलन किस चीज के वजह से स्टार्ट हुआ था। तो स्वदेशी आंदोलन स्टार्ट हुआ बंगाल विभाजन के कारण, बंगाल विभाजन के विरोध में स्वदेशी आंदोलन जो है उसको स्टार्ट किया गया था, ये याद रखेंगे आप सभी लोग, ठीक है। तो इसका नेतृत्व किसने कहाँ कहाँ किया, दिल्ली में कहाँ किया। तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा फ्रेंड्स कि इन जो अलग अलग लोग थे अलग अलग जगह पे कर रहे थे, जैसे कि मुंबई पुणे का जो इलाका था, मतलब महाराष्ट्र, आज का महाराष्ट्र, वहां पर मैं लोकमान्य तिलक ने इसकी अध्यक्षता की, ठीक है, मतलब नेतृत्व किया। पंजाब में जो अजीत सिंह थे, अजीत सिंह ये भगत सिंह के चाचा भी थे, ठीक है, उन्होंने किया। दिल्ली में किया था सैयद हैदर रजा ने, सैयद हैदर रजा। मद्रास में चिदम्बरम पिल्लई ने किया था इसका नेतृत्व। तो कुछ ये इंपॉर्टेंट वाले आप लोगों के जो याद रखने हैं आप सभी लोगों ने। तो बाल गंगाधर तिलक जो थे फ्रेंड्स, इन्होंने किया था आपका स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व, ठीक है, पुणे, पूना और मुंबई के अंदर में, पूना मुंबई जो आप लोगों का महाराष्ट्र बॉम्बे प्रांत था वहां पर में, ठीक है। अजीत सिंह जी ने जो है ये पंजाब के अंदर में किया था, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। और लाला लाजपत राय भी एक तरीके से वहीं से जुड़े हुए थे। सैयद, ठीक है, हैदर रजा, ये याद रखना है आप लोगों ने, सैयद हैदर रजा जो थे इन्होंने दिल्ली से किया था, दिल्ली से, दिल्ली में नेतृत्व किया था स्वदेशी आंदोलन का, ठीक है। स्वदेशी आंदोलन जो है किसके बाद आया था, बंगाल विभाजन के विरोध में आया था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने फ्रेंड्स। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम के अंदर में पूछा जा सकता है। देखिए मेरी एनर्जी के अंदर में कोई कमी नहीं आ रही, अगर आप चाहते हो ना फ्रेंड्स कि आप लोगों का पेपर क्लियर हो जाए और आप लोग जो है यहाँ पर मैं अपने सपने पूरे कर सके, तो मेहनत कीजिए यहाँ पर मैं। जैसे मैं अपने तरफ से पूरा एफर्ट दे रहा हूँ, रात में रात में आपसे प्रॉमिस किया था कि रात भर जागूंगा, आप लोगों के लिए लेक्चर बनाऊंगा, और वैसे ही किया है, आप लोगों के लिए पूरा वादा पूरा किया मैंने। बट आपसे एक चीज मांगी है मैंने पेड क्लास के अंदर में भी कल रात में मैंने बात की थी आप लोगों से कि एक चीज मांग रहा हूँ कि मेरे को सिलेक्शन दे दो, बाकी जो आप मांगोगे वो चीज मैं देने के लिए आप लोगों को तैयार हूँ, जो आपको हेल्प चाहिए वो चीज, ठीक है। तो सभी के सभी बच्चे जो है पूरी एनर्जी के साथ में यहाँ पर मैं बने रहेंगे। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा फ्रेंड्स, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। प्रथम बार संघर्ष के तरीके के रूप में स्वदेशी और बहिष्कार किसके दौरान अपनाए गए थे? पहली बार, ठीक है, बहिष्कार और स्वदेशी शब्द का इस्तेमाल किया गया। अड़सठवीं bpsc में पूछा गया क्वेश्चन 2023 में, गरम गरम क्वेश्चन है, संभाल के थोड़ा सा, ठीक है, ठीक है। तो ध्यान से देखिए यहाँ पर मैं प्रथम बार संघर्ष के तरीके के रूप में स्वदेशी एवं बहिष्कार किसके द्वारा अपना किसके दौरान अपनाए गए थे? तो ये अपनाए गए थे बंगाल विभाजन के समय में। आपको बता दूं फ्रेंड्स कि बंगाल विभाजन और स्वदेशी आंदोलन के समय में एक नारा बहुत ज्यादा फेमस हो गया था, कोई लिखकर बता सकता है वो नारा कौन सा था? बहुत ज्यादा फेमस हो गया था वो नारा बंगाल विभाजन के समय में और स्वदेशी आंदोलन के समय में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला नारा था, और वो नारा था आप लोगों का फ्रेंड्स वंदे मातरम। वंदे मातरम, हर कोई जो है एक दूसरे से जब मिलता था तो वंदे मातरम का नारा दिया करता था, ठीक है, वंदे मातरम। तो वंदे मातरम नारा बन गया था, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। बंगाल विभाजन के दौरान कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? ठीक है, छियासठवीं bpsc के अंदर में पूछा गया क्वेश्चन, लीजिए, ठीक है। तो bpsc के फेवरेट क्वेश्चंस आप लोगों को करा रहा हूं फ्रेंड्स यहां पर मैं, और यहां मैं जैसे देख पा रहा हूं पैंतीस सौ से भी ज्यादा लाइक्स आपने कर दिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का फ्रेंड्स, ठीक है, थर्टी फाइव हंड्रेड प्लस लाइक्स के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का। देखिए यहाँ पर मैं अगर मैं बात करूं स्वदेश, आपका बंगाल विभाजन के बाद में स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ था, स्वदेशी आंदोलन, ओके। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका, तो प्लीज इस पॉइंट को भी याद रखेंगे आप लोग। नाउ फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, उन्नीस सौ पांच में बंगाल के विभाजन के समय भारत का वायसराय कौन था? ठीक है, आप देख सकते हो सीडीपीओ दो हज़ार पांच की परीक्षा के अंदर में क्वेश्चन आया था आपका bpsc के। तो आप देखिए उन्नीस सौ पांच में लॉर्ड कौन था यहाँ पर में? कर्जन था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, लॉर्ड कर्जन, ठीक है, लॉर्ड कर्जन भारत का वायसराय था, पूरे भारत का वायसराय लॉर्ड कर्जन, ठीक है। तो उसी के शासनकाल में सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पांच को जो है बंगाल का विभाजन प्रभावी हुआ था। इसकी घोषणा कब हुई थी बंगाल विभाजन की? तो ये हुई थी बीस जुलाई को, प्लीज इसको भी याद रखिए आप सभी लोग। घोषणा हुई थी बीस जुलाई उन्नीस सौ पांच को, लेकिन इसको लागू किया गया था सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पांच को, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं ना कि लड़की देखने गए आप और हाँ लड़की पसंद आ गई थी चलो शादी कर लो, उसी दिन थोड़ी कर लेते हैं यहाँ पर मैं। अब ये घोषणा हुई कि भाई ठीक है यार पसंद है करके अब करना है ये वाली चीज़, ठीक है। तो बीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को घोषणा हुई कि बंगाल का विभाजन होगा, ठीक है, और इसको लागू किया गया सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच को। तो दोनों क्वेश्चन आते हैं कि घोषणा कब हुई थी, बीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को घोषणा हुई थी कि बंगाल का विभाजन किया जाएगा, और इसको लागू किया गया आप लोगों का कब, इसको लागू किया गया फ्रेंड्स आपका सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच को। ये याद रखेंगे आप लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट है आपका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो है एक पॉइंट है आपका कि जब बंगाल का बंटवारा हो रहा था उस समय भारत के वायसराय तो लॉर्ड कर्जन थे, लेकिन बंगाल के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन थे? जैसे भारत के अभी प्रधानमंत्री है, ठीक है, नरेंद्र मोदी जी, लेकिन उसके अलावा हर राज्य के मुख्यमंत्री भी तो है ना। वैसे ही फ्रेंड्स पूरे भारत का एक वायसराय होता था, लॉर्ड कर, जो भी होता था वायसराय, अलग अलग प्रांत में लेफ्टिनेंट गवर्नर हुआ करते थे। तो सर एंड्रयूज फ्रेजर, ठीक है, सर एंड्रयूज फ्रेजर उस समय में क्या थे? बंगाल के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे जब बंगाल का बंटवारा हुआ, ठीक है। चलिए इसकी पीडीएफ जो है Teaching pariksha ऐप पर मिल जाएगी, सिंपल सा है एकदम, आपको गूगल प्ले स्टोर पे जाना है, Teaching pariksha ऐप डाउनलोड करना है, आपको मिल जाएगा। बाकी कोई भी जानकारी चाहिए नीचे में नंबर चल रहा है seven six one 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 zero one one zero one nine six nine seven triple eight triple four, इस पर कॉल करके या व्हाट्सएप कर लीजिए। अगर कॉल नहीं लगा तो व्हाट्सएप कर दीजिए, टीम जो है जैसे ही आपको नंबर आएगा वहां पर मैं आपको कॉल कर देंगे, या व्हाट्सएप पे भी आप लोगों से कनेक्ट कर लेंगे या फिर कॉल कर लेंगे आपको। तो बंगाल का, बंगाल के विभाजन के समय बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था? यूपीपीसीएस में आया हुआ क्वेश्चन, जो पढ़ा रहा हूँ वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों के। तो सर एंड्रयूज फ्रेजर जो है उस समय में बंगाल के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे, ठीक है। Now friends, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान प्रथम बार वंदे मातरम का नारा अपनाया गया था? तो वंदे मातरम का नारा जो है वो अपनाया गया था कब? वंदे मातरम का नारा अपनाया गया था आप लोगों का फ्रेंड्स बंगाल के पार्टीशन के समय में, ठीक है, बंगाल पार्टीशन के समय में। तो आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। एकदम तेजी से गोली की रफ्तार से आंसर्स लगाते रहिए आप सभी लोग यहाँ पर में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान वंदे मातरम भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का शीर्षक गीत बन गया था? काफी सारे बार आ चुका है क्वेश्चन, ठीक है। तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का कौन सा समय था? वंदे मातरम जो है एक इंपॉर्टेंट गीत बन गया था स्वदेशी आंदोलन और बंगाल विभाजन के समय में, ठीक है। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, स्वदेशी और बंगाल का विभाजन एक ही समय काल की बात है, इसी वजह से आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, स्वदेशी आंदोलन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। स्वदेशी और बहिष्कार पहली बार किस घटना के दौरान विधि के रूप में अपनाए गए थे? स्वदेशी और बहिष्कार एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं ये आप लोगों के। तो स्वदेशी और बहिष्कार को अपनाया गया था आप लोगों का फ्रेंड्स बंगाल पार्टीशन के विरोध में, ठीक है, कि हम स्वदेशी चीजों का इस्तेमाल करेंगे, विदेशी चीजों का बहिष्कार करेंगे। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बंगाल पार्टीशन के विरोध में, ठीक है। Now friend, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में 16 अक्टूबर 1905 का क्या महत्व है? तो 16 अक्टूबर 1905 का महत्व आप लोग बताइए क्या है। आपको पता है ना टीआरई में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था इससे रिलेटेड, 16 अक्टूबर 1905 से रिलेटेड कि भाई क्या था उस, उस दिन को क्या घोषित किया गया था वगैरह वगैरह। तो फ्रेंड्स आपका 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का पार्टीशन जो है वो अस्तित्व में आया था। इस दिन शोक दिवस के रूप में मनाया गया आपका, ठीक है, शोक दिवस, ठीक है, ये याद रखेंगे आप सभी लोग, the day of morning, ठीक है, मॉर्निंग इसको बोला जाता है। साथ ही साथ रक्षाबंधन भी इस दिन मनाया गया था रविंद्रनाथ टैगोर के आह्वान के ऊपर में। कांग्रेस ने स्वराज प्रस्ताव वर्ष 1905 में पारित किया, प्रस्ताव का उद्देश्य क्या था? देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं सबसे पहली बात तो मैं आप लोगों को बता दूं कि स्वराज शब्द का प्रस्ताव जो है आप लोगों का 1905 में नहीं 1906 के अंदर में पारित हुआ था, ठीक है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। इसका ये उद्देश्य था कि हमारे भारत के अंदर में सेल्फ रूल, ठीक है, भारत के अंदर में हमारा जो है स्वशासन होना चाहिए। स्वराज का मतलब ही होता है, स्वराज शब्द को आप समझिए हिंदी में, अगर आप इसको समझोगे कि इसका मतलब क्या होता है, ठीक है, तो स्वराज का मतलब ही होता है आप लोगों का हमारा खुद का शासन, स्वयं का शासन, स्वराज, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप लोगों ने इसको, इस पर्टिकुलर चीज को आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है, याद रहेगा आप सभी लोगों को ये। नाउ नेक्स्ट जो है फ्रेंड्स पॉइंट की तरफ में आगे बढ़ते हैं। हमारे भारत में स्वदेशी आंदोलन किस दौरान हुआ? स्वदेशी आंदोलन एग्जाम में पूछा, तिरसठवीं bpsc के अंदर में पूछा गया क्वेश्चन, bpsc वालों का क्वेश्चन आपका, भाई bpsc क्लियर करना है, टीआरई क्लियर करना है, आप लोग देख सकते हो कि आपको पूरे के पूरे वो क्वेश्चन करा रहा हूँ जो एग्जाम में पूछे जाते हैं आप लोगों से, ठीक है। तो स्वदेशी आंदोलन किस दौरान किया गया था? तो स्वदेशी आंदोलन बंगाल विभाजन के विरोध के दौरान किया गया था। B is the correct answer. Madam Bhikaji Cama ने ट्राई कलर जो है 1907 में, अब बताओ ये क्वेश्चन जो है आपकी bpsc में फिर से रिपीट हुआ कि नहीं हुआ 2023 के अंदर में? जल्दी बताओ आप लोग, bpsc ने ये क्वेश्चन रिपीट किया कि नहीं किया? 2015 में पूछा, 2023 में फिर से पूछा उन लोगों ने, ठीक है, bpsc के अंदर में। तो मैडम भीकाजी कामा जो है उन्होंने तिरंगा 1907 में कहाँ फहराया था? तो उन्होंने स्टूटगार्ट नाम की जगह पे फहराया था, स्टूटगार्ट जर्मनी में है ये जगह। पहली बार भारत के बाहर भारत का झंडा फहराने वाले कौन थी? मैडम भीकाजी कामा, ठीक है। आप देख सकते हो छियासठवें bpsc के अंदर में भी क्वेश्चन आया था और 2023 में फिर से पूछा, तो तीसरी बार पूछा गया था इस बार। मैडम कामा ने भारत की तिरंगी स्वतंत्रता ध्वज को कहाँ फहराया था? तो उन्होंने स्टूटगार्ट के अंदर में फहराया था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। 2015 के अंदर में, ठीक है, 2020 के अंदर में क्वेश्चन आया, जो भारत का तिरंगी स्वतंत्रता ध्वज था कहाँ फहराया था? स्टूटगार्ट। कहाँ है ये? जर्मनी में। अच्छा चलो यहाँ पर मैंने वो साल नहीं दिया, ईयर, आप लोग बताओ कौन सा ईयर था अभी, क्योंकि पिछले वाले क्वेश्चन में ईयर दिया था, इस बार ईयर नहीं दिया है, तो हो सकता है ना आप लोगों को ईयर पूछ ले। तो चलो अब आप ईयर बता दो जल्दी से, जल्दी बताइए आप लोग ईयर कौन सा होगा यहाँ पर में। तो जो ईयर है आप लोगों का फ्रेंड्स ये हो जाएगा आप लोगों का 1907 में, जर्मनी के अंदर में, ठीक है। तो देखिए ये है मैडम भीकाजी कामा, ओके। इन्होंने क्या किया था 22 अगस्त 1907 को जब वो गई थी इंटरनेशनल सोशलिस्ट कॉन्फ्रेंस के अंदर में, स्टूटगार्ट जर्मनी, स्टूटगार्ट नाम का एक शहर है जर्मनी में, वहां पर मैं ये झंडा लेकर गई थी। आप देख रहे हो इस पे क्या लिखा हुआ है, क्या दिख रहा है आप लोगों को इसके ऊपर में लिखा हुआ? वंदे मातरम। क्यों? क्योंकि उस समय में हमारे भारत के अंदर में जो नारा चल रहा था वो था वंदे मातरम का नारा। याद रखना आप सभी लोगों ने, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपसे, एग्जाम के अंदर में पूछा जा सकता है, वंदे मातरम का नारा उस समय में चल रहा था, ठीक है। अच्छा, मैडम भीकाजी कामा को एक नाम से जाना जाता है, ध्यान से समझेंगे सभी लोग, ठीक है, बहुत ध्यान से, बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट है आपका। इनको कहा जाता है भारतीय, ठीक है, जो आपका रिवॉल्यूशन है, भारत का जो रिवॉल्यूशन है, आप लोगों का जो क्रांति हुई है उसकी जननी कहते हैं, भारतीय क्रांति की जननी, ठीक है, mother of Indian revolution, mother of Indian revolution, Indian revolution, revolution, Bharat के अंदर में जो क्रांति हुई उसकी जननी, ठीक है, भारत की क्रांति की जननी किसको कहा जाता है? तो इनको ही कहा जाता है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, भारतीय क्रांति की जननी इनको कहते हैं। पीडीएफ कहाँ मिलेंगे? देखिए अयांश जी Teaching pariksha का एप्लीकेशन है, वहां पर मैं आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएंगी। Teaching pariksha का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है आपने सभी लोगों ने, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैं फ्रेंड्स आप लोगों को एक क्वेश्चन है, आप लोगों को बताना है कि बंगाल विभाजन के समय में हम लोगों ने कौन कौन से आंदोलन चलाए। सबसे पहली बात तो हमने बाइकआउट किया था विदेशी चीज़ों का, स्वदेशी चीज़ों को अपनाया हमने, ठीक है। नॉन कोऑपरेशन असहयोग तो हम लोगों ने 1920 में किया था, ठीक है, तो ये तो नहीं होगा। नेशनल एजुकेशन को, राष्ट्रीय शिक्षा को बढ़ावा दिया, ये एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन था आपका, ठीक है। तो आंसर वन टू फोर हो जाएगा, one two four, one two four, option number D में दिया हुआ है, खत्म, ठीक है, वन टू एंड फोर। तो ऐसे ही आप लोग आंसर लगाते रहेंगे फ्रेंड्स। जितने भी बच्चे जहां जहां, देखिए एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, जहां जहां शेयर कर सकते हो इस सेशन को शेयर करते रहिए। देखिए आप लोगों का जो प्रेजेंस है, आप लोगों के जो सहयोग है ना, वो मेरे को एनर्जी दे रहा है। मैं और ज्यादा जो है एफर्ट्स लगा रहा हूँ, चाहे कितना भी थक जाए, मैं अपनी पूरी कोर के जो अंदरूनी एनर्जी है वो भी लगा के आपको पढ़ाने के लिए तैयार हूँ। आप लोग जो है जहां पर मैं जहां जहां एक एक बच्चा अपनी जिम्मेदारी निभाकर जहां जहां शेयर कर सकता है वहां शेयर कर देंगे सेशन को, ठीक है। सेशन को लाइक भी करते चलेंगे आप लोग। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बाइकआउट का नारा दिया हमने, स्वदेशी चीजें अपनाई, नेशनल एजुकेशन राष्ट्रीय आंदोलन, राष्ट्रीय शिक्षा को बढ़ावा दिया। भारत के अंदर में काफी सारे राष्ट्रीय स्कूल्स खोले गए ताकि भारतीय शिक्षा संस्थानों में भारतीय लोगों की पढ़ाई हो, ठीक है। Now friends Muslim league की स्थापना, ठीक है, आ, मुस्लिम लीग का जो वार्षिक अधिवेशन है नियमित रूप से कब प्रारंभ हुआ? छियासठवीं bpsc के अंदर में इसका क्वेश्चन पूछा गया। देखिए फ्रेंड्स हुआ यूं था, मुस्लिम लीग की जो स्थापना है, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग इसको कहते हैं, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, इसकी स्थापना हुई थी 1906 में ढाका के अंदर में, ठीक है। ढाका बोलो डेक्का बोलो एक ही बात है वो, ठीक है, ढाका डेक्का। तो ढाका के अंदर में इसकी स्थापना हुई 1906 में। बट ये लोग ना रेगुलर सेशन नहीं करते थे। इनका रेगुलर सेशन जो है कब से स्टार्ट हुआ, ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा रहा है। ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा गया कि रेगुलर सेशन, मुस्लिम लीग का रेगुलर सेशन जो है कब से स्टार्ट होने लगा, है ना। तो ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया। तो 1925 से इन्होंने रेगुलर सेशन, हर साल सेशन लेना स्टार्ट कर दिया था। तो आंसर आप लोगों का जो है फ्रेंड्स ये हो जाएगा आपका 1925 के बाद में। बाकी ढाका में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। नवाब सलीमुल्ला जो थे ढाका के वो, और इनके साथ में एक और व्यक्ति थे आगा खान, जिनका मेन मेन रोल था, सलीमुल्ला और आगा खान, आगा, ठीक है, आगा खान, ये याद रखना आप लोगों ने। नवाब सलीमुल्ला और आगा खान, इन्होंने मिलकर जो है इसकी स्थापना की थी 1906 में। इसका पहला सेशन कराची में हुआ था 1907 में, ठीक है। नवाब वकारुल मुल्क मुश्ताक हुसैन इसके पहले अध्यक्ष थे, नवाब वकारुल मुल्क मुश्ताक हुसैन। तो 1907 में इसका पहला सेशन हुआ। देखो स्थापना हुई 1906 में, ठीक है, और सेशन हुआ पहला वाला 1907 के अंदर में।
मुस्लिम लीग का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? देखिए मुस्लिम लीग का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था ये बताएंगे आप लोग। मैं चाहता हूं हर एक बच्चा यहां पर मैं आंसर करे। देखो अगर गलत भी होता है ना आप लोगों का फ्रेंड्स तो कोई दिक्कत नहीं है, सीखने मिलेगा, यहाँ सीखने आए हो। जब गलत होती है ना चीजें तो याद रहती है आप लोगों को, याद हो जाती है और आप ज्यादा बेहतर तरीके से उनको लंबे समय तक याद रख पाते हो। तो मुस्लिम लीग का प्रथम अधिवेशन जो है आप लोगों का ये हुआ था आपका कराची में। जितने भी लोग ढाका आंसर लगा रहे हैं उन सभी लोगों का गलत है, ठीक है। कराची में 1907 में पहला सेशन हुआ था, ढाका में तो 1906 में उसकी स्थापना हुई थी। यहाँ प्रथम अधिवेशन पूछा है, फर्स्ट सेशन पूछा है, ठीक है, कराची में हुआ था, ठीक है। चलिए now friends, Akhil Bharatiya Muslim league की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अब इस क्वेश्चन का आंसर करो आप सभी लोग कि स्थापना कब हुई थी। इसी वजह से पहले जो है आप लोगों का यहाँ पर मैं आ, वो वाला क्वेश्चन पूछा आप लोगों से, तो यहाँ पर मैं आप लोग देखिए कि इसकी स्थापना अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी, तो ये हुई थी 1906 के अंदर में। कहाँ हुई थी? तो ढाका के अंदर में हुई थी, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूरी की पूरी एनर्जी मैं अपने तरफ से लगा रहा हूं। मैं चाहूंगा कि आप लोग भी एक एक बच्चा अपना पूरा का पूरा जो योगदान है वो यहां पर मैं देता रहे फ्रेंड्स, ठीक है। 1907 में मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन कहाँ हुआ था? 1907 में। भाई क्यों 1907 का पूछा? क्योंकि 1907 का जो सेशन था फ्रेंड्स आप लोगों को याद रखना ये फर्स्ट सेशन था, ठीक है। 1907 वाला फर्स्ट पहला सेशन था और ये हुआ था कराची के अंदर में, ठीक है, कराची में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन मुस्लिम लीग के संस्थापक थे? थोड़ी देर पहले ही बताया आप लोगों को कि 1906 के अंदर में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी आप लोगों की, और ढाका के अंदर में नवाब सलीमुल्लाह खान और उनके एक साथी थे आगा खान, इन्होंने मिलकर इसकी स्थापना की थी, ठीक है। जिन्ना उसके संस्थापक सदस्य नहीं थे, ठीक है। सर सैयद अहमद खान का भी मुस्लिम लीग से कोई लेना देना नहीं था, ठीक है। तो आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा फ्रेंड्स, ऐसे आप लोगों ने इसको याद रखना था, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट। नेक्स्ट जो है, निम्नलिखित में से कौन मुस्लिम लीग के संस्थापक थे? वो तो क्वेश्चन आगा खान एंड सलीमुल्लाह खान आप लोगों ने लगा दिया यहाँ पर मैं, दिक्कत वाली बात ही नहीं है आप लोगों की। पहले अध्यक्ष कौन थे इसके, मुस्लिम लीग के? तो फ्रेंड्स ये छत्तीसगढ़ पीसीएस के अंदर में ऑलरेडी आ चुका है आप लोगों का क्वेश्चन, मैंने आपको बताया अभी कि नवाब वकारुल मुल्क मुश्ताक हुसैन, ठीक है, इसके प्रथम अध्यक्ष थे। प्रथम जो अधिवेशन हुआ था 1907 में कराची के अंदर में, ठीक है, उसके अध्यक्ष थे ये। नाउ मुस्लिम लीग ने अपना अपना वार्षिक अधिवेशन नियमित रूप से कब प्रारंभ किया था? अब आप लोग आंसर कीजिए, जो बच्चा हमेशा से स्टार्टिंग से देख रहा है लेक्चर वो इसका कर, कर पाएगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। जल्दी जल्दी से बताइए फ्रेंड्स, यहां पर मैं 3380 से ज्यादा लोग देख रहे हैं, आप लोग जल्दी जल्दी से आंसर करते रहेंगे सभी के सभी। मेरे को पूरा का पूरा 1431 का चैट रेट चल रहा है आप लोगों का, 1431 मतलब आप पर मिनट यहां पर मैं चैट्स आ रही है आप लोगों की फ्रेंड्स, इसको 2000 क्रॉस करना है हम लोगों ने, तो आंसर हो जाएगा 1925 के बाद से उन्होंने जो है रेगुलर करना स्टार्ट किया था। पहला सेशन कब लिया था, चलो ये बता देंगे आप लोग कमेंट करके, पहला सेशन कब हुआ था इनका, ठीक है, कब हुआ था, कहाँ हुआ था, कमेंट कर देंगे जल्दी जल्दी से मुस्लिम लीग का। इनमें से कौन अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के संस्थापक नहीं थे? अरे खत्म हो गई बात, मैंने आप लोगों से कहा कि मोहम्मद अली जिन्ना इसके संस्थापक नहीं थे, ठीक है, संस्थापक सदस्य नहीं थे वो, ठीक है। आगा खान, सलीमुल्लाह खान, मोहसिन उल मुल्क, ये सब संस्थापक सदस्य उनके। मोहम्मद अली जिन्ना संस्थापक सदस्य नहीं है। BPSC एएओ 2021 में पूछा गया क्वेश्चन आप लोगों का, डायरेक्टली देखिए कितना स्पीड में आंसर किया।
देखा कि कौन संस्थापक सदस्य नहीं थे। मैंने आपको बताया कि जिन्ना नहीं थे, खत्म करो। मैक्सिमम लोग इसको गलत करके आएंगे, उनको लगेगा कि जिन्ना संस्थापक सदस्य थे करके। जिन्ना संस्थापक सदस्य नहीं थे इसके। और इसी क्वेश्चन के साथ में फ्रेंड्स 4000 प्लस लाइक्स आप लोगों ने कर दिए इस सेशन को। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का फ्रेंड्स, ठीक है। एक दिल आप लोगों के लिए, ठीक है, कि आप लोगों ने इतना ज्यादा जो प्यार दिया, एनर्जी कंटिन्यूअसली बढ़ रही है, 4000 से भी ज्यादा लाइक्स आप लोगों ने यहाँ पर मैं कर दिया सेशन के बीच में ही। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में विभाजन हुआ, ठीक है, कौन से सेशन के अंदर में? बिहार सीडीपीओ 1998 में आया था क्वेश्चन फ्रेंड्स, लेकिन ये क्वेश्चन आज भी उतनी ही प्रासंगिकता रखता है आप लोगों का। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में दो धड़े थे, कुछ लोग थे मॉडरेट, मॉडरेट लोग जो थे फ्रेंड्स वो नरमपंथी कहलाते थे, नरम नरम दल वाले लोग, और कुछ थे एक्सट्रीमिस्ट, ठीक है, एक्सट्रीमिस्ट लोग, इनको गरम दल कहलाया जाता था, गरम दल के लोग। तो नरम दल वाले लोग जो थे वो चाहते थे कि भाई प्यार से लेटर्स वगैरह लिखकर, प्रेयर करके, पिटीशन डाल के अपना काम करवाया जाए। गरम दल वाले लोगों का मानना था कि भाई हंगामा करना पड़ेगा, बहिष्कार करना पड़ेगा, ठीक है, दंगा करना पड़ेगा और जो है आप लोगों को नॉन कोऑपरेशन करना पड़ेगा, तभी जाकर अधिकार मिलेंगे। तो दोनों में विचारधारा का जो है मतभेद था, विचारधारा थी यहाँ पर में अलग अलग। मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट में झगड़ा हो गया। कब? 1907 में। 1907 में सेशन हो रहा था सूरत के अंदर में, और वहां पर में ये झगड़ा हो गया। इसकी पूरी की पूरी कहानी मैं आपको बताता हूं हुआ क्या। ये सेशन जो है फ्रेंड्स इंडियन नेशनल कांग्रेस का 23वें नंबर का सेशन था। जैसे हर साल मिलते, पहला सेशन मुंबई में बुलाया, बॉम्बे में बुलाया, दूसरा कलकत्ता में, तीसरा मद्रास के अंदर में, चौथा इलाहाबाद के अंदर में, ऐसे ही हर बार सेशंस होते थे। 1907 का सेशन जो है कल सूरत के अंदर में बुलाया गया। दो समूह थे, नरमपंथी गरमपंथी, आपको पता ही है, दो विचारधारा वाले लोग। जो मॉडरेट लोग थे, नरम दल वाले लोग, वो चाहते थे रास बिहारी घोष अध्यक्ष बने। जो एक्सट्रीमिस्ट गरम दल वाले लोग थे वो चाहते थे लाला लाजपत राय अध्यक्ष बने। कौन जीता होगा आप बताओ? कांग्रेस के अंदर में मैक्सिमम लोग नरमपंथी थे अभी भी 1907 तक भी, तो रास बिहारी घोष अध्यक्ष बन गए। सूरत अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? क्वेश्चन बन गया आप लोगों का यहां पर में। रास बिहारी घोष चुनाव जीत गए, लाला लाजपत राय चुनाव हार गए। अब आया इन लोगों को गुस्सा, लोकमान्य तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल, इन लोगों को आया गुस्सा। वो बोले ये क्या बात हो गई, मतलब तुम्हारी मेजोरिटी तो तुम हमारे यहाँ पर एक अध्यक्ष भी नहीं बनने दोगे तुम, ठीक है। क्या मांगा था हम लोगों ने, लाला लाजपत राय को अध्यक्ष बना दो करके, नहीं बनाया तुम लोगों ने यहाँ पर मैं लाला लाजपत राय को अध्यक्ष। रासबिहारी घोष जीत गए, लाला लाजपत राय हार गए। जो एक्सट्रीमिस्ट लोग थे उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी, ठीक है, कांग्रेस छोड़ दी, जो बाल गंगाधर तिलक वगैरह टाइप के जो लोग थे, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल, उन लोगों ने छोड़ दी। गोपाल कृष्ण गोखले और उनके जो समर्थक थे वो कांग्रेस में रह गए। इसको सूरत स्प्लिट कहा जाता है, सूरत का बंटवारा कहा जाता है। समझ में आया आप लोगों को सूरत का बंटवारा क्यों हुआ था? कांग्रेस के अंदर में ही मतभेद था, गरम दल और नरम दल, नरमपंथी और गरमपंथी, इसको लेकर, ठीक है, ये समझ में आ गई आप लोगों को चीज। इसी वजह से सूरत का बंटवारा हुआ। कौन जीता था चुनाव? रास बिहारी घोष, ठीक है, लाला लाजपत राय चुनाव हार गए थे। अब आते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर में हम लोग, इसके बाद में क्या हुआ, जो गरमपंथी थे उन लोगों के ऊपर में अत्याचार हुए। उसके तुरंत बाद जो बाल गंगाधर तिलक थे उनको अरेस्ट करके मांडले जेल में भेज दिया गया था।
सूरत विभाजन 1907, ठीक है, आप लोगों का आ, के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर किसका नियंत्रण हो गया? कौन छोड़ दिया था? जिसने छोड़ दिया उसके बाद में जो बच गए उनका नियंत्रण रह गया, सिंपल सी बात है, ठीक है। जो छोड़ गए उसके बाद में जो अपोजिट पार्टी बच गई उनका रह गया यहाँ पर में नियंत्रण। तो अपोजिट पार्टी कौन सी थी यहाँ पर में? कमेंट में आंसर करते रहेंगे फ्रेंड्स, हर एक बच्चा कमेंट में आंसर करता रहेगा, ठीक है। तो सूरत अधिवेशन के बाद में नरमपंथियों का जो है नियंत्रण हो गया, नियंत्रण नरमपंथी लोगों का, क्योंकि चरमपंथी तो छोड़ गए थे यहाँ पर में, ये इन्होंने छोड़ दिया था, ठीक है, छोड़ दिया था इन लोगों ने यहाँ पर में, जो तिलक थे, पाल थे, ठीक है, ये इन सब लोगों ने छोड़ दिया था। ओके, तो ये थोड़ा सा याद रखेंगे आप सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स आप लोगों का, 1907 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सूरत के वार्षिक अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों का, डायरेक्ट क्वेश्चन, जल्दी जल्दी से बताइए यहाँ पर मैं। तो अगर हम लोग बात करेंगे कि 1907 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सूरत अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे, तो रास बिहारी घोष, ठीक है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, रास बिहारी घोष ये थे। दादा भाई नौरोजी, बाल गंगाधर तिलक, गोपाल कृष्ण गोखले नहीं थे, रास बिहारी घोष थे, आर बी घोष, ठीक है। किसको हराया था उन्होंने? लाला लाजपत राय को हराया था, ठीक है। चलिए नाउ फ्रेंड्स 1907 में सूरत अधिवेशन में किसका नाम कांग्रेस के अगले अध्यक्ष के रूप में गरम दल के लोगों के द्वारा दिया गया था, जो हार गया था, क्योंकि जीते तो नरम दल वाले थे, तो गरम दल के द्वारा नाम किसका दिया गया था जो हार भी गया बाद में? आप लोग आंसर करेंगे यहाँ पर में, ठीक है। तो जल्दी जल्दी से कमेंट के अंदर में आंसर करते जाएंगे आप सभी लोग। आंसर क्या होगा आप लोगों का, जो हार गए थे और जीते कौन थे वो भी बता दीजिए आप लोग। तो गरम दल की तरफ से लाला लाजपत राय का नाम दिया गया था जो हार गए थे, ठीक है, गरम दल की तरफ से। नरम दल की तरफ से दिया गया था रास बिहारी घोष का, जो 1907 के सूरत अधिवेशन, जो कि 23वें नंबर का अधि-, अधिवेशन था कांग्रेस का, उसमें जीत गए थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो है फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आगे बढ़ते हैं हम लोग। 1907 में सूरत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विभाजन का मुख्य कारण क्या था, ठीक है। लॉर्ड मिंटो ने कम्युनल अवार्ड घोषित कर दिया था, यह कारण था क्या? नहीं भाई, वो कम्युनल, कम्युनलिज्म या सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल वो आया 1909 में, तो यहां पर मैं 1907 में सूरत का विभाजन कैसे हो जाएगा यहां पर मैं, ठीक है। उसके बाद में जो है फाउंडेशन ऑफ मुस्लिम लीग, अरे मुस्लिम लीग का क्या लेना देना, बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, ये लोग आपस में ही लड़ रहे थे, एक दूसरे पे भरोसा नहीं था, विश्वास नहीं था उनको, एक्सट्रीमिस्ट लोगों को मॉडरेट लोगों की कार्यशैली पर विश्वास नहीं था और मॉडरेट लोगों को एक्सट्रीमिस्ट लोगों की कार्यशैली पर विश्वास नहीं था, तो दोनों का नहीं था, तो यहाँ मुस्लिम लीग का कोई लेना देना नहीं है। अरबिंदो घोष जो है वो इलेक्शन नहीं जीत पाए, वाह, आपने एग्जाम का फॉर्म ही नहीं भरा, बोले मैं फेल हो गया करके। अरे भाई एग्जाम का फॉर्म ही नहीं भरा इन्होंने, इनके बदले में किसने फॉर्म भरा था जो हार गए थे, बताइए जल्दी से, इसके जगह पे क्या आना चाहिए था अरबिंदो घोष के जगह पे, जल्दी से हर कोई बच्चा आंसर करेगा यहाँ पर में कि इसके जगह पे क्या आना चाहिए था, कमेंट के अंदर में आंसर करिए आप लोग यहाँ पर में। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी होगा कि अंग्रेज सरकार के साथ नरमपंथियों की वार्ता करने की जो क्षमता थी उसमें चरमपंथियों का विश्वास नहीं था। नरमपंथी और चरमपंथी, नरम दल और गरम दल में विश्वास का अभाव था, दोनों के तरीके अलग अलग थे, ठीक है, इसी वजह से ये लड़ाई हुई थी बेसिकली। नरम दल वाले लोग चाहते थे कि प्यार से काम करवाया जाए, गरम दल वाले चाहते थे कि भाई बहिष्कार और वो सारी राजनीति जो है उसको अब बढ़ाया जाए यहाँ पर में। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी होने वाला है।
क्या बात है फ्रेंड्स, आप लोगों ने यहां पर मैं लिख दिया लाला लाजपत राय। मतलब आप देखिए जो क्वेश्चन, जो ऑप्शन गलत है उसका आंसर करने में सक्षम हो गए हो आप लोग, इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस आप सभी लोगों को फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ पर मैं बहुत बहुत बधाई आप लोगों का, इतना बढ़िया तरीके से आप लोगों ने जो आगे बढ़ते जा रहे हो, जो मैं एक एक टॉपिक आपको करा रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पर मैं एक और क्वेश्चन आप लोगों का क्या बोला गया इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर में, क्वेश्चन के अंदर में बोला गया आप लोगों का कि भाई लोग बताइए कि कौन से नंबर का सेशन था ये करके। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि कौन से नंबर का सेशन था ये, ठीक है। तो ये जो सेशन था फ्रेंड्स आप लोगों का, ये सेशन था तेईसवें नंबर का, ट्वेंटी थर्ड नंबर का सेशन। लेकिन अब मैं आप लोगों को एक राज की बात बताता हूं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट वाली राज की बात। आपको पता है ये सूरत का अधिवेशन जो है ना, इसको तेईसवें नंबर का सेशन माना जाता है। उसके ये हुआ था 1907 में। 1908 का जो सेशन हुआ, ध्यान से समझना मेरी बात को, ये सेशन हुआ था मद्रास में। मद्रास में जो ऑफिशियल जो हिस्ट्री लिखी गई है इंडियन नेशनल कांग्रेस की, उसका मद्रास सेशन का भी नंबर कौन सा दिया गया, ट्वेंटी थर्ड ही दिया गया है, ट्वेंटी थर्ड सेशन ही दिया गया है। क्यों? क्योंकि यहां पर में तो झगड़ा हो गया था, बीच में रुक गया सेशन, सूरत अधिवेशन तेईसवें नंबर का, तो उसको कंटिन्यू किया गया था मद्रास में, तो इसका नंबर भी ट्वेंटी थर्ड ही है। और इसके अध्यक्ष भी, ठीक है, रास बिहारी घोष ही थे, रास बिहारी, ठीक है, घोष वही थे जो उन, जो है यहां चुने गए थे सूरत में। तो 1908 का जो मद्रास सेशन था उसके अध्यक्ष कौन थे? रास बिहारी घोष, और उसका नंबर भी तेईसवें नंबर का ही कंटिन्यू किया गया, इतिहास जो हिस्ट्री लिखी गई थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की। कितने लोग ये जानना चाहते हैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इतिहास किसने लिखा है? कितने लोग जानना चाहते हैं? ये क्वेश्चन बना था एक एग्जाम के अंदर में आपका कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के आधिकारिक इतिहासकार किसको माना जाता है। अगर आप लोग बताओगे, बोलोगे तो मैं उसके ऊपर में भी क्वेश्चन बना देता हूं आप लोगों का, ठीक है। चलिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? 1905 में। 1905 का अधिवेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्यों? क्योंकि 1905 में ही बंगाल का विभाजन हुआ था, इसी वजह से ये वाला सेशन इंपॉर्टेंट है, बंगाल का विभाजन हुआ था, ठीक है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बनारस अधिवेशन जो है बंगाल के विभाजन के समय में हुआ था आप लोगों का, उस समय में थे गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है। तो answer is option number A, Gopal Krishna Gokhale, A is the correct answer. तो 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले ने बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, जिसके अंदर में एक प्रस्ताव पारित किया गया कि बंगाल के विभाजन का हम लोग क्या करते हैं, विरोध विरोध करते हैं, उसके प्रति आक्रोश यहां पर में दिखाया गया, ठीक है, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स आपको बताना है कि भारत ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा किस वर्ष प्राप्त हुआ। ये क्वेश्चन जिसने कर दिया ना भाई उसको मैं मान जाऊंगा, ठीक है। मेरे को बता दो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। मैं देखना भी चाहूंगा कितने लोग आंसर करते हैं, कमेंट में अपना अपना आंसर भी देते रहिए यहाँ पर मैं, ठीक है, अपना अपना आंसर भी यहाँ पर मैं देते रहिए आप सभी के सभी लोग। पैंतीस सौ से ज्यादा लोग यहाँ पर मैं हमारे साथ में जुड़े हुए हैं फ्रेंड्स, थर्टी फाइव हंड्रेड से ज्यादा लोग जुड़े हुए हैं, सभी के आंसर्स आने चाहिए, ठीक है।
मैं यहाँ पर मैं इस क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ। मैं आपको बता दूं कि bpsc ने खुद इसके अंदर में पलटी मारी थी, इस क्वेश्चन का आंसर उन्होंने चेंज किया था, ठीक है। तो आपको बताना चाहूंगा कि बिहार प्रांत कब बना ये बोला है, ना कि बिहार एंड उड़ीसा प्रांत। हुआ यूं था कि पहले यहां पर में जो प्रांत बना था 1912 के अंदर में, उसका नाम था बिहार एंड उड़ीसा, बिहार एंड उड़ीसा ऐसा प्रांत, ऐसा नाम था उसका, ठीक है। बिहार एंड उड़ीसा प्रोविंसेस उसको कहा जाता था 1912 में। आपसे क्या बोला गया, केवल बिहार बोला गया, बिहार एंड उड़ीसा नहीं बोला गया है। तो बिहार राज्य अस्तित्व में आया था यहां से उड़ीसा से अलग होकर 1936 में। आंसर की के अंदर में सी दिया हुआ है, काफी सारी बुक से उन्होंने भी अपडेट नहीं किया। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि आंसर इसका 1936 है, ठीक है, क्योंकि बिहार एंड उड़ीसा प्रांत था 1912 में जो प्रांत बना था बंगाल से अलग होकर। 1936 के अंदर में जो है वो बिहार की स्थापना हुई थी, बिहार और उड़ीसा अलग अलग दो राज्यों की स्थापना हुई थी। अगर यहाँ 1936 ऑप्शन में ना होता तो हम जो है उसको एक बेनिफिट ऑफ डाउट दे सकते थे, लेकिन जब यहाँ पर मैं सिंपल सा 1936 दिया है तो आंसर क्या होगा आप लोगों का, 1936 ही होगा। ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है, याद रहेगा आप सभी लोगों को। बिहार एंड उड़ीसा प्रांत कब बना था, 1936 के अंदर में, 1912 के अंदर में, उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ छत्तीस के अंदर में, 1936 के अंदर में आप लोगों का बिहार प्रांत बना, 1936 के अंदर में ही आप लोगों का उड़ीसा प्रांत भी बना, दोनों को अलग अलग कर दिया गया, ठीक है। याद रहेगा अब ये सारी चीज आप लोगों को, ऐसे करना होता है इस पर इतने क्वेश्चन को, ठीक है। सर मेरा राइट था, रीना शुक्लापुर है, चलो बहुत बढ़िया रीना जी, ऐसे ही करते रहिए आप आगे में। आधुनिक बिहार का निर्माता किसे माना जाता है, पैंसठवीं bpsc का क्वेश्चन आप लोगों का। आधुनिक बिहार का निर्माता किसको माना जाता है, डायरेक्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। आधुनिक बिहार का निर्माता पैंसठवीं bpsc का उन्होंने माना है, भाई हम भी मान लेंगे, सच्चिदानंद सिन्हा को माना जाता है, ठीक है। सच्चिदानंद सिन्हा आधुनिक बिहार के निर्माता के रूप में इनको माना जाता है। डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, डायरेक्ट आप लोगों ने लगाना है, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन डायरेक्ट आप लोग लगाओगे यहाँ पर मैं, आधुनिक बिहार का निर्माता सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है। एक भारतीय राज्य के रूप में बिहार कब बना, देखिए फिर से क्वेश्चन बन गया आप लोगों का। तो भारतीय राज्य के रूप में बिहार राज्य कब बना था आप लोगों का, जल्दी बताइए यहां पर मैं। देखिए यहां पर मैं क्वेश्चन में क्या बोला, देखिए ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा किस वर्ष प्राप्त हुआ। यहां पर मैं क्वेश्चन क्या बोला, भारतीय राज्य के रूप में बिहार कब बना, ये क्वेश्चन बना आप लोगों का। तो भाई सिंपल सी बात है, 1936 में बना, अभी तो बताया आप लोगों को, ठीक है। ऑप्शन में भी देखिए यहां पर मैं दोनों जगह पे 1912 और 1936 दिया था, यहां पर मैं आप लोग देख सकते हो कि 2000 दिया हुआ है, ठीक है। तो बिहार कब बना आपका? अब आप लोगों में से कुछ लोग कहोगे सर झारखंड भी तो अलग हुआ। अरे भाई झारखंड जब अलग हुआ तब भी उसका नाम बिहार ही था, ठीक है, जब झारखंड के अलग होने के पहले। लेकिन 1912 में जो नाम था उस प्रांत का वो बिहार एंड उड़ीसा प्रांत था, ठीक है। तो बिहार नाम से जो राज्य बना था वो 1936 में बना था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। ये क्वेश्चन बार बार आ चुका है इसलिए बता रहा हूं आप लोगों को, मल्टीपल एग्जाम्पल दे दिया मैंने आपको एग्जाम में पूछे गए के, अब याद रहेंगे ना सभी लोगों को।
चलिए now friends, Patna में 1913 में अनुशीलन समिति की एक शाखा की स्थापना किसने की थी? bpsc जीएस 2017-18 में पूछा गया क्वेश्चन। मैंने ये क्वेश्चन पेड क्लास में कराया था कि नहीं कराया था? जितने भी बच्चे पेड क्लास में बता दो, कराया था कि नहीं कराया था? ये सेम क्वेश्चन कराया था मैंने आप लोगों को, और ये सेम क्वेश्चन टीआरई के अंदर में एज it is पूछा कि नहीं पूछा आप लोगों से, बताइए जितने भी बच्चों ने दिया है। बार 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 बताया था आप लोगों को ये क्वेश्चन करके जाना करके, ठीक है। और सेम क्वेश्चन अनुशीलन समिति की स्थापना पटना के अंदर में जो है 1913 में किसने की थी, ये क्वेश्चन पूछ लिया गया आप लोगों का, तो ये भी याद रखेंगे आप सभी लोग फ्रेंड्स, ठीक है। सचिंद्रनाथ सान्याल ने किया था। ऐसे ही एज it is question पूछ लिया गया आप लोगों का, ठीक है। काफी सारे लोग यहाँ पर भी जो है फ्रेंड्स कंफर्म भी कर रहे हैं कि जी सर आपने पढ़ाया था और क्वेश्चन भी आया, बिल्कुल ठीक है। देखो अनुशीलन समिति के बारे में बताता हूँ। अनुशीलन समिति की स्थापना 1902 में की गई थी, ठीक है। प्रथम प्रमथनाथ मित्रा और सचित चंद्र बसु के द्वारा, ठीक है, प्रमथनाथ मित्र और सतीश चंद्र बसु के द्वारा। इसको हेड कौन कर रहे थे? बरिंद्र कुमार घोष। मतलब प्रमथनाथ मित्रा, सतीश चंद्र बसु, बरिंद्र कुमार घोष, ये ऐसे लोग थे जिन्होंने अनुशीलन समिति की स्थापना की। ये बरिंद्र कुमार घोष अरबिंदो घोष के भाई थे, छोटे भाई थे, अरबिंदो घोष के छोटे भाई। ये बरिंद्र कुमार घोष ही है जिन्होंने जुगांतर पत्रिका निकाली थी। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, सारा पॉइंट छोड़ो, ठीक है। जुगांतर पत्रिका का किसने निकाला था, फाउंडर कौन थे? जुगांतर पत्रिका अनुशीलन समिति के विचारों को फैलाती थी। जुगांतर पत्रिका एक न्यूज़पेपर था, जुगांतर पत्रिका, बरिंदर कुमार घोष, हर कोई बच्चा लिखेगा, ठीक है। जल्दी जल्दी से बताइए यहां पर मैं आप सभी लोग, ठीक है, जल्दी जल्दी से बताइए यहां पर मैं हर कोई बच्चा जो है यहां पर मैं आंसर करता जाएगा कि अनुश जो जुगांतर पत्रिका है आप लोगों की, जुगांतर पत्रिका, ठीक है, उसकी यहां पर मैं आ, किसने निकाला था? बरिंद्र कुमार घोष ने। अनुशीलन समिति 1902 में बंगाल में इसकी स्थापना हुई थी। इसकी स्थापना पटना में किसने की? तो सचिंद्रनाथ सान्याल ने की थी, ये याद रखना, 1913 में पटना में। ये पढ़ाया था आप लोगों को, अनुशीलन समिति की शाखा खोली थी उन्होंने पटना में, ठीक है। तो ये आप लोगों को याद रखना था। बीएन कॉलेज के बंकिम चंद्र मित्र जो थे उनको इसको चलाने का नेतृत्व दिया गया। तो सचिंद्रनाथ सान्याल ने 1913 में पटना में अनुशीलन समिति की स्थापना की और बीएन कॉलेज के एक छात्र थे बंकिम चंद्र मित्र, उनको बोला गया कि भाई तुम इसकी जिम्मेदारी संभालो, बंकिम चंद्र मित्र को। देखिए आप लोगों का ये क्वेश्चन आया कि नहीं आया, यहां पर मैं आप लोग खुद देख सकते हो, ठीक है। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को देखिए आप, जीएस के अंदर में इलेवन ट्वेल्थ का जो आप लोगों का 2023 का पेपर था उसमें आया कि नहीं आया। 1913 में पटना में अनुशीलन समिति की शाखा की स्थापना किसने की थी? रामना Ramanand Sinha, Satish Jha, Sachindranath Sanyal, more than one of the above, ठीक है, none of the above. Sachindranath Sanyal 1913 के अंदर में, ठीक है। सिंपल सा एकदम क्वेश्चन आप लोगों का बन गया यहाँ पर में, है ना। तो इस तरीके से आप कर सकते थे। बंकिम चंद्र मित्र करके एक व्यक्ति थे बीएन कॉलेज के, उनको वो जिम्मेदारी दी थी उन्होंने चलाने की, तो सचिंद्रनाथ सान्याल। क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा है आप लोगों का। आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर में फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में, ठीक है।
जुगांतर पत्रिका समाचार पत्र की स्थापना किसने की थी? चलिए अब बताइए आप सभी लोग, ठीक है। अभी आप लोगों को बोला था एक्टिविटी करते रहो, तो जुगांतर पत्र जो है आप लोगों का बताना है कि इसकी स्थापना किसने की थी। हर कोई बच्चा जल्दी जल्दी से आंसर कर देगा। 4500 प्लस लाइक्स हो चुके हैं फ्रेंड्स आप लोगों के, 4500 प्लस लाइक्स, मतलब 5000 लाइक्स के हम लोग बहुत ज्यादा करीब है यहाँ पर में, ठीक है। तो जुगांतर पत्रिका न्यूज़पेपर जो है इसकी स्थापना किसने की थी? तो इसकी स्थापना जो है फ्रेंड्स बरिंद्र कुमार घोष ने की थी। जुगांतर पत्रिका कौन सी वाली, कौन सी संस्था थी जिसका जिसका प्रचार प्रसार करता था? एक एजुकेटेड गेस लगाओ आप लोग। मैं चाहता हूं कि बच्चे जो है ना यहाँ पर मैं आप समझो कि जुगांतर पत्रिका की स्थापना की थी बरिंद्र कुमार घोष ने। बरिंद्र कुमार घोष किसके मुखिया थे, किसके, किसकी जो है कमान संभाले हुए थे वो, ठीक है, जो एक रिवॉल्यूशनरी ग्रुप था अनुशीलन समिति, है ना। तो जुगांतर पत्रिका अनुशीलन समिति के विचारों को आगे बढ़ाता था, अनुशीलन समिति, अनुशीलन समिति के विचारों को आगे बढ़ाता था। देखिए आपका एक क्वेश्चन बन गया यहाँ पर में, ठीक है, कि किसके विचारों को आगे बढ़ाता था। डायरेक्ट क्वेश्चन बन गया आप लोगों का, सिंपल सी बात है यहाँ पर में, है ना। तो ऐसे ही आप लोग अगर और भी क्वेश्चंस करना चाहते हो तो फ्रेंड जुड़े रहिए, मैं आपको पूरे क्वेश्चंस करवा दूंगा सारे के सारे, ठीक है। बरिंद्र कुमार घोष 5 जनवरी उन्नीस अठारह सौ अस्सी से लेकर 18 अप्रैल, ठीक है, 1959 तक ये रहे। अनुशीलन समिति की स्थापना 1902 के अंदर में हुई थी। बरिंद्र कुमार घोष ने जुगांतर पत्रिका निकाली थी। बिहार छात्र परिषद, very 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 important question, ठीक है। बिहार छात्र परिषद को संगठित किया था किसने, ठीक है। देखिए आपका बिहार सीडीपीओ के अंदर में 1998 में आ चुका है और मैं आपको बता रहा हूं फ्रेंड्स आगे में आप लोगों को ये क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। छात्र परिषद मैं आपको बताना चाहूंगा 1906 के अंदर में बिहार छात्र परिषद की स्थापना डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के प्रयासों से हुई थी। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, कौन सा साल था वो? 1906। तो बिहार छात्र परिषद की स्थापना 1906 में राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा की गई। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सभी लोग लिखो, बिहार छात्र परिषद, इसकी स्थापना, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद जी ने 1906 में की थी। राजेंद्र प्रसाद बाद में जो है हमारे भारत के संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष बने और हमारे भारत के पहले राष्ट्रपति भी बने, ठीक है। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, तो 1906 में बिहार छात्र परिषद की इन्होंने स्थापना की थी। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स एक क्वेश्चन बना था 1921 के अंदर में एक महिला श्रीमती सरला देवी, इन्होंने क्या किया था, इसकी अध्यक्षता की थी बिहारी छात्र सम्मेलन की, ठीक है। तो आप लोग ये भी याद रख सकते हो फ्रेंड्स कि बिहारी छात्र सम्मेलन जो हुआ था बिहार छात्र परिषद के तहत, इसकी अध्यक्षता श्रीमती सरला देवी ने कब की थी, हजारीबाग के अंदर में। तो हजारीबाग के अंदर में 1921 में श्रीमती सरला देवी ने की थी। Now friends Bihari छात्र सम्मेलन का आयोजन जो है ना यहाँ पर बिहार युवक संघ के प्रोफेसर ज्ञान सहाय के नेतृत्व में हुआ था 1928 में मोतिहारी के अंदर में बिहारी छात्र सम्मेलन का।
तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट, ये दो इंपॉर्टेंट वाले पॉइंट्स है जो एग्जाम के अंदर में पूछते हैं, ठीक है। बिहारी युवक संघ के जो थे संस्थापक प्रोफेसर ज्ञान सहाय। तो अब ये क्वेश्चन आ गया कि बिहारी छात्र, बिहारी युवक संघ, इसकी स्थापना जो है वो किसने की थी, बिहारी युवक संघ की, ठीक है। तो बिहारी युवक संघ आप लोगों को याद रखना है फ्रेंड्स, बिहारी युवक संघ की स्थापना 1928 के अंदर में हुई थी, ठीक है, जब बिहारी छात्र सम्मेलन का आयोजन हुआ था आप लोगों का 1928 में आ, मोतिहारी के अंदर में, ठीक है। तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा जो है एक फ्लो चार्ट बताना चाहूंगा, सभी लोग रेडी है? बस एक चीज देख लो यहाँ पर मैं आप लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट वाली बात है आप लोगों को जो मैं दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर मैं, ठीक है। भाई कहाँ चला गया क्वेश्चन, जस्ट अ सेकंड, ये देखिए आप लोग, मोतिहारी में जब बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस हो रही थी 1928 में, तो बिहार युवक संघ की स्थापना की गई। तो बिहार युवक संघ की स्थापना कब हुई, लिखो जल्दी से, हर बच्चा लिखेगा, बिहार युवक संघ की स्थापना कब हुई थी, हर एक बच्चा यहां पर मैं लिखेगा, जल्दी जल्दी से कमेंट के अंदर में लिखते जाइए आप लोग, ठीक है। जितने भी लोग पूछे कि सर कोर्स में कैसे ज्वाइन हुए, तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर मैं आप लोगों को नीचे में एक नंबर चल रहा होगा friend, seven six one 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 zero one one zero one nine six nine seven triple eight triple four, उस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके आप जानकारी ले सकते हो। अभी जो फोर्टी परसेंट ऑफ आपका चल रहा है कल, आज और कल जो है, उसका लाभ लेकर आप जो है कम से कम इसके अंदर में आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। सारी चीज़ें आपको recorded, live plus recorded classes, PDF notes और सारी की सारी जो चीज़ें आपको यूट्यूब की जितनी भी पीडीएफ है वो वहाँ मिल जाती है, उसकी टेस्ट मिल जाती है आपको डायरेक्टली, ताकि आप एक ही जगह पर सारी चीज़ें आपको मिल जाए। साथ ही साथ बिहार टी आर ई वन और टी आर ई टू के जितने भी पेपर्स है वो भी वहाँ प्रोवाइड हो रहे हैं। तो बिहार युवक संघ की स्थापना 1928 में हुई थी, किसने की थी? प्रोफेसर ज्ञान सहाय। लिखो जल्दी से यहाँ पर मैं प्रोफेसर ज्ञान सहाय, हर एक बच्चा लिखेगा यहाँ पर मैं प्रोफेसर ज्ञान सहाय, लिखिए जल्दी जल्दी से क्वेश्चन लिखिए, ऑप्शन लिखिए यहाँ पर मैं लिखिए, ठीक है, प्रोफेसर ज्ञान सहाय, ओके। और पहला वाला जो है फर्स्ट यूथ डे, ठीक है, पहला जो है युवक दिवस मनाया गया था, बिहार युवक दिवस 14 अप्रैल 1929 को मनाया गया था। अपने आप में एक क्वेश्चन, तो तीन क्वेश्चन बन गए, ठीक है। बिहार युवक संघ की स्थापना 1928 में, प्रोफेसर ज्ञान सहाय जो है सहाय, कई जगह पे ज्ञान सिन्हा भी लिखा जाता है और कई जगह पे ज्ञान सहाय भी लिखा जाता है इनका नाम में, ठीक है। तो ये याद रखेंगे आप सभी लोग फ्रेंड्स, इन्होंने इसकी स्थापना की थी। 14 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को पहला युवा दिवस मनाया गया बिहार में, फर्स्ट टाइम युवा डे मनाया गया। याद रहेगा आप सभी लोगों को ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है तीनों। इसको मैं आप लोगों को इन्फोग्राफिक्स आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आप लोग इसको ज्यादा से ज्यादा जो है सारे पॉइंट को याद रख सके। बिहार छात्र परिषद की स्थापना किसने की थी, जो क्वेश्चन हमारा मूल था वो हम लोगों ने यहां देख लिया, बिहार छात्र परिषद, ठीक है। युवक संघ बोले तो ज्ञान सहाय, छात्र परिषद बोले तो राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। क्वेश्चंस की ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे ताकि आप लोगों को याद हो जाए सारी चीजें। Now friends, 1909 में पारित मॉर्ले मिंटो सुधार का उद्देश्य क्या था? महिलाओं को पॉलिटिक्स में लाना नहीं, ऐसा सच कुछ नहीं था महिलाओं को लाना। Increasing participation of Indian in assembly, assembly में भागीदार, भारतीयों की भागीदारी में वृद्धि करना, ठीक है।
कोऑपरेशन बनाना वर्ल्ड वॉर के अंदर में, वर्ल्ड वॉर कहाँ से 1909 में कहाँ से वर्ल्ड वॉर आ गया भाई अभी, ठीक है, अभी तो वर्ल्ड वॉर शुरू भी नहीं हुआ था। सेपरेट इलेक्टोरल सिस्टम लागू करना, ये बिल्कुल सही है आपका। एक्चुअली फ्रेंड्स हिंदू और मुस्लिम के अंदर में खाई को बढ़ाने के लिए, दूरियां बढ़ाने के लिए मुस्लिम्स को सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया गया। मुस्लिम लीग ने इसकी मांग की थी कि मुस्लिम्स को कुछ रिजर्वेशन दिया जाए, एक प्रकार का रिजर्वेशन होता है बट थोड़ा रिजर्वेशन से एडवांस वर्जन है। जिस जगह पे सेपरेट इलेक्टोरेट दिया जाता है वहां पर मैं उसी प्रकार उसी जो है संप्रदाय का व्यक्ति खड़ा हो सकता है और उसी संप्रदाय के लोग वोट दे सकते हैं, बाकी लोग वोट नहीं दे सकते। रिजर्वेशन का एक एडवांस वर्जन है सेपरेट इलेक्टोरेट। तो मुस्लिम्स को दिया गया था 1909 के अंदर में, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के अंतर्गत 1909 में। तो D is the correct answer, ठीक है। Now friend, जब भारतीय परिषद अधिनियम 1909 अधिनियम पारित किया तो भारत का वायसराय कौन था? इसी को जो है friends father of Indian communalism कहा जाता है। इसी यही था सफेद मुहा जिसने क्या किया, भारत के अंदर में खाई बढ़ाई हम लोगों के बीच में, ठीक है। जल्दी जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा, ठीक है, जल्दी जल्दी से बताइए इस पर्टिकुलर आंसर क्या होगा। कोर्स कैसे ले, क्रिएशन टू इंस्पायर जी। देखिए नीचे में जो नंबर चल रहा है ना उसके ऊपर मैं कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो आप, ठीक है, आ, या फिर आप Teaching pariksha एप्लीकेशन पर डायरेक्ट जाकर भी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। तो देखिए भारत का वायसराय कौन था, तो लॉर्ड जो, ठीक है, कौन थे, लॉर्ड मॉर्ले थे या लॉर्ड मिंटो थे? मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स कहा जाता है, लेकिन मॉर्ले जो है वो भारत के secretary of state for India थे, वायसराय था लॉर्ड मिंटो। इसी को जो है फ्रेंड्स क्या कहा जाता है, फादर ऑफ कम्युनल इलेक्टोरेट, ठीक है, सांप्रदायिक जो निर्वाचक मंडल है उसका जन्मदाता, father of Indian communalism, father of communal electorate, communal, communal, ठीक है, कम्युनल इलेक्टोरेट, इलेक्टोरेट, ठीक है, कम्युनल इलेक्टोरेट मतलब कम्युनिटी इसके आधार पर, सांप्रदायिकता के आधार पर, धार्मिकता के आधार पर, जाति के आधार पर अलग अलग लोगों को अलग अलग ट्रीट करना। तो फादर ऑफ कम्युनल इलेक्टोरेट किसको बोलते हैं, लॉर्ड मिंटो को, ठीक है। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। Now friends एक देखिए यहाँ पर मैं कथन वाला क्वेश्चन है आपका। देखिए एक क्वेश्चन है, दो ऑप्शन दिए गए यहाँ पर मैं, बताइए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। अड़तालीस सौ से ज्यादा लाइक्स हो चुके हैं फ्रेंड्स, जल्दी जल्दी से सेशन को ऐसे ही लाइक एंड शेयर करते रहेंगे आप सभी लोग। ओके, तो देखिए अगर हम लोग बात करें कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 जो है इसको मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के नाम से जाना जाता है। इस एक्ट ने कम्युनलिज्म को लीगलाइज कर दिया। कम्युनलिज्म मतलब कि सांप्रदायिकता को वैध कर दिया कि सांप्रदायिकता के आधार पर, धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर जो है अलग अलग इलेक्शंस होंगे। तो ये दोनों पॉइंट तो सही है कि भाई मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स कहते हैं 1909 वाले को, ये बात सही है आप लोगों को, मानते हो आप लोग, ठीक है। इस जो है दूसरा वाला पॉइंट दिया है कि एक्ट जो है इसने कम्युनलिज्म को वो कर दिया, अब कम्युनलिज्म को इसने लीगलाइज कर दिया, क्या इसके वजह से इसको मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स बोलते हैं क्या? मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स इसीलिए कहा जाता है इसको क्योंकि उस समय में भारत के secretary of state for India जो थे वो लॉर्ड मॉर्ले थे और भारत के वायसराय थे लॉर्ड मिंटो। भारत के मामलों के सचिव जो ब्रिटेन में लंदन में रहते थे, ठीक है, वो थे लॉर्ड मॉर्ले और भारत के अंदर में वायसराय थे लॉर्ड मिंटो। तो उनके नाम पर यहाँ पर में मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स कहा जाता है 1909 वाले को, ठीक है। रामलाल श्यामलाल होते तो रामलाल श्यामलाल रिफॉर्म्स बोलते इसको, यहाँ पर में अदरक और लहसुन करते तो अदरक लहसुन रिफॉर्म्स बोलते। अरे भाई वो दो थे व्यक्ति, इनके नाम पे पड़ा है, कम्युनलिज्म को लीगलाइज किया इस वजह से नाम नहीं पड़ा, ठीक है। दोनों सही है अपने आप में, लेकिन आर जो है वो ए का रीजन नहीं है, ठीक है, दोनों के दोनों सही है। Both A and R are true but R is not the correct explanation of A. भाई उसका लेना देना ही नहीं है, दोनों अपने आप में स्वतंत्र रूप से जो है वो सही है, स्वतंत्र रूप से सही है ना, उसके अंदर में क्या इसका रीजन ये उसका रीजन वो, ठीक है, नहीं है वो दोनों। पहला वाला अपने आप में अलग सही है कि 1909 को मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स बोलते हैं क्योंकि मॉर्ले और मिंटो ने मिलकर बनाए थे, इस एक्ट ने कम्युनलिज्म को लीगलाइज कर दिया, वो भी एक अलग बात है, ठीक है। तो B is the correct answer. Okay, अच्छा इसी एक्ट के तहत एक बहुत इंपॉर्टेंट वाली बात बता रहा हूं आप लोगों को, ध्यान से सुनना आप सभी लोग फ्रेंड्स। सत्येंद्र प्रसाद, ठीक है, सिन्हा, ठीक है, जिनको सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा बोला जाता है, जो इंडियन काउंसिल एक्ट था आप लोगों का 1909 का, जिसको मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स भी कहते हैं, उसी के अंदर में पहली बार वायसराय की काउंसिल में, ठीक है, पहली बार भारतीयों को शामिल किया गया और पहले भारतीय व्यक्ति जो वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में मंत्री बने थे। एग्जीक्यूटिव काउंसिल मतलब वही जैसे मोदी जी है प्रधानमंत्री तो उनका मंत्रिमंडल, तो वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल मतलब वायसराय का मंत्रिमंडल। तो सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा पहले ऐसे मंत्री बन गए या ऐसे व्यक्ति बन गए जिनको वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में शामिल किया गया। इनको लॉ मेंबर या फिर कानून मंत्री बनाया गया था। तो वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में शामिल होने वाले पहले व्यक्ति सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को आप लोग याद रखिए, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछते हैं ये क्वेश्चन, ठीक है। आप लोगों को बता दूं कि ये सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जो है ये बिहार एंड उड़ीसा प्रांत के 1921 में जाकर गवर्नर भी बने थे, सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। तो आपसे पूछा जा सकता है बिहार एंड उड़ीसा प्रांत, कलर चेंज कर देते ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ सके। बिहार एंड उड़ीसा जो प्रांत था आपका, ठीक है, उसके गवर्नर बने थे ये गवर्नर 1921 के अंदर में, ठीक है। तो देखिए भाई मतलब पढ़े लिखे इंसान थे सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, ठीक है। इसके अलावा 1915 के अंदर में बॉम्बे अधिवेशन के ये अध्यक्ष भी बने थे। आपको और क्या बताऊं इनके बारे में यार, मतलब ठीक है, मल्टी टैलेंटेड व्यक्ति थे यार तुम तो, ठीक है, मल्टी टैलेंटेड, ठीक है। चलो, तो इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था आप लोगों का 1915 का, कहा हुआ था बॉम्बे में, ठीक है, उसके अध्यक्ष भी बने थे ये बॉम्बे के, ठीक है, प्रेसिडेंट बने थे उसके, क्या क्या बनेंगे यार तुम, ठीक है। अच्छा एक और चीज बताओ क्या बच्चों को कि तुम बंगाल के अंदर में जो है वो एडवोकेट जनरल का भी काम किए तुमने, बताओगे बच्चों को कि यहाँ का गवर्नर बनने के पहले एडवोकेट जनरल वहां के जो है महाधिवक्ता थे, बंगाल सरकार के वकील थे करके तुम। इंडियन नेशनल कांग्रेस के 1915 के बॉम्बे अधिवेशन के अध्यक्ष बने थे, ये भी याद रख लेना है आप सभी लोगों ने फ्रेंड्स, ठीक है। मतलब भाई तुम्हारा भाई मल्टी टैलेंटेड था, ठीक है जी हाँ बिल्कुल बहुआयामी थे ये। तो सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा 1909 के अधिवेशन जो अधिनियम था उसके तहत पहली बार वायसराय की एग्जीक्यूटिव के अंदर में पहले भारतीय व्यक्ति, बिहार एंड उड़ीसा प्रांत के उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्कीस के अंदर में गवर्नर भी बने, ठीक है। उसके बाद में 1915 के अंदर में बॉम्बे अधिवेशन जो हुआ था 1915 के अंदर में उसके प्रेसिडेंट भी बने थे ये, ठीक है। चलिए now friends आप लोगों को when was Bengal again unified due to protest, Bengal का विभाजन हुआ था आप लोगों का फ्रेंड्स 1905 में, टू बी स्पेसिफिक 16 अक्टूबर को, ठीक है। लेकिन फ्रेंड्स बाद में इस यूनिफी इस बंगाल के बंटवारे को रद्द कर दिया गया और 1911 में वापस से बंगाल को एक कर दिया गया 1911 के अंदर में। ये प्रक्रिया पूरी हुई थी 1912 के अंदर में, लेकिन 1911 के अंदर में बंगाल को एकीकृत कर दिया गया था। दिल्ली दरबार में इसकी घोषणा हुई थी, ठीक है। उस समय में भारत के वायसराय कौन थे? देखो जब तलाक हुआ था, ठीक है, तो मतलब बंगाल का बंटवारा हुआ था, लॉर्ड कर्जन भारत के वायसराय थे। लेकिन जब वापस से रीयूनिफाई किया गया बंगाल के पार्टीशन को, ठीक है, कैंसिल कर दिया गया, उस समय भारत के वायसराय कौन थे? लॉर्ड हार्डिंग थे। ये भी क्वेश्चन बनता है आप लोगों का, ठीक है, लॉर्ड हार्डिंग। इसी इसी यूनिफिकेशन के तहत या दिल्ली दरबार के तहत ही ये घोषणा हुई थी कि बंगाल प्रांत से, ठीक है, बिहार एंड उड़ीसा प्रांत को अलग कर दिया जाएगा। और इसी कड़ी में 1 अप्रैल 1912 को बंगाल प्रांत से अलग होकर बिहार एंड उड़ीसा प्रांत बनाया गया आपका, बिहार एंड उड़ीसा प्रांत 1 अप्रैल 1912 को। बंगाल का एकीकरण किस सन में संपन्न हुआ? मैंने अभी आपसे बताया कि शुरू हुआ, हुआ था ये, इसकी घोषणा हुई थी 1911 में, ये संपन्न हुआ 1912 के अंदर में जाकर, ठीक है। बंगाल का यूनिफिकेशन 1912 में जाकर संपन्न हो गया, ठीक है। चलिए जल्दी जल्दी से फ्रेंड्स ऐसे ही आप लोग जो है आ, सेशन को लाइक एंड शेयर जरूर करते रहिए फ्रेंड्स, और कमेंट में आंसर्स करते रहने आप सभी लोगों ने, ठीक है। दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? तो दिल्ली भारत की राजधानी भी उसी समय में बनी थी। तीन घोषणाएं हुई थी। पहला, बंगाल का विभाजन रद्द किया जाता है। दूसरी, कलकत्ता जो राजधानी है, दिल्ली से पहले भारत की राजधानी कलकत्ता थी अंग्रेजों के समय में 1911 तक। भारत की राजधानी को दिल्ली शिफ्ट कर दिया गया, दिल्ली राजधानी बना दी गई तो 1911 के अंदर में, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। जो जॉर्ज पंचम थे, ठीक है, जो भारत आए थे, ठीक, उन्होंने उसकी घोषणा की और साथ ही साथ बिहार एंड उड़ीसा प्रांत को अलग कर दिया गया था। ये तीन इंपॉर्टेंट वाली घोषणाएं थी, ठीक है।
तो ये थोड़ा सा याद रखेंगे आप सभी लोग फ्रेंड्स की 1911 के अंदर में, ठीक है, दिसंबर के महीने में दिल्ली दरबार भराया गया था, जिसमें जॉर्ज पंचम जो है, जॉर्ज फाइव जो थे वो भारत के अंदर में आए थे। भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली कब बदली गई? ओके, तो 1911 के अंदर में जो है फ्रेंड्स ये घोषणा हुई थी, अभी भी बता रहा हूं मैं फिर से आपको, ठीक है, और ये संपन्न कब हुआ? 1912 के अंदर में। वही वाली चीज है, दोनों ऑप्शन एक साथ नहीं देंगे, 1911-12 एक साथ नहीं देंगे, आप पेपर देख लीजिए कहीं पे भी नहीं दिया हुआ है, ठीक है। तो 1911 में घोषणा हुई थी, 1912 के अंदर में बदली गई, तो आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। 1911 में घोषणा हुई, 1912 में बदली गई। बंगाल का विभाजन का रद्द किया गया, घोषणा हुई 1911 में, संपन्न हुआ 1912 के अंदर में, ठीक है। बिहार बंगाल को अलग करने की घोषणा 1911 में हुई, वो संपन्न कब हुआ? बिहार बिहार एंड उड़ीसा प्रांत अलग हुआ आप लोगों का 1912, 1 अप्रैल 1912 को, ठीक है। ब्रिटिश सरकार की, ब्रिटिश भारत की राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरण किसके काल में कार्यान्वित हुआ था? ठीक है, thank you very much friends आप सभी का भी, और पूरा जितना भी है पूरा नेचर और हर चीज़ का, ठीक है, फाइव थाउजेंड प्लस, ठीक है, लाइक्स सेशन के बीच में बहुत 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 बड़ा वाला शुक्रिया आप सभी लोगों का। मुझे लग रहा है कि अब ये पूरी जो मेहनत थी ना ये सफल हो गई, ठीक है, आप लोगों के इतने ज़्यादा प्यार के कारण बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए फ्रेंड्स, जब दिल्ली का स्थानांतरण हुआ या बंगाल का विभाजन रद्द हुआ या फिर बिहार एंड उड़ीसा प्रांत को अलग किया गया बंगाल से, उस समय में भारत के वायसराय कौन थे? लॉर्ड हर्डिंग थे। ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, लॉर्ड हर्डिंग, ठीक है। चलो, तो लॉर्ड हर्डिंग भारत के वायसराय थे, ये याद रखेंगे आप सभी लोग फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। भारतीय किसानों के इतिहास में संगठित असहयोग का प्रथम उदाहरण कहाँ घटित हुआ? ठीक है, नाइन टेन के अंदर में छब्बीस आठ दो हज़ार तेईस के अंदर में पूछा गया क्वेश्चन आप लोगों का, ठीक है। भारतीय किसानों के इतिहास में संगठित असहयोग का पहला उदाहरण कहां पर में मिलता है आप लोगों को? पहला उदाहरण कहां पर में मिलता है? संगठित रूप से जो है भारतीय किसानों ने आंदोलन किया, संगठित होकर, तो ये आप लोगों को जो है फ्रेंड्स बिहार एंड बंगाल के इलाकों में मिलता है। इसका एक एग्जांपल आप लोग यहाँ पर में देख सकते हो, चंपारण का आंदोलन आप लोगों का, नील विद्रोह, ये सारे के सारे आंदोलन कहाँ देखने के लिए मिले? क्या मद्रास में देखने के मिले, पंजाब में देखने मिले? नहीं जी, ये तो आप लोगों को बिहार एंड बंगाल के अंदर में देखने के लिए मिले थे, ठीक है। तो ये डायरेक्टली आप लोगों का पॉइंट बनता है कि शुरुआती जो आप लोगों के थे फ्रेंड्स कहाँ पर में देखने के लिए मिलते हैं आप लोगों को, शुरुआती जो आंदोलन थे इतिहास के अंदर में संगठित होकर, ठीक है, किसानों का आंदोलन संगठित होकर किसानों ने आंदोलन बंगाल के अंदर में, बिहार के अंदर में, इन इलाकों के अंदर में किया था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, गांधी जी को विशेष रूप से चंपारण आने, वहां के कृषकों की दयनीय स्थिति को देखने के लिए किसने अनुरोध किया था? ठीक है, तो गांधी जी को किसने बुलाया था? तो गांधी जी को यहां पर मैं जो है फ्रेंड्स आप लोगों को याद रखना है किसने बुलाया था, तो आंसर आप लोगों का हो जाएगा राजकुमार, ठीक है, वेरी गुड, ठीक है, राजकुमार शुक्ला। ओके, राजकुमार शुक्ला जी ने जो है इनको बुलाया था, ये भी याद रखना है आप लोगों ने। नाउ आप लोग देख सकते हो फ्रेंड्स के Teaching pariksha का जो Teaching pariksha का जो यूट्यूब चैनल है, ठीक है, Teaching pariksha का, उसके ऊपर में कम्युनिटी बॉक्स के अंदर में आप लोगों के लिए काफ़ी सारी चीज़ें डाली जाती है, तो आप उनको लाइक करते रहिए कीजिए, उनके अंदर में कमेंट करिए कीजिए, ताकि आप लोगों को और ज़्यादा जो है उसके रिकमेंडेशन और उन सारी चीज़ें आप लोगों को मिलते रहे, ठीक है। 1907 में जो शुक्ला थे, ठीक है, शेख गुलाम, उन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट की थी इंडिगो प्लांटेशन के लोगों के लिए, ठीक है। और इसके अलावा जो है फ्रेंड्स 1916 के अंदर में गणेश शंकर विद्यार्थी जो थे, उन्होंने बोला कि आपको क्या करना चाहिए, यहाँ पर में लखनऊ जाना चाहिए, गांधी जी से मुलाकात करो, गांधी जी को बुलाकर लेकर आओ, ठीक है। तो राजकुमार शुक्ला वही गए गणेश शंकर विद्यार्थी के सजेशन पर, वो गए 1916 में लखनऊ और गांधी जी से मिले। गांधी जी दो मिनट इधर आते क्या, थोड़ा सा बात करनी है आपसे। गांधी जी बोले क्या हुआ बेटा? बोले यार देखो उधर में ना ऐसी भसड़ मची पड़ी, हम लोगों से इंडिगो उगा रहे, जबरदस्ती तीन कटिया सिस्टम लागू है, चलो ना थोड़ा सा करो ना तुम उधर में आकर, ठीक है, तुम्हारा तुम तो फेमस है। गांधी जी का क्या, गांधी जी को भाई आंदोलन करना है। वो बोले गांधी जी ठीक है बेटा आ जाऊंगा करके, कोई दिक्कत है तुम्हारे लिए, ठीक है। तो गांधी जी ने जो है फ्रेंड शुक्ला के आंदोलन आग उनके इसमें, ठीक है, वो जो है 9 अप्रैल को जो है गांधी कलकत्ता के कलकत्ता से निकले वो 9 अप्रैल 1917 को, और फाइनली जो है फ्रेंड्स वो पटना पहुंचे। गांधी जी ने मोतिहारी के अंदर में, मोतिहारी जो है 15 अप्रैल 1917 को मोतिहारी पहुंचे वो, और वहां से फिर चंपारण आंदोलन जो है उन्होंने स्टार्ट किया था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। चंपारण नील आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन थे? अब देखिए ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। चंपारण आंदोलन के समय गांधी जी के साथ कौन कौन थे? और मैं आप लोगों को जो है फ्रेंड्स यहां पर मैं आपको बता दूं, ठीक है, यहाँ प्रूफ के साथ आप लोगों को दिखाने वाला हूं मैं, प्रूफ के साथ, एकदम एग्जैक्ट प्रूफ के साथ में। टीआरई देखिए आप सब देख सकते हो, टीआरई फीमेल के अंदर में क्वेश्चन आया आप लोगों का, ठीक है, 2030 मिनट में भाई 230 नहीं, इतना पुराना भी नहीं है bpsc, ठीक है, 5200 लाइक्स, क्या बात है, गजब, ठीक है, थैंक यू फ्रेंड्स. और यहाँ पर मैं आप लोग देखिए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर कि who accompanied Mahatma Gandhi during the Champaran indigo movement. तो गांधी जी के साथ साथ गांधी जी के साथ में कौन थे? तो महादेव देसाई, ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स, गांधी जी के साथ में मिले। नरहरि पारेख, ठीक है, ये दो जो है यंग मैन थे गुजरात के जो गांधी जी के साथ में यहाँ पर में गए थे चंपारण के अंदर में। जेबी कृपलानी, ठीक है, गांधी जी के गांधी जी को यहीं पे मिले थे जेबी कृपलानी। तो ये जो है फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट कुछ लोग हैं जिनकी मुलाकात जो गांधी जी के साथ में थे उस समय में, ठीक है। तो नरहरि पारिख और महादेव देसाई गुजरात से थे, गांधी जी के साथ में गए, ठीक है, कि गांधी जी हम भी चलेंगे, हम भी चलेंगे, हमको भी लेके चलो, हमको भी लेके चलो, ठीक है। तो ये याद रखना, नरहरि पारिख, महादेव देसाई। इसके अलावा मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा फ्रेंड्स कि जेबी कृपलानी, आचार्य जेबी कृपलानी जिनको कहा जाता है, उनकी पहली मुलाकात भी गांधी जी की यहीं से हुई थी। राजेंद्र प्रसाद, गांधी जी की पहली मुलाकात यहीं पे हुई, ठीक है। चलिए तो ये देख सकते हो आप लोग सतीश चंद्र की जो बुक है आप लोगों की 1857 टू 1947 ऑफिशियल आप लोगों को बताना चाहूंगा, ऑथेंटिक बुक है, रेफरेंस बुक है। सत्ता जनता की सेवा के लिए होती है, ना कि जनता सत्ता की सेवा के लिए। लेकिन आजकल हमारे यहाँ पर में उल्टा ही हो रहा है। तो महादेव देसाई, नरहरि पारेख, ठीक है, ये दो यंग मैन थे गुजरात से जिन्होंने गांधी जी के साथ में यात्रा की थी चंपारण आंदोलन के अंदर में, ठीक है। और देखिए वही क्वेश्चन नरहरि पारेख महादेव देसाई पूछा, मतलब क्वेश्चन कहां से पूछा तो समझ गए। अब मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स कि आप लोगों के लिए जो जो टी आर ई 3.0 का जो कोर्स में मैं पूरा करवाने वाला हूं ना, मैं आप लोगों की सतीश चंद्रा की पूरी की पूरी बुक को रेफर करके बनाने वाला हूं। इसके अंदर मैं ये आप लोगों को करवाने वाला हूं मैं कि जब सुभाष चंद्र बोस जो है हारे थे, सुभाष चंद्र बोस जीत गए थे पत्ताभी सीतारामैया से, तो कितने वोट से जीते, कितने वोट से पत्ताभी सीतारामैया हारे, सतीश चंद्रा में दिया है, वो भी कराऊंगा आप लोगों को मैं, क्योंकि मुझे समझ आ गया है कि पेपर कहां से बन रहा है आप लोगों का। ये होती है friends power of research. Okay, अब देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों का टीआरई फीमेल के अंदर में ये क्वेश्चन पूछा गया आप लोगों का, बताइए इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, टीआरई 1.0 फीमेल के अंदर में 24/8/2023 के अंदर में पूछा गया क्वेश्चन। आपका नील के पौधे लगाने वालों का आंदोलन, मूवमेंट ऑफ इंडिगो प्लांटर्स, ठीक है, सत्याग्रह, पीजेंट सत्याग्रह, खेतीहर सत्याग्रह, कॉटन मिल वर्कर्स। देखिए कॉटन मिल वर्कर्स का जो सत्याग्रह था वो तो अहमदाबाद में हुआ था, आपको पता ही है फ्रेंड्स, ठीक है। कपास मिल मजदूरों का सत्याग्रह गांधी जी ने 1918 के अंदर में, ठीक है, अहमदाबाद में लड़ाई लड़ी थी, ठीक है। असहयोग आंदोलन को बंद करने का आंदोलन, ठीक है, movement to cut off the non cooperation movement, मतलब यहां पर मैं असहयोग आंदोलन को बंद करने के लिए आंदोलन नहीं था वो, एक्चुअली वो था, यहां पर मैं एग्जामिनर को थोड़ा सा समझना चाहिए कि भाई वो मूवमेंट नहीं था, वो एक घटना थी। तो असहयोग आंदोलन को बंद करने के लिए आंदोलन नहीं था, वो घटना थी, घटना तो चौरी चौरा घटना थी आप लोगों की वो, ठीक है, चौरी चौरा घटना। ओके, तो डी की जोड़ी जो है वो चार के साथ लगनी है आप लोगों की, तो यहाँ नहीं लगी है, यहाँ अच्छा यहाँ नहीं लगी आप लोगों की। उसके बाद में जो है कॉटन मिल वर्कर्स, सी की जोड़ी वन के साथ लगनी है, ठीक है, तो सी की जोड़ी वन के साथ यहाँ लगी है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, तो answer more than one of the above तो हो नहीं सकता, ठीक है, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता। अब हम चेक करेंगे इसको, ठीक है, टू और वन, वन ए और बी को चेक करेंगे, ठीक है। खेतीहर सत्याग्रह, मूवमेंट ऑफ इंडिगो प्लांटर्स, तो आपको पता है फ्रेंड्स कि नील के पौधे उगाने वालों के लिए आंदोलन जो है चंपारण में हुआ था, तीन कटिया सिस्टम, एक ही जोड़ी दो के साथ लगेंगी, तो ऑब्वियसली जो बी बच गया वो तीन के साथ लगेगा, C is the answer. Option elimination करते जाओ आप लोग, ठीक है। एक बार फिर से समझो क्या किया हमने। हमने देखा कॉटन मिल वर्कर्स का सत्याग्रह अहमदाबाद में हुआ था, कपास मिल मजदूरों के लिए गांधी जी ने आंदोलन चलाया था, ठीक है, अहमदाबाद के अंदर में।
जो है आप लोगों को बताना चाहूंगा, मूवमेंट टू कट, मूवमेंट नहीं था वो, एक घटना घटी थी, चौरी चौरा घटना, ठीक है, फरवरी में 1922 में, जिसके बाद गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट वापस ले लिया था, ठीक है, तो ये आप लोगों का बन गया। इंडिगो प्लांटर्स, जो नील की खेती लगाने वालों के लिए गांधी जी ने जो आंदोलन किया था, ठीक है, चंपारण में किया था, तो एक ही जोड़ी दो के साथ लगनी है आप लोगों की, तो यहाँ पर में भी नहीं थी, यहाँ पर में भी नहीं थी, तो आंसर तो सी ही होता या फिर नन ऑफ the above होता बस, ठीक है। तो ये आप लोगों को याद रखना है। खेतीहर सत्याग्रह ये खेड़ा में हुआ था आप लोगों का 1918 के अंदर में गांधी जी ने किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर में, ठीक है। आप देख सकते हो ये पूरी की पूरी चीज जो है NCERT history class tenth chapter number दो के अंदर में, ठीक है, आप लोगों को दिया हुआ है। साथ ही साथ हिस्ट्री क्लास एट्थ की एग्जाम जो है उसमें भी दिया हुआ है आप लोगों का ये, ठीक है। चौरी चौरा वाली घटना देखिए आप लोग यहाँ पर में, महात्मा गांधी की चीज़ देखिए, चंपारण वाली, ठीक है, सारा का सारा चीज़ें आप लोगों को दी गई है। खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता निम्नलिखित में से कौन थे? खिलाफत आंदोलन, देखिए फ्रेंड सिंपल सी बात है, खिलाफत आंदोलन आप लोगों का वह आंदोलन था जिसके अंतर्गत, ठीक है, जो तुर्की के सम्राट थे उनके अधिकारों को खत्म किया जा रहा था अंग्रेजों के द्वारा, तो तुर्की के सम्राट को बचाने के लिए या फिर इस्लामिक परंपराएं जो थी, जो क्योंकि तुर्की के सम्राट को खलीफा कहा जाता था और वो इस्लामिक पद्धति के अनुसार सारे मुस्लिम्स के नेता थे, तो उनका अपमान हो रहा था, उनके अधिकार छीने जा रहे थे, तो भारत में भी एक आंदोलन शुरू हुआ खलीफा के अधिकारों को बचाने के लिए, उसको खिलाफत आंदोलन बोलते हैं। ये खिलाफत आंदोलन को, ठीक है, मोहम्मद अली और शौकत अली जो अली ब्रदर्स कहलाते हैं उन्होंने स्टार्ट किया था। मोहम्मद अली जिन्ना नहीं थे वहाँ, ठीक है, मोहम्मद अली अलग है, ठीक है, तो मोहम्मद अली, मौलाना मोहम्मद अली और शौकत अली, तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। अबुल कलाम आज़ाद, रफ़ी अहमद नहीं है, वो उसके साथ ही थे, लेकिन यहाँ पर में जो मेन लीडर्स थे, यहाँ पर में प्रमुख नेता थे अली ब्रदर्स थे, शौकत अली और मोहम्मद अली, ठीक है। Now friends यहाँ पर मैं निम्नलिखित में से किसने महात्मा गांधी के खिलाफ खिलाफत आंदोलन में भागीदारी की भर्त्सना की थी? महात्मा गांधी भी खिलाफत आंदोलन से जुड़ गए थे। वैसे जो है फ्रेंड्स ये खिलाफत आंदोलन आप लोगों को पता है कि मुस्लिम नेता जो खलीफा थे तुर्की के सम्राट, उनके अपमान को रोकने के लिए था, तो महात्मा गांधी का क्या काम वहां पर में, लेकिन महात्मा गांधी ने उनको अपना समर्थन दिया, तो एक इंसान को मिर्ची लगी, ठीक है, वो मिर्ची लगी थी मोहम्मद अली जिन्ना को। मोहम्मद अली जिन्ना ने बोला कि हमारे अंगने में तुम्हारा क्या काम है, ठीक है। गांधी जी वहां गए थे ताकि मुस्लिम्स का समर्थन कांग्रेस को मिल सके, ठीक है, गांधी जी की भी अपनी एक स्ट्रेटेजी थी, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर मैं मोहम्मद अली जिन्ना जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, इन्हों इनको मिर्ची लग गई थी। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है कि किसने विरोध किया था खिलाफत आंदोलन का, गांधी जी का खिलाफत आंदोलन में शामिल होने के लिए। 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन का अध्यक्ष किसे चुना गया? भाई मिर्ची लगी है, कुछ ना कुछ तो हुआ होगा ना, तभी तो मिर्ची लगी है, ठीक है, कि भाई ये इनको अध्यक्ष क्यों चुन लिया गया, तो अध्यक्ष चुना गया था महात्मा गांधी को, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, महात्मा गांधी को अध्यक्ष चुन लिया गया था, इसी वजह से मिर्ची लगी थी, ठीक है। वर्ल्ड हिस्ट्री के क्वेश्चंस कराने हैं, मैं बिल्कुल वर्ल्ड हिस्ट्री के भी क्वेश्चंस आप लोगों को करवा दूंगा एक सेशन के अंदर में पूरे, ठीक है। Now friends Mahatma Gandhi द्वारा चलाया गया प्रथम जन आंदोलन कौन सा था? अब देखिए यहाँ पर मैं जन आंदोलन बोल रहा है यहाँ पर मैं, ठीक है, non cooperation movement, salt movement, quit India movement, Neel movement, ठीक है।
जन आंदोलन, जन आंदोलन बेसिकली मतलब देखो किसानों के लिए नहीं, आम जनता के लिए बड़े लेवल के ऊपर में चलाया गया आंदोलन की बात हो रही है यहाँ पर में। गांधी जी के द्वारा चलाया गया पहला, ठीक है, बड़ा वाला आंदोलन आप लोगों का। तो गांधी जी के द्वारा चलाया गया पहला बड़ा आंदोलन जो था, जो जन आंदोलन था, ये याद रखना आप लोगों ने, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट था, ठीक है। एक्चुअल में जो 1917 में गांधी जी ने किया था चंपारण, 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 ठीक है, ये किसानों के लिए था, किसान का, किसान आंदोलन था ये, ठीक है। 1918 में अहमदाबाद में जो गांधी जी ने किया था, अहमदाबाद में, ठीक है, वो मजदूरों के लिए था, ठीक है, जो मजदूर थे, ठीक है, मजदूर, उनके लिए था। 1918 में गांधी जी ने खेड़ा सत्याग्रह किया था, ये भी किसानों के लिए था, किसान। पहली बार जन आंदोलन, जनता के बीच में जाकर बड़ा आंदोलन जो गांधी जी ने किया था वो था 1920 में, ठीक है, 1920 में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। तो गांधी जी का पहला जन आंदोलन जिसको कहा जाता है वो आप लोगों का होगा friends option number A, non cooperation movement, असहयोग आंदोलन। प्लीज इसको याद रखिए, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम के अंदर में पूछा जा सकता है आप लोगों का, इसीलिए बोल रहा हूं आप लोगों को कि अच्छे से करके जाओ। यहाँ पर मैं मैक्सिमम लोग नील मूवमेंट या नील आंदोलन या चंपारण सत्याग्रह लगा देंगे, लेकिन एक्चुअल में इसका जो आंसर है वो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट है आपका, असहयोग आंदोलन जो 1920 में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है फ्रेंड्स, एक वर्ष के भीतर स्वराज की प्राप्ति का लक्ष्य था। गांधी जी ने बोला था कि एक साल के अंदर अंदर हमको स्वराज मिल जाएगा, मतलब हमको हमारा अधिकार, हमारे भारत में हमारे भारतीय लोगों की सरकार रहेंगी, ठीक है, तो स्वराज मिल जाएगा, हमारा राज रहेगा हमारे देश में एक साल के अंदर। तो ये नारा गांधी जी ने कौन से आंदोलन के समय में दिया था? ये नारा गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के समय में, असहयोग आंदोलन के समय में दिया था कि अगर सही में हमने अच्छे से किया तो एक साल के अंदर अंदर स्वराज मिल जाएगा। वो बात अलग है कि स्वराज मिला नहीं हम लोगों को, लेकिन गांधी जी ने ये नारा दिया था कि हम अगर सही से करेंगे तो इस तरीके से हो सकता है, पॉसिबल है, ठीक है। तो D is the correct answer. एक वर्ष के भीतर स्वराज की प्राप्ति का लक्ष्य गांधी जी का कब था? नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के समय में। ये गांधी जी का पहला जन आंदोलन था। फिर से revision, revision is the key, revision करते जाएंगे हम लोग, रिवीजन इज द की। तो रिवीजन बता रहा हूं कि भारत, गांधी जी का पहला जन आंदोलन बड़े लेवल के ऊपर में। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है फ्रेंड्स कब सस्पेंड कर दिया गया? देखो स्टार्ट हुआ था आप लोगों का ये 1920 में स्टार्ट हुआ था, लेकिन इसको बंद कर दिया गया 1922 में, ठीक है। फरवरी 1922 में चौरी चौरा नाम की जो घटना हुई थी, चौरी चौरा, चौरी चौरा नाम की जगह जो है फ्रेंड्स ये यूपी में मिलेंगी आप लोगों को, गोरखपुर में। वहां एक पुलिस स्टेशन को आग लगा दी थी कुछ किसानों ने, 22 पुलिस वालों की मौत हो गई थी जिंदा जल के। तो इसके बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को बंद कर दिया, ठीक है। तो ये याद रखना है आप लोगों ने, कब बंद किया था, स्टार्ट बोले और बंद कब हुआ, तब तो थोड़ा सा ध्यान रखना आप लोग इसको। नाउ फ्रेंड्स अब स्टूडेंट्स ने मिला दी जोड़ी, ठीक है, जल्दी जल्दी बताइए कौन सी जोड़ी किसके साथ में लगने वाली है। सभी लोग जल्दी जल्दी से आंसर करते जाएंगे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का। बताओ, चंपारण सत्याग्रह, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक, खेड़ा सत्याग्रह, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट।
ठीक है, तो चंपारण सत्याग्रह हुआ था आपका 1917 के अंदर में, ठीक है, अहमदाबाद हुआ था 1918 में, ठीक है, खेड़ा सत्याग्रह भी 1918 में हुआ था, ठीक है, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ था 1920 में, ठीक है। अब बात आती है सबसे पहले वन आना चाहिए और लास्ट में आना चाहिए चार, वन पहले और चार सबसे लास्ट में, तो एक ही जगह पे दिया हुआ है, वन पहले और चार आखिरी में, है ना, एक ही जो जगह दिया है। अब बात आती है इन दोनों की, कितने लोग चाहते हैं कि इनका भी बिल्कुल पोस्टमार्टम अच्छे से कर दिया जाए, है ना, तो ध्यान से देखिए आप सभी लोग। अहमदाबाद आंदोलन जो है ये फरवरी में हुआ था, फरवरी 1918 में, ठीक है, गुजरात में। और खेड़ा नाम की जगह है, यहाँ पर मैं किसानों के लिए गांधी जी ने आंदोलन किया था, उनका जो टैक्स है वो माफ करवाने के लिए, क्योंकि फसल बर्बाद हो गई थी, तो ये आंदोलन मार्च में हुआ था। तो पहले अहमदाबाद हुआ, फिर बाद में खेड़ा हुआ। मैं आपको बता दूं कि केवीएस के अंदर में, केवीएस टीजीटी 2018 के अंदर में भी इसी तरीके का सिमिलर टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था, सिमिलर, सिमिलर क्वेश्चन, ठीक है, सिमिलर टाइप का क्वेश्चन। तो इसके लिए भी आप लोगों ने तैयार रहना है, ऐसे भी क्वेश्चन आप लोगों से बनते हैं, ठीक है। चलिए नाउ फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर तो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बिहार में स्वराज दल का गठन किसने किया था? अब देखिए फ्रेंड्स, हुआ यूं था 1922 में गया में इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन हो रहा था, आईएनसी का, ठीक है, और उसके अध्यक्ष थे चित्तरंजन दास। चित्तरंजन दास ने इस्तीफा दे दिया और उन्होंने एक नई पार्टी बना ली थी, न्यू पार्टी, न्यू पार्टी, उसका नाम था, ठीक है, आपका जो है स्वराज पार्टी बना दी थी उन्होंने, स्वराज पार्टी ऑल इंडिया, ठीक है, स्वराज कांग्रेस भी उसको बोला जाता था, स्वराज पार्टी बना ली थी, ठीक है। तो उसकी बिहार शाखा किसने खोली थी, उसकी बिहार शाखा का गठन किसने किया था बिहार के अंदर में? ऑल इंडिया लेवल पे तो चित्तरंजन दास ने किया था, ठीक है, लेकिन बिहार के अंदर में श्री कृष्ण सिंह जो थे उन्होंने किया था इसका संचालन। ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ये डायरेक्टली क्वेश्चन है आप लोगों का पैंसठवीं bpsc के अंदर में पूछा गया। आप डायरेक्टली देख लीजिए, पैंसठवीं bpsc का क्वेश्चन है ये। आप लोगों को जो आपके एग्जाम के क्वेश्चन है ना वही बता रहा हूँ कि स्वराज दल की स्थापना जो है स्वराज पार्टी 1923 के अंदर में, देखो 1922 का जो सेशन था आपका दिसंबर 1922 में हुआ था। नई पार्टी जो बनी थी आपकी जनवरी 1923 में बनी थी, दिसंबर के बाद में जनवरी आ गया, ठीक है, 1923 डायरेक्टली, क्योंकि दिसंबर के बाद जनवरी फटाक से आ गया ना। तो 1923 के अंदर में स्वराज पार्टी का गठन हुआ चित्तरंजन दास, मोतीलाल नेहरू इनके द्वारा। बिहार शाखा श्री कृष्ण सिंह जो कि बाद में जाकर आपके पहले मुख्यमंत्री भी बनते हैं बिहार के, उन्होंने की थी, ये याद रखना है आप लोगों ने। चलिए नाउ फ्रेंड, भारत में साइमन कमीशन का बहिष्कार क्यों किया गया था? भारत में साइमन कमीशन का बहिष्कार क्यों किया गया, क्या कारण था कि भारत के अंदर में साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया?
मैंने 20 अगस्त वाला सीटेट पेपर दिया था जो क्लियर हो गया, मेरे 60 में से उनपचास आए थे। आपकी क्लास बहुत अच्छी, वीक में क्लास क्लियर। चलो वैदेहीज लाइव जी, कॉन्ग्रेचुलेशन, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। अब अच्छे से आगे की तैयारी कीजिए और जॉब के ऊपर में लग जाइए अच्छे से, ठीक है। आंसर कीजिए आप सबका यहाँ पर मैं जी। देखिए इस साल जो bpsc होने वाली उसके अंदर में भी आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हो, क्योंकि आपको तो मैं पूरा अच्छे से पढ़ाई दे रहा हूँ। Simon commission was boycotted in India due क्योंकि इसके अंदर में जितने भी थे वो सारे के सारे वाइट थे, ठीक है, ऑल वाइट कमीशन था ये, एक भी भारतीय मेंबर इसके अंदर में शामिल नहीं था। जबकि साइमन कमीशन का गठन किया गया था भारत का पॉलिटिकल भविष्य निर्धारित करने के लिए, एक भी भारतीय उसमें शामिल नहीं था। तो जब एक भी भारतीय शामिल है ही नहीं उसके अंदर में, सारे के सारे व्हाइट लोग हैं उसमें, तो ऑब्वियस सी बात है हम इसका विरोध करेंगे, ठीक है। तो देखिए सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में साइमन कमीशन का गठन किया गया आप लोगों का। साइमन कमीशन का गठन किया गया था नवंबर 1927 में, और साइमन कमीशन भारत पहुंचा, ठीक है, इंडिया में आया। देखो एक होता है स्थापना, तो इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है, नवंबर 1927 में। ये भारत कब आया? भारत आया ये आपका फरवरी 1928 में। तो दो पॉइंट है, स्थापना कब हुई और भारत कब आया, दोनों लिखो सभी लोग जल्दी जल्दी से कमेंट में एक बार लिख दो, ये पॉइंट ही लिख दो आप सभी लोग। तीन में अदर स्टेट वालों को मिलेगा क्या कि देखिए 90% चांसेस है बिल्कुल मिलेगा, क्योंकि आ, कोई रूल्स के अंदर में चेंजेस वहां पर में इस तरीके से अभी फिलहाल के अंदर में नहीं होने वाले हैं इस बार आप लोगों के, ठीक है। पीडीएफ जो है कहाँ मिलेगा? पीडीएफ जो है आप लोगों को मैं बता दूं आपका, ठीक है। देखिए निधि सिंह जी, मैंने इसके ऊपर में जो है ना कल आपका पूरा एक बाकायदा एक वीडियो बना के जो है आप लोगों को दिया हुआ है, ठीक है, कि कहाँ से वो खबर आ रही है आपकी मार्च को लेकर। और तो आप लोगों को जो है क्या करना है, जो बच्चा पढ़ाई करके रखेगा उसका फायदा ही होगा, वो आगे निकल जाएगा बाकी लोगों से। तो पढ़ाई करते रहिए अच्छे से यहाँ पर में, बाकी लोग जो है इधर उधर करते रहेंगे, आप लोग पढ़ाई कर रहे हो। ऑल पार्टीज जो है इन्होंने यहाँ पर में डिसीजन लिया कि हम साइमन कमीशन का विरोध करेंगे, ठीक है। चलो, तो ये थोड़ा सा आप लोगों ने याद रखना है फ्रेंड्स। जब साइमन कमीशन भारत आया उस समय भारत के वायसराय कौन थे, ये क्वेश्चन आपका थोड़ा सा एक मैं बोल रहा हूं इस वजह से इसको याद रख लो आप लोग। साइमन कमीशन में सात सदस्य थे, सातों के सातों अंग्रेज थे, एक भी भारतीय नहीं था, ठीक है। उस समय में भारत के वायसराय थे लॉर्ड इरविन, और इन्होंने ही सुझाव दिया था कि भाई एक भी भारतीय को ना लो, सारे के सारे जो है वो ब्रिटिश लोगों को ही लो। इनके सुझाव के ऊपर में ये काम हुआ था कि एक भी भारतीय को नहीं लिया। किसने सुझाव दिया था? लॉर्ड इरविन ने, ठीक है। जल्दी जल्दी से फ्रेंड्स सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहेंगे, संख्या बल कम नहीं होना चाहिए ताकि मैं ऐसे ही आप लोगों को यहाँ पर मैं पढ़ाता रहूं। भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था किसके सुझाव पर? लीजिए आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन, ठीक है।
तो देखिए भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था किसके सुझाव पर? तो उस समय में भारत के वायसराय थे लॉर्ड इरविन, इनके सुझाव पर, ठीक है, लॉर्ड इरविन के सुझाव पर, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। दांडी मार्च जो है इसकी शुरुआत कब हुई थी? दांडी मार्च, गांधी जी की हिस्टोरिक दांडी मार्च, जिसके बाद में सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ था। तो गांधी जी ने ऐतिहासिक दांडी यात्रा की शुरुआत जो है वो 12 मार्च 1930 से की थी, ठीक है। इसमें गांधी जी के साथ में कितने लोग थे, ये भी एक अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो 78 लोग थे और खुद एक महात्मा गांधी खुद भी थे, तो 78 लोग थे गांधी जी के साथ में, यहाँ पर मैं ये याद रखना है। कितनी यात्रा की थी गांधी जी ने? गांधी जी ने जो है फ्रेंड्स दांडी नाम की जगह तक जाने के लिए साबरमती आश्रम से, ठीक है, 240 मील का रास्ता, माइल्स जिसको बोलते हैं, वो यात्रा की थी। अगर किलोमीटर में बोला जाए आप लोगों का तो 386 किलोमीटर हो जाता है, पैदल पैदल यात्रा की गांधी जी ने, ठीक है, इस तरीके से 78 लोगों के साथ में। तो आगे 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 बढ़ते गए गांधी जी। 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने यह यात्रा की थी, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। तो 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने यात्रा शुरू की। 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी वहां पहुंचे और नमक उठाकर बोला कि लो, मुट्ठी भर नमक गांधी जी ने उठा लिया। बनाना क्या होता है, नमक उठा लिया, बन गया नमक। नमक कोई ऐसा थोड़ी होता है, नमक अपने आप ही बनता है, वो वाष्पीकरण होता है, नमक बन जाता है, नमक बन गया। तो नमक का कानून गांधी जी ने 6 अप्रैल 1930 को तोड़ा था। और यहां से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत होती है, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत, ठीक है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। ऐसा ही एक आंदोलन जो है फ्रेंड साउथ इंडिया में भी चलाया गया था, तमिलनाडु में, साउथ इंडिया में, दक्षिण भारत में, साउथ इंडिया, ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है पॉइंट, सी राजगोपालाचारी। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन या दांडी जो सॉल्ट सत्याग्रह था, नमक सत्याग्रह, उसके दक्षिण भारत के वयोवृद्ध नेता कौन थे, किसने दक्षिण भारत में कमान संभाली थी? तो दक्षिण भारत के अंदर में फ्रेंड्स, ठीक है, यहां पर मैं इस तरीके से उन्होंने त्रिची त्रिचिनोपोली से वेदारण्यम नाम की जगह है, वहां पर मैं यात्रा की थी। इसको वेदारण्यम यात्रा कहा जाता है, वेदारण्यम यात्रा, पद यात्रा निकाली थी, जैसे गांधी जी ने वहां निकाली गुजरात में, इन्होंने दक्षिण तमिलनाडु में निकाली। ओके, तो सी राजगोपालाचारी दक्षिण भारत के अंदर में वेदारण्यम यात्रा निकाली थी इन्होंने, ठीक है। चलो तो आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर मैं फ्रेंड्स हमारे जो है नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा उसके तरफ में यहाँ पर मैं हम लोग आगे बढ़ेंगे। एक क्वेश्चन आप लोगों से मैं यहाँ पर मैं पूछना चाहूँगा कि गांधी जी के साथ में 78 लोग गए थे, ठीक है, उनमें से क्या हमारे बिहार से भी कोई था? तो दांडी मार्च में गांधी जी के साथ बिहार का कौन सा व्यक्ति था? एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन। गांधी जी जो है वो चल रहे थे, साहित्य के भी क्लासेस स्टार्ट कर दीजिए सर। दीपिका यादव जी चलिए ठीक है, मैं मैम से बात करके जो है आपके साहित्य की क्लासेस भी स्टार्ट करा देंगे उसमें, डोंट वरी।
ओके, तो आंसर जो है फ्रेंड्स यहाँ पर में क्या हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है, Girivardhari Chaudhary, Rajendra Prasad, Saifi Imam, more than one of the above, none of the above. तो एक ही व्यक्ति थे जो बिहार से, ठीक है, थे गांधी जी के साथ में, वो थे गिरिवरधर, ठीक है, ठीक है, गिरिवरधारी चौधरी। तो याद रखना है आप सभी लोगों ने फ्रेंड्स, गिरिवरधारी चौधरी ये वह व्यक्ति थे जो महात्मा गांधी के साथ में थे, ठीक है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, महात्मा गांधी के साथ में, ठीक है। चलिए now friends एक और क्वेश्चन आप लोगों का, निम्नलिखित पत्रकारों में से कौन महात्मा गांधी का जीवनीकार था? महात्मा गांधी की जीवनी लिखी थी उन्होंने, the life of Mahatma Gandhi, ठीक है, लिख देता हूं यहां पर मैं, मैं आपका the life of Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi, ये उन्होंने लिखी थी बुक, ओके। और इन्होंने गांधी जी के साथ में भारत छोड़ो आंदोलन में यात्रा की थी उस पत्रकार ने। अमेरिका का पत्रकार था वो, यूएसए का पत्रकार, चलो ये भी हिंट मैंने आप लोगों को दे दिया। तो friends the life of Mahatma Gandhi नाम की जो पुस्तक है, ठीक है, किसने लिखी थी? तो ये पुस्तक लिखी थी लुई फिशर ने। लुई फिशर गांधी जी के साथ में कहां पर में चले थे? क्विट इंडिया मूवमेंट में, quit India movement, quit India 1942 में, ठीक है। और वैसे ही एक और व्यक्ति भी थे, ठीक है, आपका वेब मिलर, ये गांधी जी के साथ में दांडी यात्रा में चले थे, दांडी, दांडी यात्रा में, दांडी यात्रा 1930 में। तो गांधी जी के साथ में दांडी यात्रा में कौन से अमेरिका के पत्रकार थे? आप लोग लिखो, गांधी जी के साथ में दांडी यात्रा में यूएसए के कौन से पत्रकार थे, आप सभी लोग लिखेंगे जल्दी जल्दी से। जितने भी लोग हैं फ्रेंड जिन्होंने अभी तक Teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अभी के अभी कर लीजिए, ताकि आप लोगों को वीडियोस के notification टाइम टू टाइम मिलते रहे, ठीक है, सभी लोग। Now friends यहां पर मैं आप लोग देखिए, Louis Fischer quit India movement के समय में गांधी जी के साथ में थे, भारत छोड़ो आंदोलन, दांडी यात्रा के समय में वेब मिलर, दोनों ही क्वेश्चन बनते हैं आपके, ठीक है। निम्नलिखित में से किस भारतीय नेता ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया? ठीक है, तो फ्रेंड्स तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले दो इंपॉर्टेंट नेताओं के नाम आप लोगों ने याद रखने हैं, दो, ठीक है। पहली बात तो ये गोलमेज सम्मेलन क्या होता है, तो देखो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, गोलमेज सम्मेलन इस तरीके से पूरा का पूरा राउंड टेबल में बैठकर बात करना, मीटिंग करना, चर्चा करना, ऐसी तीन मीटिंग बुलाई गई थी। किस बारे में चर्चा करनी थी? तो चर्चा करनी थी साइमन कमीशन की रिपोर्ट पर, साइमन कमीशन, ठीक है। साइमन कमीशन ने जो है अपनी रिपोर्ट सौंप दी थी 1930 में, रिपोर्ट सौंप दी 1930 के अंदर में। अब इस पर चर्चा करनी थी कि भाई कौन सी चीज रखी जाए इस, इस रिपोर्ट में से कौन सी ना रखी जाए, तो उसके लिए तीन बार सम्मेलन बुलाए गए। पहली बार सम्मेलन बुलाया गया था 1930 के अंदर में ही, दूसरी बार बुलाया गया 1931 के अंदर में, और तीसरी बार बुलाया गया था आपका 1932 में, ठीक है। इन तीनों ही सम्मेलन में पार्टिसिपेट करने वाले इनमें से जो नेता है आप लोगों के, मैं आप लोगों को बता दूं, डॉक्टर बी आर अंबेडकर है, ठीक है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स यहां पर मैं तेज बहादुर सप्रू, ठीक है, तेज बहादुर, बहादुर सप्रू, ये इंपॉर्टेंट नेता है, और भी लोग थे लेकिन ये दो लोगों के नाम आप लोगों ने याद रखना है जो जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, ठीक है, बी आर आम्बेडकर और तेज बहादुर सप्रू। महात्मा गांधी केवल एक, एक में गए थे, सेकंड वाले इसमें महात्मा गांधी केवल सेकंड में गए थे, ओनली सेकंड वाली में, ठीक है। फर्स्ट वाला हुआ था 1930 में, सेकंड वाला 1931 में, थर्ड वाला जो हुआ था आप लोगों का 1932 में। तीनों के तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस लंदन में हुए थे, ये याद रखना है आप लोगों ने, लंदन के अंदर में तीनों, ठीक है। तो तीनों गोलमेज सम्मेलन के अंदर में शामिल होने वाले जो लोग थे फ्रेंड्स, एक तो थे बी आर आम्बेडकर और तेज बहादुर सप्रू, लेकिन और अगर आप लोगों को याद रखना है तो एम आर जयकर भी थे, ठीक है, एन एम जोशी और सी एन मुदलियार, ठीक है, ये तीन लोग और भी थे। लेकिन आप लोगों से जो पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर में doctor B R Ambedkar, Tej Bahadur Sapru, maximum time यही क्वेश्चन आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। आप लोग चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बाकी आप लोगों को जो है फ्रेंड Teaching pariksha के टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर में, Teaching pariksha के एप्लीकेशन के ऊपर में इसकी पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी, तो डाउनलोड जरूर कर लेना Teaching pariksha एप्लीकेशन। प्रथम गोलमेज परिषद के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? ठीक है, 2016 में, 2005 में क्वेश्चन आ चुका है आप लोगों का। प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? ये हुआ था 1930 में। तीन गोलमेज सम्मेलन हुई तो 1930 में हुआ था प्रथम गोलमेज सम्मेलन। इस समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे आपके रैमसे मैकडोनल्ड, ठीक है, रैमसे मैकडोनल्ड, ये याद रखना है। विंस्टन चर्चिल जो है फ्रेंड्स, ये वर्ल्ड वॉर टू के समय में थे। बार बार बता रहा हूँ आपको, स्टार्टिंग में कितने बच्चे हैं स्टार्टिंग से जुड़े हुए, हाथ ऊपर करो। स्टार्टिंग में बताया कि नहीं बताया आप लोगों को? ये क्लीमेंट एटली भारत की आजादी के समय, भारत की आजादी के समय में थे ब्रिटेन के प्रधानमंत्री, आजादी के समय, ओके, तो ये भी याद रखना है आपने। रैमसे मैकडोनल्ड थे गोलमेज सम्मेलन के समय में। इन्होंने ही 16 अगस्त 1932 को कम्युनल अवार्ड की घोषणा की थी, जिसमें जो दलित लोग हैं उनको सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया गया था। बाद में बी आर आम्बेडकर और महात्मा गांधी के बीच में समझौता हो गया, ठीक है, और 71 जो सेपरेट इलेक्टोरेट सीट दी गई थी दलितों को, उसके बदले में 147 सीट दे दी गई, बट बोला गया कि हिंदुओं के साथ में ही रहेंगे वो, ओके। चलिए, निम्नलिखित में से किस भारतीय नेता ने लंदन में प्रथम गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? ठीक है, कौन सा भाग, कौन से थे यहाँ पर में? मौलाना मोहम्मद अली, मौलाना अबुल कलाम आजाद। देखो कांग्रेस तो गई नहीं पहले, पहले वाले कॉन्फ्रेंस में, प्रथम, प्रथम वाला बोल रहा है ना, फर्स्ट वाला, तो कांग्रेस का कोई नेता नहीं गया। मौलाना अबुल कलाम आजाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू किसी में भी नहीं गए। महात्मा गांधी केवल सेकंड वाले में गए थे, तो ये तो आप लोगों का हो नहीं सकता था। तो एक ही है फ्रेंड्स यहाँ पर में जो केवल आप लोगों का बच जाता है यहाँ पर में, ठीक है, मौलाना मोहम्मद अली, ठीक है, तो ये याद रखना है आप लोगों ने, मौलाना मोहम्मद अली ही थे एकमात्र, मतलब कांग्रेस के नहीं थे वो, वो गए थे यहाँ पर में, लेकिन ठीक है इसके अंदर में पार्टिसिपेट करने के लिए। तो ये थोड़ा सा एक पॉइंट है आप लोगों का जो आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है।
गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? अब देखो, पहली वाली गोलमेज सम्मेलन हुई आपकी फर्स्ट 1930 में, कांग्रेस ने इसका विरोध किया, आईएनसी ने इसका विरोध किया। तो गांधी जी को मनाने के लिए 1931 में लॉर्ड इरविन ने उनको अपने घर बुलाया। लॉर्ड इरविन ने वायसराय पैलेस के अंदर में, जिसको आज आप लोग राष्ट्रपति भवन बोलते हो, वहां पर मैं बुलाया और उन्होंने कहा कि गांधी जी देखो, ये अपनी हठ धर्मिता छोड़ दो, चलो उधर में, ठीक है, गोलमेज सम्मेलन के अंदर में बातचीत करो, क्या है मांडवली करो और समझो, आगे बढ़ते हैं अपन लोग यहाँ पर में, ठीक है। तो उनके बीच में कुछ समझौता हुआ, कुछ बातें गांधी जी ने शर्त रखी, कुछ इरविन ने रखी, दोनों ने एक दूसरे की कुछ बातें मानी। इसको गांधी इरविन समझौता कहा जाता है। मार्च 1931 में हुआ था ये समझौता, बहुत ही फेमस है। हर कोई बच्चा कमेंट बॉक्स में गया क्वेश्चन fifty four third fifty fourth BPSC के अंदर में 2011 में, ठीक है, फोर्टी फोर्थ bpsc दो हज़ार दो, दो हज़ार एक के अंदर में पूछा गया क्वेश्चन, आप खुद ही देख सकते हो यहाँ पर मैं। सत्तावन सौ से ज्यादा लाइक्स आप लोगों ने कर दिए फ्रेंड सेशन को। ऐसे ही आप लोग सेशन को आगे बढ़ाते रहिए, सभी लोग जितने भी लोग देख रहे हैं, ताकि मेरी पूरी एनर्जी बनी रहे। ढाई घंटे से ज्यादा का समय हो गया, आप देख रहे हो मेरी पूरी एनर्जी बनी हुई है, ठीक है। जब मैं अपनी एनर्जी दे सकता हूं, जब मैं बोल सकता हूं कंटिन्यूअसली, तो आप लोग सुनकर अच्छे से कॉन्सेंट्रेशन के साथ में देख क्यों नहीं सकते? आप लोग, आप लोग समझिए इस चीज को। ये जो आप लोगों का सुनना है ना, ये जो बैठना है यहाँ पर मैं बैठकर अपना दिमाग लगाना है, यहाँ पर मैं कोशिश करनी है, नहीं आ रहा क्वेश्चन बार बार ट्राई करना है, लिखना है, रिवीजन करनी है, यही आपके सपने, आपके माँ बाप के सपनों को पूरा करेगा। आप लोगों को क्या लगता है इतना आसान है कि बस भाई सभी को मिल जाए यहाँ पर मैं? जब मैं बोलकर पूरी मेहनत कर सकता हूं तो आप सुनकर मेहनत क्यों नहीं कर सकते? ये चीज समझिए आप लोग यहाँ पर मैं। तो हर एक बच्चा पूरा की पूरी जान लगा देगा अपनी यहाँ पर मैं। मैं आप लोगों से कह रहा हूं कि आपका पेपर क्लियर करवा के दूंगा, आप लोग अगला डेढ़ महीना दे दीजिए यहाँ पर मैं, पूरी अच्छे से मेहनत कीजिए। आप देख रहे होंगे पिछले ढाई घंटे से मेरी एनर्जी में कोई कमी नहीं आई है और मैं आने भी नहीं दूंगा। आप लोग बस मेहनत अच्छे से करते रहिए। आप लोगों से सिर्फ सिलेक्शन चाहिए मेरे को। हर एक बच्चा प्रॉमिस कीजिए कि सिलेक्शन देगा वो यहाँ पर मैं पूरी की पूरी अपनी मेहनत करेगा। ओके, तो 1931 के अंदर में मार्च में गांधी इरविन समझौता हुआ था, ये याद रखेंगे आप सभी लोग फ्रेंड्स, ठीक है। गांधी इरविन समझौता, इसके बाद में एक जो है आप लोगों की जो आप लोगों का एक ये बुलाया गया आप लोगों का, बेसिकली हम लोग बोल सकते हैं सेशन, इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन, क्योंकि गांधी जी ने इरविन के साथ समझौता कर लिया, ऐसे अकेले अकेले नहीं चलेगा कि भाई लड़के ने लड़की से बात कर ली, ठीक है, हो गया दोनों की शादी डिसाइड। अब घर वालों से भी पूछना पड़ेगा, घर वालों को इन्फॉर्म करना पड़ेगा, घर वालों की अनुमति लेनी पड़ेगी। तो गांधी इरविन समझौता हुआ पांच मार्च 1931 को। आनन फानन में कराची सेशन बुलाया गया इंडियन नेशनल कांग्रेस का, बोला सब लोग आओ, जल्दी जल्दी आओ, गांधी जी ने कुछ समझौता किया है, अपन को उसके ऊपर में चर्चा करनी है। बोले अध्यक्ष किसको बनाए? वल्लभ भाई पटेल को बना देते। Very important question, D triple S B में आया था क्वेश्चन कि कराची सेशन के अध्यक्ष कौन थे उन्नीस सौ इकतीस के? वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसमें जो है फ्रेंड्स, ये गांधी इरविन समझौते को पास किया गया, ठीक है, बोला कि ठीक है कांग्रेस इसको अनुमति देती है, गांधी जी ने जो इरविन के साथ में समझौता किया उसको हम अनुमति देते हैं, ठीक है, ओके।
तो ये याद रखना है आप लोगों ने, गांधी इरविन समझौता जो है आप लोगों का 5 मार्च 1931 को हुआ था। इसी को पास करवाने के लिए उसको जो है अनुमो कांग्रेस की अनुमति लेने के लिए कराची अधिवेशन बुलाया गया था आनंद फानन में, सरदार वल्लभ भाई पटेल उसके अध्यक्ष थे, ठीक है। Now friends, Poona समझौता कब हस्ताक्षरित हुआ था? चलिए अब पूना समझौता जो मैंने आपको पढ़ाया, जो बच्चा स्टार्टिंग से लेक्चर देख रहा है वो इसका आंसर कर पाएगा। पूना समझौता जो है आप लोगों का कब हुआ था ये बता दीजिए आप लोग। 20 अगस्त को, 22 सितंबर को, 24 सितंबर को, 20 जुलाई को। तो बी 24 सितंबर, ठीक है, 1932 को, ये याद रखना है आप लोगों ने, 24 सितंबर 1932 को जो है फ्रेंड्स ये आप लोगों का सेशन ये हस्ताक्षर हुआ था पूना समझौता, पुणे की यरवड़ा जेल के अंदर में। यरवड़ा जेल, यरवड़ा जेल में क्यों गए थे ये लोग? भाई गांधी जी वहीं पे बंद थे 1932 के अंदर में, तो बी आर अंबेडकर वहां गए थे उनसे मिलने के लिए। 5 बजे पूरा ये समझौता हुआ, ठीक है, जिसके अंदर में जो दलित थे, ठीक है, उनको हिंदू कैटेगरी में ही रखा गया। जो रैमसे मैकडोनल्ड ने घोषणा की थी कम्युनल अवार्ड की दलितों के लिए, उसको मांडवली की गई कि हम उसकी मांग को वापस ले लेंगे, ठीक है, रैमसे मैकडोनल्ड से रिक्वेस्ट करेंगे कि कम्युनल अवार्ड ना दिया जाए, दलितों को हिंदू कैटेगरी में ही रखा जाए। इसके बदले में 71 सीटें जो दी गई है दलितों को, उसके बदले में 147 सीट जो है वो दलितों को दी जाएंगी हिंदू कैटेगरी में से। तो 24 सितंबर 1932 को ये पूना समझौता हुआ था। गांधी जी ने उसके बाद में ही, ठीक है, 1932 में ऑल इंडिया अनटचेबिलिटी लीग की स्थापना की। ये क्वेश्चन आया था bpsc में, ऑल इंडिया अनटचेबिलिटी लीग की स्थापना किसने की थी? महात्मा गांधी ने की थी। आपको बत-, याद रखना है फ्रेंड्स, इसका नाम बाद में बदलकर हरिजन सेवक संघ कर दिया गया था, हरिजन सेवक संघ इसका नाम कर दिया गया था। इंपॉर्टेंट है, हरिजन सेवक संघ नाम कर दिया गया है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। Harijan Sevak Sangh, all India untouchability league एक ही बात है, 1932 में गांधी जी ने किया था। Now friends, इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए आप लोग। देखिए bpsc का बनाया हुआ क्वेश्चन है तो आगे में कभी भी पूछा जा सकता है, तो प्लीज इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को भी आंसर कर दीजिए आप सभी लोग, ठीक है। जल्दी जल्दी से इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर कर देंगे, ठीक है। तो सांप्रदायिक अवार्ड और पूना पैक्ट में क्रमशः दलित वर्ग के लिए कितनी सीटें दी गई थी? तो सांप्रदायिक अवार्ड जो था आपका 16 अगस्त 1932 में जो दिया गया था उसमें इकहत्तर सीटें थी। फिर बाद में पूना पैक्ट जो हुआ उसके अंदर में दलितों को एक सौ सैंतालीस सीटें दे दी गई, ठीक है। तो answer is option number B, simple है ना। तो बार बार रिवीजन करते रहोगे तभी आंसर होगा friends. Revision is the key to success. जितना ज्यादा रिवीजन उतना ज्यादा आप लोगों का जो है फ्रेंड्स आगे बढ़ते जाओगे आप सभी लोग, ठीक है। Now Poona pact का उद्देश्य क्या था? टीआरई जो है, जो क्वेश्चन मैंने आपको दिखाया था स्टार्टिंग में, मैं चाहता हूं कि अब आप लोग आंसर करो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का, ठीक है। जितना ज्यादा आंसर करोगे उतना ज्यादा आप लोगों के लिए फायदा रहेगा।
जल्दी से बताइए, पूना पैक्ट का उद्देश्य क्या था? पूना पैक्ट किसके किसके बीच में हुआ था? Mahatma Gandhi plus doctor B R Ambedkar के बीच में हुआ था पूना समझौता। और इसमें पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन देने की बात की गई थी डिप्रेस्ड क्लास को, दलित वर्ग का राजनीतिक प्रतिनिधि जो प्रतिनिधित्व था उसके लिए यहाँ पर मैं बेसिकली बात की गई थी, ठीक है। तो आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सभी लोग यहाँ पर मैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को याद रखेंगे अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स आप लोगों के। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप लोगों का बिपिन चंद्रा में ये भी दिया हुआ है, एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है, तो पूरा का पूरा सारी चीजों को रेफरेंस लेकर मैं आप लोगों के लिए जो है क्लास में करवाने वाला हूँ। इस बार मैं बिपिन चंद्रा को भी इंक्लूड कर रहा हूँ कोर्स के अंदर में पूरा का पूरा, क्योंकि मुझे अब समझ में आ गया है कि भाई ये लोग इस चीज को ले रहे हैं। तृतीय गोलमेज सम्मेलन कब आयोजित हुआ था ये बता दीजिए। तृतीय गोलमेज सम्मेलन कब आयोजित हुआ था आप लोगों का? तो पहला वाला हुआ था 1930 में, सेकंड वाला हुआ था 1931 के अंदर में, और थर्ड वाला जो था 1932 के अंदर में हुआ था, थर्ड वाला। तो आपसे कौन सा वाला पूछा है? ती, तीसरा वाला। तो तीसरा वाला 1932 में हुआ था। एसएससी सीपीओ के अंदर में आया हुआ क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ध्यान से देख लीजिए आप सभी लोग। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। Doctor B R Ambedkar, Tej Bahadur Sapru जैसे लोग थे जिन्होंने तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट लिया। एन एम जयकर जैसे लोग भी थे, लेकिन मेन जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो ये है। अच्छा, अब बहुत ही इंपॉर्टेंट वाली बात बता रहा हूं, हर एक बच्चा पूरी टकटकी लगाकर स्क्रीन पर देखिए, और टकटकी लगाकर स्क्रीन पर देखने के बाद में क्या लगाकर कानों में सुन सकते हो आप लोग, जो भी है कुछ लगाकर कान में सुनिए। देखिए फ्रेंड्स, चौधरी रहमत अली करके एक स्टूडेंट थे, ठीक है, जो लंदन में पढ़ रहे थे। उन्होंने थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भाग लिया वहां लंदन में, और एक शब्द का गठन जो है गढ़ा, पाकिस्तान। तो पाकिस्तान शब्द का जो है यहाँ पर में घोषणा किस, नाम किसने प्रस्तावित किया था कि एक अलग जो है प्रांत बनना चाहिए, एक अलग देश बनना चाहिए मुस्लिम्स के लिए, जिसका नाम उन्होंने पाकिस्तान रखा था, चौधरी रहमत अली। ये याद रखना है आप सभी लोगों ने फ्रेंड्स, ठीक है, चौधरी रहमत अली। सभी लोग लिखिए, पाकिस्तान शब्द का इजाद किसने किया? चौधरी रहमत अली ने, ठीक है, जल्दी से, चौधरी रहमत अली, चौधरी रहमत अली याद रखेंगे आप सभी लोग, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। इन्होंने ही जो है कॉइन किया था पाकिस्तान वर्ड को, ओके, प्रपोज किया था इन्होंने पाकिस्तान शब्द, चौधरी रहमत अली। नाउ भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान किसने स्वदेश बांधव समिति का गठन किया था? अब देखिए फ्रेंड्स, ये एक अलग सा क्वेश्चन आप लोगों का, स्वदेश बांधव समिति, ठीक है। मैं आप लोगों को फिर से बता दूं कि Teaching pariksha इस बार आप लोगों की कैसे मदद करने वाला है यहां पर मैं इन सारी चीजों के लिए, ओके, क्योंकि मैं आपको रेफरेंस दिखाऊंगा, प्रूफ दिखाऊंगा यहां पर मैं। बताइए जल्दी से, यहां पर मैं स्वदेश बांधव समिति, तो देखिए 1905 की बात है फ्रेंड्स, स्वदेश बांधव समिति का गठन जो है ना यहाँ पर में ये अश्विनी कुमार दत्त ने किया था, ठीक है, अश्विनी कुमार दत्त। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आप लोग देख लीजिए यहाँ पर मैं बिपिन चंद्र की जो बुक है उसके अंदर में से क्वेश्चन लिया गया है, स्वदेश बांधव समिति का गठन किसने किया था? अश्विनी कुमार दत्त ने। अरे इसको मैं बता दूं आपको, इसमें जो नहीं दिया है वो भी बता दूंगा आप लोगों को। स्वदेश बांधव समिति का गठन 1905 में हुआ था फ्रेंड्स, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। यहां पर मैं बंगाल का पार्टीशन जब हुआ था ना उसके बाद में यहां पर मैं स्वदेश बांधव समिति का गठन 6 अगस्त 1905 को इन्होंने किया था, ठीक है। जब घोषणा हुई थी 20 जुलाई के बाद में, तो उसके बाद में अगस्त आया, तो 6 अगस्त 1905 को उन्होंने गठन किया था स्वदेश बांधव समिति का, ताकि बंगाल के विभाजन का विरोध कर सके वो, ठीक है। अश्विनी कुमार दत्त, तो स्वदेश बांधव समिति अश्विनी कुमार दत्त। अश्विनी कुमार दत्त वही व्यक्ति है फ्रेंड जिन्होंने कहा था कि कांग्रेस जो है क्या करती है, 3 दिन का जो है तमाशा होता है, केवल साल में 3 दिन का सेशन होता है, ठीक है, कांग्रेस का, और 3 दिन जाकर जो है वो लास्ट में दिसंबर के महीने में 3 दिन वो करते हैं वो लोग, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। Now friends यहाँ पर मैं कांग्रेस ने 1937 के चुनाव में भाग लेकर कितने प्रांतों में पूर्ण बहुमत प्राप्त किया था? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 पास हुआ था, government of India India act 1935। इस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत 1937 के अंदर में 1937 में चुनाव करवाए गए, और ये चुनाव में, ठीक है, 11 प्रांत शामिल थे, 11 प्रांत। तो 11 में से कितने प्रांतों में पूर्ण बहुमत मिला था कांग्रेस को, ये सवाल यहां पर मैं आप लोगों से पूछा जा रहा है, ठीक है। और कौन कौन से प्रांत थे वो भी आप लोगों को बताना चाहूंगा मैं। तो ये जो प्रांत की संख्या है वो थी 5। कौन कौन से प्रांत हो जाते हैं आप लोगों के, ध्यान से समझिए आप लोगों को, ठीक है, एक एक करके बताता हूं आप लोगों को मैं। मद्रास प्रांत था जिसको आज आप लोग दक्षिण भारत में तमिलनाडु और वो जो केरल और ये सारे के सारे जो प्रांत है आंध्र प्रदेश वगैरह मिलाकर उनको मद्रास कहते थे पहले। मद्रास प्रांत था आप लोगों का। सेंट्रल प्रोविंस था, सीपी जिसको बोलते हो आप, मध्य मध्य भारत, मध्य प्रांत। यूपी था आप लोगों का, ये याद रखना आप लोगों ने, यूनाइटेड प्रांत था आप लोगों का। उड़ीसा, ठीक है, पहली बात तो बिहार और उड़ीसा, बिहार और उड़ीसा ये वाले हैं आप लोगों के। बिहार के सामने मैं यहां पर मैं एस्ट्रिक लगा देता हूं। बिहार में पूर्ण बहुमत मिलने के बावजूद भी कांग्रेस ने सरकार नहीं बनाई थी, ठीक है, पूर्ण बहुमत मिला था फिर भी सरकार नहीं बनाई। तो मद्रास, मध्य प्रांत, उत्तर प्रा, आप लोगों का यूनाइटेड प्रोविंस बोलते थे उसको, यूपी को पहले उत्तर प्रदेश अभी बोलते, पहले यूनाइटेड प्रोविंस बोला जाता था, बिहार और उड़ीसा। तो इसको याद रखना है आप लोगों ने, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वाला है ये। 5 प्रांत थे जहां पर में पूर्ण बहुमत मिली, लेकिन सरकार कितने राज्यों में बनाई थी? 8 में। भाई उस समय की बीजेपी थी कांग्रेस, ठीक है, चाहे बहुमत 5 में मिले, सरकार तो 8 में बना लेंगे करके, ठीक है। कैसा था वो भी बताता हूं आप लोगों को। ओके, तो 1935 के अधिनियम के तहत जो है चुनाव हुए, और जो आप देख रहे हो ना यहाँ पर मैं यूनाइटेड प्रोविंस, यहाँ पर मैं बिहार, फिर यहाँ उड़ीसा प्रांत, okay, Assam, central province, Bombay और मद्रास यहाँ पर मैं बनी थी। ये थोड़ा सा बंगाल में याद रख लेना, यहाँ पर मैं जो है प्रजा कृषक पार्टी की सरकार बनी थी, ये जो है इसको थोड़ा सा अलग कर लो आप लोग। बंगाल में प्रजा कृषक पार्टी की सरकार बनी थी, प्रजा कृषक पार्टी, ठीक है।
प्रजा कृषक पार्टी की बंगाल के अंदर में। बंगाल में नहीं बनी थी हाँ, कांग्रेस की सरकार, यूपी में पहले, बिहार में नहीं बनी, बाद में बना ली उन लोगों ने, ठीक है। आ, मतलब बिहार के अंदर में पहले का ही इतिहास है भाई, शुरुआत से जब पहला चुनाव हुआ तब से ही ऐसा हुआ कि चुनाव जीतता कोई और है, सरकार कोई और बनाता है, फिर वापस से कोई और सरकार बना लेता है, मतलब स्टार्टिंग से ही वैसा ही चल रहा है यहाँ पर में। चलो कोई बात नहीं, असो ठीक है। तो यहाँ पर में हम लोग आगे बढ़ते हैं। आपको याद रखना है कि ये जो आप लोगों की आठ, ठीक है, जो यहाँ पर में प्रांतों के अंदर में कांग्रेस की सरकार बनी थी, एक प्रांत यहाँ पर में नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस भी था, जहां से वो खान अब्दुल गफ्फार खान आते थे, बादशाह खान उनको कहा जाता था। खुदाई खुदमतगार आंदोलन उन्होंने चलाया था, पश्तून आंदोलन चलाया था, पश्तून नाम से उन्होंने जो है एक पत्रिका भी निकाली थी। तो ये जो आठ प्रांत थे जहां सरकार बनी थी आसाम को मिलाकर, अट्ठाईस महीने बाद उन्होंने रिजाइन कर दिया था। क्यों? क्योंकि लॉर्ड लिनलिथगो ने घोषणा कर दी कि भाई हम वर्ल्ड वॉर टू में भारत जो है पार्टी है। क्यों भाई, क्यों? हमारा क्या लेना देना, हमारा क्या बिगाड़ा था हिटलर ने? बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना बनाकर हमको घोड़े पे बिठा दिया, बोले कि हम भी लड़ेंगे करके, भारत भी पार्टी है, हम क्यों लड़ेंगे, तुम्हारा झगड़ा तुम जाके यूरोप में लड़ो। हम लोगों को वहां पर मैं डाल दिया, जबरदस्ती डाल दिया कि भारत भी लड़ेगा। तो लॉर्ड लिनलिथगो भाई तुम इधर साइड में आओ थोड़ा सा, ठीक है, मतलब तुम्हारे हाथ में पावर है, इसका मतलब तुम भारत को जो है जबरदस्ती लड़ा दोगे, ठीक है। ऐसे करते होगे तुम अपने बच्चे को, मान लो पड़ोसी का झगड़ा हो रहा है तो तुम अपने बच्चे को भेज देते हो लड़ने के लिए कि तू भी जाके लड़ करके, तो हमारे भारतीयों को तो गुस्सा आएगा ही ना। तो कांग्रेस ने बोला कि भाई हमको नहीं चलानी सरकार, बनाओ पिपुड़ी अपने पास में रखो तुम पूरे के पूरे पार्ट, पूरे के पूरे राज्यों की। आठों राज्यों से इस्तीफा दे दिया अट्ठाईस महीने के अंदर अंदर में, ठीक है, आठों राज्यों से कांग्रेस की पार्टी ने। तो ये याद रखना है आप सभी लोगों ने फ्रेंड्स, ठीक है। तो ग्यारह प्रांत थे जिसमें से आठ में कांग्रेस की सरकार बनी थी। और आगे में इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है आप लोगों के, वो भी मैं आप लोगों को बताता हूँ, जिसको हम लोग आगे में देखते हैं। पंजाब और सिंध के अंदर में सरकार नहीं बना पाए थे, ठीक है, पंजाब, सिंध और बंगाल के अंदर में, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस है आप लोगों के, उसको हम लोग देखेंगे, बट आप लोगों का पहले हम यहाँ पर में आगे बढ़ते हैं। हमारे कांग्रेस के इस्तीफे के बारे में वर्ल्ड वॉर टू के समय में उन्नीस सौ उनचालीस में अट्ठाईस महीने बाद जो है इस्तीफा दे दिया था इन्होंने। क्वेश्चंस की मदद से हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतीस में मंत्रिमंडल के निर्माण के उपरांत कांग्रेस का शासन कितने महीने तक चला था? बताइए फ्रेंड्स, यहाँ पर कितने महीने बाद जो है यहाँ पर मैं इस्तीफा दे दिया था? यहाँ पर मैं उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतों में मंत्रिमंडल के निर्माण के उपरांत कांग्रेस का शासनकाल कितने महीने चला था? तो ये अट्ठाईस महीने चला था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है, अट्ठाईस महीने चला था। मेरी एनर्जी में कोई कमी नहीं है और मैं चाहूंगा फ्रेंड्स कि आप लोगों की एनर्जी में भी कमी ना हो। एक एक बच्चा जो है अपना यहाँ पर मैं योगदान दे दे। छह हजार से ज्यादा आप लोगों ने यहाँ पर मैं फ्रेंड सेशन के बीच में लाइक्स कर दिए हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। बट एक एक बार सभी के सभी हर एक बच्चा जल्दी जल्दी से इस सेशन को शेयर कर देगा, हर एक बच्चा जल्दी जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद में फ्रेंड्स वह प्रांत जहां उन्नीस सौ सैंतीस के आम चुनाव के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपनी सरकार नहीं बनाई थी, ठीक है, तो नहीं बनाई थी, कहां नहीं बनाई थी? बंगाल, बिहार, मद्रास, उड़ीसा। वैसे मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स, मद्रास में पूर्ण बहुमत मिला, उड़ीसा में भी पूर्ण बहुमत मिला, बिहार में पहले नहीं बनाई लेकिन बाद में बना ली थी, बंगाल में नहीं बनाई थी, ठीक है, क्योंकि कृषक प्रजा पार्टी जो थी वहां पर में उसकी सरकार बनी थी, वहां पर में कृषक प्रजा पार्टी की सरकार बनी थी, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। तो कृषक प्रजा पार्टी की सरकार बनी थी, A is the correct answer, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखेंगे आप सभी लोग। उन्नीस सौ सैंतीस में संपन्न विधानसभा चुनाव में इंडियन नेशनल कांग्रेस को निम्न में से किन प्रांत में पूर्ण बहुमत नहीं मिला था? मैं आप लोगों को बार बार बता चुका हूं कि यूपी में मिला था, ठीक है, बिहार में मिला था, उड़ीसा के अंदर में भी मिला था। पूर्ण बहुमत की बात करो मतलब कंप्लीट मेजोरिटी, गठबंधन की सरकार नहीं बनी थी, यूपी, बिहार, उड़ीसा, ठीक है। उसके बाद में सेंट्रल प्रोविंसेस जिसको बोलते हो आप, सेंट्रल प्रोविंस, मध्य प्रांत, प्रोविंसेस हिंदी में भी लिख देता हूं यहां पर मैं, मध्य प्रांत जिसको आज आप लोग मध्य प्रदेश के नाम से भी जानते हो, ठीक है। उसके बाद में जो है फ्रेंड्स मद्रास, मद्रास, ये आपके जो है पांच राज्य है जहां पर में पूर्ण बहुमत मिला था। इवन बॉम्बे में भी पूर्ण बहुमत नहीं मिला था, तो सीपी में मिला था, बिहार में मिला था, मद्रास में, पंजाब में नहीं मिला, ना ही पंजाब में उसकी सरकार बनी थी। पंजाब में यूनियनिस्ट पार्टी की सरकार बनी थी, यूनियनिस्ट पार्टी, यूनियनिस्ट पार्टी, ठीक है, उसकी सरकार बनी थी पंजाब प्रांत के अंदर में, यूनियनिस्ट पार्टी की, ठीक है। आप लोग जितना अच्छे से पढ़ना चाहोगे ना फ्रेंड्स, मैं पूरा पढ़ा सकता हूँ, बस आप लोग बढ़िया तरीके से यहां पर मैं पढ़ते रहिए आगे में, ठीक है। तो भारत, ब्रिटिश भारत के निम्नलिखित प्रांतों पर विचार कीजिए और उन प्रांतों को पहचानिए जहां उन्नीस सौ सैंतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मंत्रिमंडल नहीं बना, ठीक है। तो मध्य प्रांत में, मध्य प्रांत के अंदर में बना था, उड़ीसा में बना था, बंगाल और पंजाब के अंदर में नहीं बना था, ठीक है। तो बंगाल और पंजाब में नहीं बना था, ठीक है। तो तीन और चार, तीन चार आप लोगों को ऑप्शन नंबर बी में दिया है। कितने लोगों ने यहां पर मैं देखते से आंसर लगा दिया? इकसठ सौ लोगों ने से ज्यादा लोगों ने यहाँ पर लाइक कर दिया। फ्रेंड्स ऐसे ही आप लोग सेशन को आगे बढ़ाते रहिए, ठीक है। और मैं, मेरी एनर्जी जो है यहाँ पर मैं, मैं अपने देता रहूंगा। सर तीन घंटे हो गए, रोशनी वर्मा जी, मैं अपना पूरा का पूरा यहाँ पर मैं जो है दे रहा हूँ एनर्जी, आप लोग कितना प्रतिशत दे सकते हो ये मैटर करता है अब आप लोगों का, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतीस में बिहार में पहला भारतीय मंत्रालय किसके नेतृत्व में आया था? उन्नीस सौ सैंतीस में बिहार में जो मंत्रालय बना था बिहार के अंदर में किसके, किसकी सरकार बनी थी उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर में? तो उन्नीस सौ सैंतीस में जो सरकार बनी थी मेजोरिटी मिली थी कांग्रेस को, कांग्रेस को मिली, लेकिन कांग्रेस ने सरकार बनाने से मना कर दिया। जैसे होता है बिहार के अंदर में जनरली आप लोगों को पता है ऐसे ही होता है बिहार में, बार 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 इसी तरीके की घटनाएं घटती रहती है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को वहां पर मैं लेकर चलना चाहूंगा। चलिए उन्नीस सौ सैंतीस में चलते हैं, आ जाओ भाई उन्नीस सौ सैंतीस, ठीक है, बिहार बिहार बिहार, ठीक है। चलो ये है हमारा बिहार। ओके, थोड़ा सा इसको करते हैं हम ऊपर में, अरे अरे ये क्या हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर मैं आप लोग देखिए, समझने की कोशिश कीजिए आप सभी लोग। ओके, इंपॉर्टेंट वाली पॉइंट है आप लोगों का। मैं थोड़ा यहाँ पर मैं भी आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए यहाँ पर मैं बिहार में कांग्रेस जो है सबसे बड़ा राजनीतिक दल था। नाइन नाइन्टी एट सीट जो है आप लोगों की वो किसको मिली थी? कांग्रेस को मिली थी, कांग्रेस को, ठीक है। जो यहाँ पर मैं मुस्लिम लीग थी उसको जीरो सीट मिली, मुस्लिम इंडिपेंडेंट पार्टी को बीस, मुस्लिम यूनाइटेड पार्टी को पांच, मज, जो मजलिस अहरार ए इस्लाम थी उसको तीन। तो मुस्लिम इंडिपेंडेंट पार्टी को केवल बीस सीट मिली, फिर भी इसके जो थे बैरिस्टर मोहम्मद यूनुस, ठीक है, मुस्लिम इंडिपेंडेंट पार्टी, उनकी सरकार बना दी गई। <laughs> ऐसे ही होता है यहाँ पर मैं सरकार चाहे मैं सबसे बड़ी पार्टी कोई भी हो, सरकार किसी की भी बन जाती है बिहार में। कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी थी। फिर कांग्रेस की अंतरात्मा जाग गई थोड़े समय बाद, बोला नहीं यार ये तो गलत हो गया, ठीक है। यहाँ पर मैं जो मोहम्मद यूनुस थे उन्होंने सरकार भी बना ली, पहले प्राइम प्रीमियर बन गए, प्रीमियर मतलब प्राइम मिनिस्टर बोलते थे उस समय में, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर बोल सकते हो, बिहार के पहले प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, मोहम्मद यूनुस बन गए। अब्दुल वहाब खान रेवेन्यू मंत्री थे, कुमार अजीत सिंह देव जी जो है वो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट मिनिस्टर थे, बाबू गुरु सहाय लाल, ठीक है, रिवर डेवलपमेंट मिनिस्टर, ये सब बन गए यहाँ पर में। जगजीवन राम को भी बुलाया गया था, बाबू जगजीवन राम को, ठीक है, कि भाई आ जाओ करके, बट उन्होंने मना कर दिया कि भाई हम नहीं आते, उनको मतलब लालच दिया गया था कि हमारे तरफ से आ जाओ करके। फिर फ्रेंड्स कांग्रेस ने जो है अपना डिसीजन बदल दिया जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस में, दो महीने बाद बोले कि हम सरकार बनाएंगे, हमारी सबसे बड़ी पार्टी है। तो श्री कृष्ण सिन्हा जो थे उन्होंने जो है सरकार बनाने का दावा दिया, दावा पेश किया, और इस तरह से श्री कृष्ण सिन्हा जो है वो प्रीमियर बन गए, दूसरे नंबर के प्रधानमंत्री बन गए बिहार के। ऐसे इस तरीके से घटनाक्रम जो है वो बदला बिहार के अंदर में। तो लीजिए आपका दूसरे नंबर के, अगर पहले ही ये फैसला ले लेते तो भाई पहले प्रीमियर बन जाते ना श्री कृष्ण सिन्हा जी। आपको क्या समझाऊं मैं, मतलब मेरे आ, आना चाहिए था, पूछना चाहिए था दानिश सर से जाके पूछे करके कि क्या करना क्या नहीं करना करके, ठीक है। मैं माना मैं यहाँ नहीं था दुनिया के अंदर में, मतलब कैसे ना कैसे टेलीपैथी उती करके पूछ लेते, ठीक है, भगवान से बात करके कि दानिश सर से बात करा दो। तो श्री कृष्ण सिन्हा जी मैं आपको बोलता कि बनो करके पहले वाले यार, आपको मेजोरिटी मिली है, बनो आप वहां पर मैं प्रधानमंत्री। अभी आपका नाम नहीं आया, मोहम्मद यूनुस का नाम आ गया ना कि पहले प्रधानमंत्री वो बने थे करके, बच्चे लोग भी यही याद रखेंगे, ठीक है। तो सबसे बड़ा दल था बिहार में कांग्रेस, ठीक है, दूसरे नंबर पे था मुस्लिम इंडिपेंडेंट पार्टी। तो मोहम्मद यूनुस मुस्लिम इंडिपेंडेंट पार्टी के नेता थे, उनकी सरकार बनी पहले, ठीक है।
अच्छा, बिहार में जो है फ्रेंड्स एक चीज आपको बता दूं कि अनुग्रह नारायण सिन्हा जो है वो डेप्यूटी प्रीमियर बने थे और लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के मंत्री, इसके श्री कृष्ण सिन्हा के मंत्रालय के अंदर में। तो अनुग्रह नारायण सिन्हा डेप्यूटी प्रीमियर, सैयद महमूद जो थे एजुकेशन मंत्री बने थे और Jaglal Chaudhary public health and excise minister बने थे, ठीक है। थोड़ा सा ये भी अगर मान लो याद रखना आप लोगों को, वैसे उसमें मिल ही जाएगा, ठीक है आप लोगों को, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे आप सभी लोग। आगे में बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर में हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में। तो 1937 में बिहार में पहला भारतीय मंत्रालय किसने बनाया था? मोहम्मद यूनुस ने बनाया था, ठीक है। इंडि, मुस्लिम इंडिपेंडेंट पार्टी के नेता थे, 20 सीट मिली थी फिर भी प्राइम में प्रीमियर बन गए थे बैरिस्टर मोहम्मद यूनुस, ठीक है। चीफ मिनिस्टर बोलो, प्रीमियर बोलो, प्राइम मिनिस्टर बोलो, अदरक लहसुन प्याज जो बोलना है बोलो, एक ही बात है। 1940 में अगस्त प्रस्ताव में क्या प्रस्ताव रखा गया था, ठीक है। अगस्त प्रस्ताव के बारे में आप क्या जानते हो? देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं 28वें जो बिहार जूनियर की एग्जाम हुई थी उसमें पूछा गया क्वेश्चन है, तो जल्दी से बताइए यहाँ पर मैं। 1940 के अगस्त प्रस्ताव, देखिए फ्रेंड्स अगस्त प्रस्ताव था कि आप समझने की कोशिश करो यहाँ पर मैं, अगस्त प्रस्ताव, अगस्त ऑफर, ठीक है। आप लोगों को भी कभी ना कभी ऑफर आया होगा, ठीक है, मतलब किसी न किसी ने प्रस्ताव दिया होगा, शादी का प्रस्ताव दिया होगा, ठीक है, प्रेम प्रस्ताव दिया होगा, अलग अलग चीजें, ठीक है, या नहीं भी दिया होगा तो समझो यहाँ पर मैं ब्रिटिश गवर्नमेंट ने हमारे भारतीय लोगों को एक प्रस्ताव दिया। वर्ल्ड वॉर टू शुरू हुआ, वर्ल्ड वॉर टू शुरू हुआ 1939 के अंदर में। हम लोगों ने, भारतीय लोगों ने मना कर दिया, बोले हम नहीं लड़ रहे युद्ध में, बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना नहीं बनना हम लोगों को, ठीक है, हम तो यहाँ आंदोलन करेंगे, हमको हमारे अधिकार चाहिए। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने हम लोगों को एक प्रस्ताव दिया, मतलब उनकी ऑडेसिटी, उनकी हिम्मत देखिए यहाँ पर मैं, हम लोगों को प्रस्ताव दिया। क्या प्रस्ताव दिया उन लोगों ने कि भाई जैसे ही वर्ल्ड वॉर टू खत्म होगा, वर्ल्ड वॉर टू खत्म होने के बाद में हमारे भारतीय जो लोग हैं उनको डोमिनियन स्टेटस दिया जाएगा। डोमिनियन स्टेटस, डोमिनियन स्टेटस का मतलब होता है फ्रेंड्स कि ब्रिटेन सरकार के, ब्रिटेन ब्रिटिशर्स के अधीन रहकर हमको हमारा भारत चलाना है। क्यों भाई? हमने उन्नीस सौ उनतीस के अंदर में क्या प्रस्ताव पारित किया था लाहौर अधिवेशन के अंदर में, जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में? कौन सा प्रस्ताव था जल्दी बताओ, कौन कमेंट करके बता सकता था यहाँ पर मैं, ठीक है, बताओ कौन सा कौन सा प्रस्ताव हमने पारित किया था? हमने बोला था हमको पूर्ण स्वराज चाहिए लाहौर अधिवेशन में, बोला था कि नहीं बोला था? याद है कि नहीं याद है आप लोगों को? मतलब आप नहीं थे वहां पर में, बट पढ़ा है आप लोगों ने, याद है ना आपको कि उन उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में हमने बोला था पूर्ण स्वराज, कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए अब हमको, अब हमको डोमिनियन स्टेटस या अंग्रेजों के अधीन रहकर हमारी सरकार बना दे और हम चलाए, वो नहीं, पूरा कंप्लीट इंडिपेंडेंस जैसे आज है हमारे पास कंप्लीट वैसा वाला। तो लॉर्ड लिनलिथगो जो थे उन्होंने यह प्रस्ताव दिया था कि इंटरिम गवर्नमेंट या फिर जो है आप लोगों का डोमिनियन स्टेटस बनाया जाएगा। 8 अगस्त 1940 को यह प्रस्ताव दिया था, तो इसको हम अगस्त ऑफर बोलते हैं, ये ऑफर था अगस्त ऑफर, ठीक है। हमारे भारतीय लोगों को संविधान बनाने की परमिशन भी दी जाएगी।
हमने बोला ठीक है विंस्टन चर्चिल भाई साहब आप वही हो ना जिन्होंने गांधी जी को आधा नंगा फकीर बोला था, अर्धनग्न फकीर बोला था, ठीक है, नेकेड सेडिशियस फकीर। उस समय शर्म नहीं आई थी तुमको थोड़ा सा बोलते हुए? पता है आप लोगों को फ्रेंड्स, ठीक है, ये विंस्टन चर्चिल जो है ना, इन्होंने क्या कहा था पता है क्या आप लोगों को? नेकेड फकीर, नंगा फकीर बोला था इनको यहाँ पर मैं, नेकेड फकीर, फकीर है करके यहाँ पर मैं ये सेंट या नेकेड फकीर या नेकेड सेंट बोला था, नंगा फकीर बोला था ये विंस्टन चर्चिल। अब प्राइम मिनिस्टर बन गया, हमारी मदद की जरूरत है, तो लिनलिथगो को बोलता है, ठीक है, कि जाओ लिनलिथगो थोड़ा मनाओ करके उनको, भारतीय लोगों को, और लिनलिथगो भी हमको अगस्त ऑफर दे रहा है। हमने बोला भाई नहीं चाहिए तुम्हारा अगस्त ऑफर। और इसी के बाद में, अगस्त ऑफर के बाद में हम लोगों ने व्यक्तिगत सत्याग्रह चालू किया था, व्यक्तिगत सत्याग्रह। देखिए यहां पर मैं एक हम लोगों की बात निकल के आ गई, व्यक्तिगत सत्याग्रह। व्यक्तिगत सत्याग्रह जो है गांधी जी ने यहां पर मैं बोला कि हर लोग अलग-अलग जगह पे जाइए और व्यक्तिगत तौर पर जो है अंग्रेजों के खिलाफ बोलिए बात को, ठीक है। तो अगस्त ऑफर आया था आपका 1940 के अंदर में, ठीक है, क्रिप्स मिशन 1942 के अंदर में, और क्विट इंडिया मूवमेंट जो है क्रिप्स मिशन के फेल होने के बाद ही शुरू हुआ था, ठीक है। अच्छा, लॉ एक क्वेश्चन आया, क्विट इंडिया मूवमेंट भारत के अंदर में, क्विट इंडिया मूवमेंट जब हुआ उस समय भारत का वायसराय कौन था? वायसराय कौन था? ठीक है, लॉर्ड लिनलिथगो। सभी लोग लिखिए, क्वेश्चन एग्जाम के अंदर में आया, अभी थोड़े दिन पहले ही आया था ये क्वेश्चन एग्जाम के अंदर में, तो बताओ लिनलिथगो। हाँ बिल्कुल उल्लू का पट्टा था सर वो, बिल्कुल बिल्कुल चर्चिल। तो लॉर्ड लिनलिथगो जो है यहाँ पर मैं क्विट इंडिया मूवमेंट जो है 1942 के अंदर में। वैसे लेकिन आप लोगों को बता दूं कि सबसे लंबे समय तक ब्रिटेन की पार्लियामेंट में रहने का रिकॉर्ड है उसके पास में, मतलब भाई ने पूरी जिंदगी पार्लियामेंट के अंदर में निकाल दी, मतलब पार्लियामेंट का सदस्य रहा वो लाइफ टाइम, मरते तक भी पार्लियामेंट का सदस्य है, कहीं ना कहीं से चुन के आ जाता था, मौसम विज्ञानी था वो भी एक तरीके का। क्विट इंडिया मूवमेंट जो है फ्रेंड्स 1942 के अंदर में लॉर्ड लिनलिथगो थे, ये याद रखना है। कांग्रेस ने जो है इस ऑफर को रिजेक्ट कर दिया। मौलाना अबुल कलाम आजाद जो है अध्यक्ष थे, रामगढ़ अधिवेशन में बने थे। नेहरू ने बोला कि डोमिनियन स्टेटस जो है ना अब वो मर चुका है, वो खत्म हो गया, ठीक है, अब नहीं चाहिए वो, अब तो पूरी आजादी चाहिए भाई, अब तो पूरी आजादी होना। गांधी जी ने बोला इंडिविजुअल सत्याग्रह चलाओ, पहले सत्याग्रही बना दिया विनोबा भावे को, दूसरे जवाहरलाल नेहरू को, तीसरा ब्रह्मदत्त को बना दिया, ठीक है। तो गांधी जी ने इंडिविजुअल सत्याग्रह कौन से वाले ऑफर के बाद लाया था? चलो क्वेश्चन मैंने पूछ लिया आप लोगों से, गांधी जी ने इंडिविजुअल सत्याग्रह कौन से ऑफर के बाद में लगाया था, जल्दी बता दीजिए आप सभी लोग, देखते हैं कितने लोग इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर कर पाते हैं, ठीक है। तो बढ़िया सिंपल सी बात है, गांधी जी ने जो है यहाँ पर मैं अगस्त ऑफर जो आया था 1940 में, उसके बाद में किया था, ठीक है। चलिए, इनमें से किसने व्यक्ति, किस व्यक्ति ने अगस्त ऑफर दिया था? अगस्त ऑफर कौन से साल में दिया था, ईयर में कब दिया था, कौन सा ईयर था ये भी बता दो आप लोग, ईयर।
ठीक है, तो व्यक्तिगत सत्याग्रह आप लोगों को याद रखना है फ्रेंड्स, ये ईयर पूछ सकते हैं आप लोगों से, कौन सा व्यक्ति ने दिया था? लॉर्ड लिनलिथगो ने दिया था। ठीक है, लॉर्ड लिनलिथगो ने शिमला में 8 अगस्त 1940 को दिया था, इसी वजह से अगस्त ऑफर कहते हैं इसको हम लोग। ठीक है, वाइसराय लॉर्ड लिनलिथगो ने अगस्त ऑफर। व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही कौन थे? पैंसठवीं bpsc के अंदर में, चौवालीसवीं bpsc के अंदर में दोनों बार पूछा गया क्वेश्चन। जल्दी जल्दी से इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर कर देंगे आप सभी लोग। एक बार लाइक एंड शेयर भी करते रहो यार जितने भी लोग देख रहे हैं। और अगर Teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर दबा देना। अगर चाहते हो कि और भी ऐसे बहुत सारे सेशंस में लूँ तो मेरे को कमेंट करके जरूर बताइए, ऐसे बड़े बड़े सेशंस लेकर मैं आप लोगों की पूरी प्रिपरेशन अच्छे से करा दूंगा। ठीक है, व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही कौन थे? सरोजनी नायडू, सी राजगोपालाचारी, विनोबा भावे, सुभाष चंद्र बोस। ठीक है, तो ये थे विनोबा भावे, ये याद रखना आप सभी लोगों ने। ठीक है, विनोबा भावे। दूसरे नंबर पे जवाहरलाल नेहरू और तीसरे नंबर पे थे आप लोगों के ब्रह्मदत्त। ठीक है, तो 17 अक्टूबर 1940 को वर्धा में गांधी जी ने आचार्य विनोबा भावे को पहले सत्याग्रही के रूप में नॉमिनेट किया। सेकंड नंबर पे जवाहरलाल नेहरू और तीसरे नंबर पे ब्रह्मदत्त। ब्रह्मदत्त वाला क्वेश्चन केबीसी में भी आया था, याद रखना है आप सभी लोगों ने। ठीक है, टीआरई का एग्जाम देखिए अभी जो खबर निकल कर आ रही है मार्च के मिड में हो सकता है, इसी वजह से हम लोग पूरे मेहनत में आ गए, पूरे जोश में आ गए हैं। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि ये जो पूरा का पूरा सेशन हुआ है आप लोगों का आज का, उसके ऊपर में टेस्ट आप लोगों की मैं करवाने वाला हूँ। ठीक है, टेस्ट भी आपको पता है ये टेस्ट आपको कैसे मिलेंगी। टेस्ट किसी भी बिहार के कोर्स में चले जाइए आप लोग, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, सभी लोग दे सकते हैं। ठीक है, टेस्ट पूरा जो आपने पढ़ा है उसकी पूरी की पूरी टेस्ट ऐप पर जाइए, Teaching pariksha के ऐप पर। ठीक है, कोई भी टीआरई 3 का जो कोर्स है, थ्री, थ्री पॉइंट जीरो का जो कोर्स है उसमें चले जाइए। उसमें सबसे पहला जो फर्स्ट फोल्डर आपको मिलेगा, फर्स्ट फोल्डर, उसके अंदर में आज की डेट लिखी हुई होगी और उसका नाम लिखा हुआ होगा। ठीक है, नेशनल मूवमेंट करके, उसमें जाइए आप लोग, उसमें आपको पीडीएफ भी मिल जाएंगी। ठीक है, और उसी के अंदर में आप लोगों को जो है फ्रेंड टेस्ट भी मिल जाएंगी, ताकि आपने आज क्या-क्या पढ़ा उसकी आप लोग रिवीजन कर सके। तो हर एक बच्चा टेस्ट जरूर देना, ठीक है, जाकर ऐप के ऊपर में, क्योंकि ऐप पर कैसे इंफ्रास्ट्रक्चर है, ऐप पर एक स्ट्रेटेजिक तरीके से टेस्ट करवाई जा सकती है आपकी। कोई भी कोर्स में चले जाओ, टीआरई के जितने भी कोर्स है, चाहे पीआरटी में चले जाओ, sst में चले जाओ, किसी में भी चले जाओ जहां आपका मन है, फ्री है क्योंकि अंदर में जाकर वो, ठीक है, तो आप कर सकते हो वहां पर मैं, ठीक है, उसको जाकर पर्टिकुलरली। और कोर्स ज्वाइन करना है तो आपको पता ही है फ्रेंड्स कि वहां पर मैं कॉल, एक नंबर चल रहा है आप लोगों का, उस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो आप लोग। महात्मा गांधी द्वारा सन 1940 में प्रारंभ किए गए व्यक्तिगत सत्याग्रह के तीसरे सत्याग्रही कौन थे? सड़सठवीं bpsc में पूछा गया क्वेश्चन, सड़सठवीं bpsc में पूछा गया क्वेश्चन कि 1940 में तीसरे सत्याग्रही कौन थे? पहले वाले थे विनोबा भावे, सेकंड वाले थे जवाहरलाल नेहरू, थर्ड वाले कौन थे वो आप लगाओगे, हर कोई बच्चा लगाएगा यहाँ पर मैं, ठीक है जी। मुझे एडमिशन लेना है सर, साधना यादव जी बिल्कुल सिंपल सा है, seven six one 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 zero one one zero one या nine six nine seven triple eight triple four number पे कॉल या व्हाट्सएप कर लीजिए। मैं आपको बता दूं कि आज और कल आपका 40% जो है ना फ्लैट ऑफ चल रहा है, ठीक है। वो आप लोगों की जो तैयारी है, काफ़ी सारे बच्चों के मैसेज या कॉल आए थे, उस वजह से जो है फ्रेंड्स यहाँ पर मैं ये किया है, तो आप लोग इसका भी फायदा यहाँ पर मैं ले सकते हो, ठीक है।
तो आप लोगों का जो पर्टिकुलरली इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ब्रह्मदत्त हो जाएगा। आंसर कर दिया आप लोगों ने कमेंट में, Brahmadatta, D is the correct answer. ठीक है, नाउ फ्रेंड्स, किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने क्रिप्स मिशन को भारत भेजा? क्रिप्स मिशन कब आया था? पहली बात देखिए, क्रिप्स मिशन, स्टैफोर्ड क्रिप्स नाम के एक मंत्री थे ब्रिटेन की सरकार में, वर्ल्ड वॉर टू के समय में वो आए थे भारत में, उनको क्रिप्स मिशन बोला जाता है। ये आए थे 1942 में। बात की गहराई को समझो, 1942 में वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था। वर्ल्ड वॉर टू कब से कब तक था? वर्ल्ड वॉर टू था आप लोगों का, ठीक है, 1939 से लेकर 1940, ठीक है, 5 तक, 1939 से 1945 तक था। तो उसी बीच में थे। और 1939 से 1945 के बीच में प्रधानमंत्री कौन थे? प्रधानमंत्री था विंस्टन चर्चिल। आपको बताया ना वर्ल्ड वॉर टू के समय में प्रधानमंत्री कौन था? कितने लोगों ने इसी लॉजिक से आंसर किया? हाथ ऊपर करके बताओ। ये लॉजिक समझ में आ गया सर, अब समझ में आ गया लॉजिक, अब ये वाला क्वेश्चन तो कम से कम सही कर लेंगे आप लोगों का। ठीक है, एनटीपीसी के अंदर में आया हुआ क्वेश्चन था आपका, कभी भी हो सकता है बिहार के किसी भी एग्जाम के अंदर में पूछ ले आप लोगों से, नेशनल लेवल के एग्जाम के अंदर में पूछ ले आप लोगों से। हाथ ऊपर करके बताओ जल्दी से कितने लोग थे, मैं समझना चाहता हूँ कि कितने लोग हैं यहाँ पर में जो ये सारी चीजों को अंडरस्टैंड कर रहे हैं अच्छे से। ठीक है, तिरसठ सौ, तिरसठ सौ के से ज्यादा लाइक्स आपने कर दिया, thank you very much friends आप लोगों का। ठीक है, तो आगे बढ़े हम लोग यहाँ पर हमारे नेक्स्ट जो है क्वेश्चन की तरफ में। क्रिप्स मिशन 1942 में आया था, 11 मार्च 1942 को प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल ने भेजा था स्टैफोर्ड क्रिप्स की अध्यक्षता में। आपको पता है ये क्रिप्स ने हमको आके क्या बोला? क्रिप्स ने हमको आके वही बोला कि भाई देखो पूरी आज़ादी नहीं दे सकते हम आपको, हम आपको डोमिनियन स्टेटस दे देंगे, वो भी वर्ल्ड वॉर टू के बाद। वर्ल्ड वॉर टू अगर खत्म होंगे तब। पहली बात तो उस समय ये पता नहीं था कि वर्ल्ड वॉर टू कब खत्म होगा, हम भविष्य तो देख नहीं सकते थे उस समय में कि 1945 में खत्म होगा कि 1950 में खत्म होगा कि कभी जिंदगी में खत्म नहीं होगा। क्रिप्स ने क्या ऑफर दिया हमको पता है? क्रिप्स मिशन ने वर्ल्ड वॉर टू खत्म होने के बाद हमें सोचेंगे कि डोमिनियन स्टेटस देना है, संविधान बनाने देना है या किस तरीके से देना है, वो आपसे चर्चा की जाएंगी। गांधी जी ने कहा कि भाई ये तो तुम ऐसा एक चेक दे रहे हो हमको, ठीक है, एक ऐसे बैंक का जो डूब रहा बैंक है, क्योंकि ब्रिटेन खुद हारते हुए दिख रहा था उस समय में 1942 तक, वो बात अलग है, बाद में अमेरिका के एंट्री होने के बाद में वो जीत गया, लेकिन शुरुआत में तो हारते हुए दिख रहा था। तो क्रिप्स मिशन फेल होने के कारण हमारे भारत में क्विट इंडिया मूवमेंट स्टार्ट हुआ। अब एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, कि आपका क्विट इंडिया मूवमेंट, ठीक है, क्विट इंडिया मूवमेंट, ठीक है, ये कौन से मिशन के फेल हो जाने के कारण जो है वो आया था, कौन सा मिशन था जो फेल हो गया था जिसके कारण क्विट इंडिया मूवमेंट स्टार्ट हुआ। तो याद रखना है आप सभी लोगों ने फ्रेंड्स हमेशा कि ये था Cripps mission, Cripps, Cripps mission जो था उसके फेल हो जाने के कारण क्विट इंडिया मूवमेंट स्टार्ट हुआ।
क्रिप्स मिशन और क्विट इंडिया मूवमेंट के समय में भारत का वायसराय कौन था? वायसरॉय, दोनों ही समय में वायसरॉय, आप बता सकते हो क्या? ठीक है, एजुकेटेड गेस तो लगाओ यार, मजा आ जाएगा आप लोग अगर यहाँ पर मैं इस तरीके से आंसर करते रहोगे तो। एक गेस तो लगाओ आप लोग, जल्दी से करो यहाँ पर मैं सभी लोग, हर एक बच्चा चाहे लाइव देख रहा ऑफलाइन देख रहा, कमेंट में आंसर कर दो। कौन था क्विट इंडिया मूवमेंट के समय में क्रिप्स मिशन जब भारत आया 1942 में, उस समय में भारत का जो है वायसराय कौन था? लॉर्ड लिनलिथगो, ठीक है, लिन लिथ गो, ठीक है। अरे भारत छोड़ो आंदोलन में हमने यही तो बोला ना, क्विट इंडिया मूवमेंट, गो जाओ छोड़ो, तो गो से याद रख लेना लिनलिथगो, सिंपल है ना। ऐसे भी आप लोग कर सकते थे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को। वह कौन सा कांग्रेस अध्यक्ष था जिसने क्रिप्स मिशन और लॉर्ड वेवेल दोनों से वार्ताएं की? ठीक है भाई, कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? लॉर्ड वेवेल, ठीक है। क्रिप्स मिशन और लॉर्ड वेवेल दोनों से बातचीत की थी। क्रिप्स मिशन के समय, क्रिप्स मिशन आया 1942 में। सिंपल सी बात है भाई लोग, बात की गहराई को समझो। हमारे भारत में इंडियन नेशनल कांग्रेस का 1940 में सेशन हुआ था, आईएनसी का, रामगढ़ के अंदर में, रामगढ़, ठीक है। उसके बाद में जो डायरेक्ट हमारे इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन हुआ 1946 में हुआ था आप लोगों का, ठीक है, 1946 के अंदर में मेरठ में, ठीक है। तो 1946, 1940 से 1946 तक मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ठीक है, ये अध्यक्ष थे। तो ऑब्वियस सी बात है, कौन था अध्यक्ष, वो कांग्रेस का अध्यक्ष जिसने बात की थी? तो अबुल कलाम आज़ाद ने की थी क्रिप्स मिशन से। सिंपल सी बात है, क्योंकि अध्यक्ष वो थे ना 1940 से 46 तक, तो 42 बीच में पड़ रहा है आप लोगों का, तो उन्होंने ही बातचीत की थी। इस तरीके से सिंपल सा आप लोग यहाँ पर मैं इसको कर सकते थे फ्रेंड्स सॉल्व, बहुत सिंपल सी बात थी, आराम से किया जा सकता था। जितने भी लोग चाहते हैं ना कि ऐसे ही मैं बड़े-बड़े सेशंस ले लूँ, आपके लिए साइंस भी करा दूँ, आप लोगों के लिए जो है फ्रेंड जीके करा दूँ, आप लोगों के लिए करंट अफेयर करा दूँ, ऐसे बड़े-बड़े सेशंस लेकर, ठीक है, इसका और एडवांस वाला जो है आप लोगों के क्वेश्चंस और भी बहुत सारे वो भी करवा दूँ। तो आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने सबसे पहले तो सेशन को लाइक करते रहना जितने भी लोग देख रहे हैं, ठीक है, कमेंट करके मेरे को बताना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि मेरे को पता चले कि हाँ आप लोग जो है वो बच्चे हो जो लोग चाहते हो कि इस तरीके के और भी क्वेश्चंस मैं आप लोगों को करवा दूँ, ठीक है। तो कंटिन्यूअसली आप लोगों के, अ, जो है फीडबैक, आप लोगों का जो है रिस्पॉन्स मिलता रहेगा, तो मैं आपके लिए और भी करवा दूंगा यहाँ पर मैं क्वेश्चंस, तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है उस, इस चीज़ के अंदर में फिर, ठीक है। और भी क्वेश्चंस है, बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों के लिए करवाए जा सकते हैं। Now friends यहाँ पर मैं आप लोग देखिए एक क्वेश्चन आप लोगों का बोला, अबुल कलाम आजाद ने बात की थी, ठीक है। तो क्रिप्स मिशन, क्रिप्स प्रस्ताव को एक टूटे हुए बैंक पर बाद की तिथि का चेक के रूप में किसने वर्णित किया था? BPSC हेडमास्टर 2022 के एग्जाम में भी पूछा गया था ये क्वेश्चन, बताइए जल्दी से। आगे की तारीख वाला चेक कहकर किसने किया था यहाँ पर मैं आ, आंसर बताना है आप सभी लोगों ने, आंसर क्या होगा इसका, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। क्रिप्स प्रस्ताव को एक टूटते हुए बैंक पर बाद की तिथि का चेक के रूप में किसने वर्णित किया था?
अभी थोड़ी देर पहले बताया मैंने आप लोगों को फ्रेंड्स, ठीक है, पोस्ट डेटेड चेक, ठीक है, किसने कहा था ये? तो ये जो है फ्रेंड्स गांधी जी ने कहा था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। ये काफी सारे एग्जाम के अंदर में आ चुका है। मैं आप लोगों को बता दूं इवन कि ये जो पश्चिम बंगाल की सीएस की एग्जाम हुई थी प्रीलिम्स की 2017 में, उसमें भी आया था ये क्वेश्चन, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर में वेस्ट बंगाल पीसीएस भी जोड़ सकते हो 2017 वाला, उसमें भी पूछा गया था ये क्वेश्चन, आप चेक भी कर लेना जाकर चाहे तो, ठीक है। तो महात्मा गांधी जो है उसका आंसर था आप लोगों का, महात्मा गांधी, ठीक है। तो महात्मा गांधी जी जो है उन्होंने करो या मरो का नारा दिया था, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। तो करो या मरो का नारा किसने दिया, ये क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों से, ठीक है। गोवालिया टैंक मैदान के अंदर में आपका, जिसको आप, आप लोग अगस्त क्रांति मैदान के नाम से जानते हो। क्विट इंडिया का नारा किसने दिया था, भारत छोड़ो का नारा, ठीक है, तो यूसुफ मेहर अली ने दिया था, यूसुफ मेहर अली। देखो साइमन वापस जाओ, ठीक है, और क्विट इंडिया, ये दो नारे थोड़ा सा मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। Simon go back, Simon go back, Simon वापस जाओ, ये नारा, ठीक है, और साथ ही साथ क्विट इंडिया, क्विट इंडिया, ये नारे जो है दो नारे, ये किसने दिए थे? यूसुफ मेहर अली, यूसुफ मेहर अली, ठीक है, यूसुफ मेहर अली ने दिए थे। वही अगर डू और डाई का नारा है, करो या मरो, डू और, ठीक है, डाई, ये नारा जो है महात्मा गांधी ने दिया था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। ये दो इंपॉर्टेंट वाले पॉइंट्स है जो एग्जाम के अंदर में पूछे जाते हैं, ठीक है। काफ़ी सारे लोग इसको याद नहीं रखते, तो प्लीज़ इस पर्टिकुलर पॉइंट को भी याद रखेंगे आप सभी लोग, ठीक है। तो 1942 के अंदर में गांधी जी ने डू और डाई का नारा दिया था क्विट इंडिया मूवमेंट के समय में, ठीक है। Now friends एक क्वेश्चन देखिए, इकतीसवीं bpsc के अंदर में क्वेश्चन पूछ लिया गया आप लोगों से। अब आपका मोटिवेशन जो है फ्रेंड्स कंटिन्यूअसली बढ़ते रहना चाहिए आप लोगों का, क्योंकि आप लोगों को वह सारी चीज़ें मैं करवा रहा हूँ जो आपके एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछी जाती है, ठीक है, आपके एग्जाम में पूछे जाने वाली चीज़ें। जल्दी बताइए कि किस आ, किस आंदोलन में गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था? तो गांधी जी ने करो या मरो का नारा जो है फ्रेंड्स भारत छोड़ो आंदोलन के समय में दिया था, ठीक है। डी आप लोगों का आंसर हो जाएगा, एग्जाम के अंदर में पूछा गया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है भारत छोड़ो जो है आप लोगों का आ, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत जो है आप लोगों की कब हुई थी? भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत जो है 8 अगस्त 1942 को हुई थी फ्रेंड्स, ये भी याद रखना है आप लोगों ने। गांधी जी को अरेस्ट कर लिया गया था, गांधी जी को जो है अरेस्ट करके आगा खान पैलेस में कैद कर दिया गया था पूना में। मैं जब पूना गया था तो मैं आगा खान पैलेस गया भी था, मैंने पूरा सारी चीज़ें देखी कि गांधी जी कहाँ रहते थे, कस्तूरबा गांधी की जब मृत्यु हो गई तो कहाँ उनको अंत्येष्टि की गई थी उनकी, वगैरह वगैरह, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान खुफिया रेडियो किसने प्रारंभ किया था? सड़सठवीं bpsc 2022 का क्वेश्चन लीजिए, आपकी को एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन आपका सड़सठवीं bpsc के अंदर में, जल्दी से बताइए आप लोग, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम के अंदर में पूछेंगे, ठीक है। खुफिया रेडियो किसने चलाया था? जितने भी लोग जुड़े हुए हैं फ्रेंड्स, Teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब करते रहेंगे और लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए। पैंसठ सौ प्लस लाइक्स, क्या बात है, मतलब कहा हमने स्टार्ट किया था वहाँ पर मैं और आप लोगों ने पैंसठ सौ प्लस लाइक्स की तरफ में कर दिया है। तो मैं दिल से बहुत सारा आप सभी लोगों का जो है फ्रेंड्स शुक्रिया अदा करना चाहूँगा आपके इतने ज़्यादा प्यार के लिए, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का। ओके, तो सुचि उषा मेहता, सुभद्रा कुमारी चौहान, सुचेता कृपलानी, एनी बेजेंट। तो भारत के अंदर में जो है श्रीमती उषा मेहता, इन्होंने क्या किया कि अंग्रेजों ने जो है अखबारों वगैरह के ऊपर में पाबंदी लगा दी थी, ठीक है, अलग अलग उन्होंने कंडीशंस लगा दी ताकि क्विट इंडिया मूवमेंट के बारे में लोगों तक बात पहुंचे ना। तो उन्होंने खुफिया रेडियो स्टार्ट किया था, ठीक है, सीक्रेट रेडियो, इसका नाम उन्होंने रखा था द वॉइस ऑफ फ्रीडम, ठीक है, द वॉइस ऑफ फ्रीडम। लिखो सभी लोग क्या नाम रखा था उन्होंने, द वॉइस ऑफ फ्रीडम, ये नाम उन्होंने रखा था, ठीक है, the voice of freedom, Shrimati Usha Mehta. याद रखेंगे आप सभी लोग फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम के अंदर में पूछते हैं, तो प्लीज इस, इस पर्टिकुलर पॉइंट को आप सभी लोग याद रखिए, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग यहाँ पर मैं आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। आप लोगों के खुफिया रेडियो वाला क्वेश्चन आप लोग कर दीजिए जल्दी से आगे। खुफिया रेडियो लिख दो और श्रीमती उषा मेहता लिख दो। खुफिया रेडियो श्रीमती उषा मेहता, ठीक है, उषा मेहता, ये है श्रीमती उषा मेहता। सीक्रेट रेडियो चलाया था ताकि लोगों तक रेडियो की मदद से जो है आवाज़ पहुंचाई जा सके। उसके बाद में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान देखिए सड़सठवीं जो है ना यहाँ पर मैं bpsc में पूछा गया जो निरस्त हो गई थी, इकतीसवीं बिहार जूनियर प्री में पूछा गया, bpsc एलडीसी में पूछा गया। हजारीबाग जेल से कौन फरार हो गए थे? तो हजारीबाग जेल से फरार होने वाले व्यक्ति कौन थे? हजारीबाग जेल से, हजारीबाग जो सेंट्रल जेल है, ठीक है, उससे ये जो है सत्रह फीट ऊंची जो दीवार थी, ठीक है, उससे कूदकर फरार हो गए। दिवाली का दिन था और फिर नेपाल में जाकर आधा आज़ाद दस्ता, ठीक है, उन्होंने उसकी स्थापना की थी। तो आंसर आप लोगों का हो जाएगा जयप्रकाश नारायण, ठीक है, जयप्रकाश नारायण। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछते हैं जयप्रकाश नारायण। देखिए तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण जो है गिरफ्तार कर लिया गया, हजारीबाग जेल में रखा गया था उनको। कहाँ रखा गया था लिखो जल्दी जैसे सभी लोग, हजारीबाग जेल के अंदर में, ठीक है, हजारीबाग जेल में। और जो है फ्रेंड्स उन्होंने नवंबर 1942 के अंदर में 17 फीट जो ऊंची दीवार थी उसको तोड़, उसको लांघ कर भाग गए। वो दिवाली की रात थी, ठीक है, और सब दिवाली में मग्न थे, ये भाग गए वहां पर में और नेपाल चले गए। वहां पर में जो है उन्होंने आजाद दस्ता बनाया। वेरी इंपॉर्टेंट, आजाद दस्ता किससे रिलेटेड है? पहली बात, आजाद दस्ता रिलेटेड है आपका भारत छोड़ो आंदोलन से। किसने बनाया था? जयप्रकाश नारायण ने, ठीक है। जयप्रकाश नारायण को किस नाम से जाना जाता है जल्दी बताइए। 11 अक्टूबर 1902 को जो है फ्रेंड्स इनका, इनका, इनका जन्म हुआ था, ये भी याद रखेंगे आप सभी लोग। 11 अक्टूबर को इनका जन्मदिन होता है।
तो जो चीज़ें आप लोगों को बताया था वो रिवीजन भी करते रहनी है आप सभी लोगों ने, जितने भी लोग देख रहे हैं हर एक बच्चा रिवीजन करता रहेगा। ओके, चलिए now friends एक क्वेश्चन और, अखिल भारतीय महिला कांग्रेस की स्थापना 1940 में किसने की थी? अखिल भारतीय महिला कांग्रेस की स्थापना, ये भी एक बढ़िया वाला क्वेश्चन है। ये वही व्यक्ति है जो उत्तर प्रदेश की पहली मुख्यमंत्री, पहली महिला मुख्यमंत्री बनी, पूरे भारत के अंदर में पहली महिला मुख्यमंत्री जो किसी राज्य में मुख्यमंत्री बनी हो, पहली महिला बनी थी आपकी, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री भी है। उन्होंने 1940 के अंदर में ऑल इंडिया महिला कांग्रेस बनाया था। इनका नाम है सुचेता कृपलानी, ठीक है, Sucheta Kripalani, answer is option number B, ठीक है। तो ऑल इंडिया महिला कांग्रेस 1940 में सुचेता कृपलानी, और खुफिया रेडियो अगर आप लोगों से बात की जाए क्विट इंडिया मूवमेंट के समय में, वो श्रीमती उषा मेहता, ठीक है। तो दोनों पॉइंट से अलग अलग पॉइंट से याद रखना है आप सभी लोगों ने, एग्जाम के अंदर में पूछ सकते हैं आप लोगों से, ठीक है। चलो now friends अगर हम लोग बात करेंगे यहाँ पर मैं आ, हमारे नेक्स्ट जो पॉइंट है उसके तरफ में, चलिए अब एक भाई इतनी सारी महिलाओं की बात हुई है तो इनको जो है ये सुचेता कृपलानी की भी बात हो गई है, तो इनको कैसे भूल सकते हैं हम। आपका टीआरई के अंदर में पूछा गया क्वेश्चन मेल शिफ्ट के अंदर में, वह महिला स्वतंत्रता सेनानी कौन थी जो स्वतंत्रता आंदोलन की वयोवृद्ध महिला के रूप में जानी दिखाई विख्यात थी, ठीक है, बताइए, जिसको grand old lady of independence movement कहा जाता था, grand old lady of independence movement, जल्दी बताइए आप लोग, grand old lady of independence movement, ठीक है जी। ज्योग्राफी की भी ऐसी क्लास ले लीजिए सर जी, अनिका अनीता सरकार जी बिल्कुल, अगर आप लोगों का रिस्पांस रहा, ठीक है, और अगर आप लोगों ने इसको मैक्सिमम जगह पे शेयर कर दिया फ्रेंड्स, कल तक अगर मान लीजिए इसका वन लाख व्यूज़ अगर क्रॉस हो जाते हैं तो मैं आप लोगों से प्रॉमिस करता हूँ, जैसे मैंने कल आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं बिल्कुल आपका नेशनल मूवमेंट लूंगा और आज मैंने प्रॉमिस पूरा किया। फिर से मैं आपसे कह रहा हूँ, कल तक अगर हम इसको वन लाख क्रॉस कर देते हैं, मैं आपसे प्रॉमिस कर रहा हूँ कि हम इस हम ज्योग्राफी का भी ऐसा ही पूरा, जितने भी ज्योग्राफी के क्वेश्चंस पूछे गए हैं सारे के सारे ऐसे ही करा देंगे। जितने लोग चाहते हैं वो कमेंट करके बता भी देना मुझे यहाँ पर मैं नीचे में, ठीक है। तो अरुणा आसफ अली, ठीक है, अरुणा आसफ अली, आप यहाँ पर मैं देखिए फ्रेंड्स, अरुणा आसफ अली, इनको जो है वो grand old lady of grand old lady of independence movement कहते हैं। इनको हीरोइन भी कहा जाता है, heroine of quit India movement, heroine of quit India movement. इन्होंने 1942 में 9 अगस्त 1942 को जब बड़े बड़े नेताओं को, गांधी जी को, जवाहरलाल नेहरू को, सरदार वल्लभ भाई पटेल को, सबको अरेस्ट करके अलग अलग जगह पे रख दिया गया, तो ये अरुणा आसफ अली थी जिन्होंने गोवालिया टैंक मैदान, जिसको आज आज़ाद मैदान बोलते हैं मुंबई का, वहां पर मैं झंडा फहराया था। तो गोवालिया टैंक मैदान में झंडा किसने फहराया था क्विट इंडिया मूवमेंट के समय में? अरुणा आसफ अली। इसी वजह से इनको heroine of quit India movement कहते हैं, ठीक है।
ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। तो ये क्वेश्चन भी आगे जाकर कभी आप लोगों से पूछा जा सकता है कि भाई आगे में इस तरीके का कोई क्वेश्चन बन जाए आप लोगों का, ठीक है। पॉलिटी का भी करवा दीजिएगा सर जी, बिल्कुल गुंजन जी मैं सारे के सारे ही करवा दूंगा, कोई इशू नहीं है। और मैं आपको फिर से एक बार बता दूं कि आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को कैसे जो है ये यहाँ पर मैं जितनी भी जो चीज़ें हैं आप लोगों की, जो टेस्ट है या जो सारी की सारी चीज़ें वो आप लोगों को कहाँ मिलेंगी। मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही आप लोगों को बताया कि आप लोगों को क्या करना है, ठीक है। टेस्ट में, टेस्ट के लिए और पीडीएफ के लिए आपको ऐप पर जाना है। Teaching pariksha का जो ऐप है गूगल प्ले स्टोर से मिल जाएगा आपको Teaching pariksha का एप्लीकेशन। कोई दिक्कत आ रही हो तो नंबर पे कॉल कर लेना, टीम हेल्प कर देंगी, ठीक है। टीआरई के कोई भी कोर्स में चले जाओ, कोई भी कोर्स के अंदर में चले जाओ आप लोग, ठीक है, उसमें पहला ही फोल्डर मैं रखवा दूंगा आप लोगों का, फर्स्ट फोल्डर रखवा दूंगा जिसमें आपकी टेस्ट और पीडीएफ दोनों रहेंगी। वहां से आप लोग इसको एक्सेस कर सकते हो, क्योंकि एक स्ट्रक्चर्ड वे में हो जाता है। इवन जो कोर्स होता है ना उसका मतलब ही होता है कि स्ट्रक्चर्ड वे में रहे, तो मैं इसको फ्री रख दूंगा, don't worry, पहला वाला फोल्डर मैं फ्री रख दूंगा ताकि आप लोग यहाँ से टेस्ट वगैरह वो सब कर सके उसको, तो आप इसको टेंशन ना लीजिए आप सभी लोग, ओके। तो ये हम लोगों ने देखा फ्रेंड्स आप लोगों का अरुणा आसफ अली। मैं एक बार आप लोगों से तीन क्वेश्चन पूछना चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप लोग तीन जो है क्वेश्चंस इनके बारे में आप लोग जो है मुझे जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताएं, ठीक है, कमेंट करके बताएं। मैंने आप लोगों को उषा मेहता जी के बारे में बताया, उषा मेहता, इनके बारे में आप लोगों ने क्या सुना, क्या समझा आज, ठीक है। मैंने आप लोगों को सुचेता कृपलानी जी के बारे में बताया, सुचेता कृपलानी, ठीक है, कृपलानी, ठीक है, इनके बारे में आप लोगों ने क्या समझा, ठीक है। अरुणा आसफ अली, उनके बारे में आज आपने क्या सीखा, अरुणा आसफ अली, जो भी आप लोगों ने सीखा है मेरे को कमेंट करके जरूर बताएंगे आप सभी लोग। ये आप लोगों के लिए जो है मैं दे रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। बाकी Teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जल्दी से जल्दी ही मैं पूरा का पूरा आप लोगों को इसी तरीके से पढ़ाऊंगा। स्ट्रक्चर्ड तरीके से पढ़ना चाहते हो कोर्स में तो नीचे में नंबर चल रहा है, कॉल कर लीजिए, या फिर Teaching pariksha ऐप पर चले जाइए। ऐप पर जाकर तो करना बहुत ही आसान है। और साथ ही साथ Teaching pariksha का टेलीग्राम ग्रुप भी है, Teaching pariksha, टीचिंग, ठीक है, परीक्षा, सिंपल सी बात है, Teaching pariksha, ठीक है, या फिर दानिश शेख टेलीग्राम ग्रुप भी है, उस पर भी आप जुड़ सकते हो, दानिश शेख, ओके। तो आप जुड़ जाइए, आप लोगों को सारी जानकारी मिल जाएंगी वहां पर में भी, ओके। चलिए, बाकी जो है फ्रेंड्स, अगर सेशन पसंद आया हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आप लोग। आ, मैंने अपना पूरा प्रॉमिस निभाया, मैंने आपसे तीन घंटे कहा था, तीन घंटे अठारह मिनट हो चुके हैं। मैं अभी भी पूरा एनर्जी में हूँ, जैसी एनर्जी आप लोगों ने स्टार्टिंग में देखी थी पूरी एनर्जी अभी भी है। कोई किसी को लग रहा है एनर्जी के अंदर में इतनी सी भी कमी है? नहीं है। मैं इससे बड़े बड़े भी सेशन ले सकता हूँ, बस आप लोगों के रिस्पॉन्स की जरूरत है, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि ऐसे ही मैं सेशंस लूँ तो मेरे को कमेंट करके बताइए, मैं आप लोगों के लिए और भी इस तरीके के सेशंस जो है वो लेने के लिए तैयार हूँ, ओके। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, बेल आइकन दबा दिया होगा, तो आगे के वीडियोस के notification भी आपको मिल जाएंगे। कोर्स से जुड़ने के लिए मैंने आपको बता दिया है नंबर seven six one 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 zero one one zero one nine six nine seven triple eight triple four number पर कॉल कर लीजिए। अगर कॉल नहीं लगता है तो व्हाट्सएप करके रख दीजिए, ठीक है, टीम आपकी बिल्कुल मदद कर देंगी। ओके, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you very much friends, take care and bye, God bless you all, thank you very much for your sweet response और इतना ज़्यादा प्यार देने के लिए फ्रेंड्स। मैं और ज़्यादा आप लोगों के लिए इसी तरीके से मेहनत करता रहूँगा, आप लोग भी मेहनत करते रहिए। इस बार पेपर क्लियर करना है और Teaching pariksha पूरी तरीके से डेडिकेटेड है फ्रेंड्स। मैंने कल रात में ही घोषणा कर दी थी, पेड क्लास में जाकर रात में साढ़े ग्यारह बजे क्लास ली मैंने, आनंद फानंद में क्लास ली और बच्चों को मैंने बताया कि क्या करना है क्या नहीं करना है, और मैंने कहा था कि आप मुझे डेढ़ महीना दे दो, मैं आपका पेपर निकाल के देता हूँ, ठीक है। चलो thank you friends, bye, God bless you all, thank you, bye.